आज की pitch report के बारे में बताया गया है वो ये कहा जा रहा है कि this is gonna be a nice batting wicket ये एक बहुत अच्छी batting wicket होने वाली है यहाँ पर आप उमीद कर सकते हैं कि दोस्तों बहुत सारे runs जो हैं बनेंगे यहाँ आप कम से कम उमीद लगा के बैठिये कि दोस्तों 180 से लेके 200 के करीब का score एक अच्छा score जो है वो साबित हो सकता है अगर आपने इससे कम score बनाया तो फिर 200 जीतने की संभावनाएं भारत की बढ़ जाएंगी इसलिए 200 के score तक आपको Australia को पहुँचना होगा अगर ये match जीतना है तो जैसा कि आप जानते हैं कि Australia ने toss हरा है भारत ने toss को जीता है प देखते हैं दोस्तों इन दोनों ही बल्ले बास तो दोस्तों ये पहले T20 मुकाबले में toss को जीता है भारत ये टीम के कप्तान सूरे कुमार यादो ने और सूरे कुमार यादो ने इस मुकाबले में पहले toss को जीत कर गेंद बाजी करने का फैसला कर लिया है तो जो खिलाड बारत के यशस्वी जैस्वाल बहुत जबरदस खिलाडी है यह दोनों के दोनों नमबर तीन की पॉजिशन के उपर जो खिलाडी दोस्तों नज़राएंगे भारत की तरफ से खेलते हुए वो होने वाले हैं आप लोगों को इशान किशन बाय हाथ के बहुत जबर्दस दोस्तों विकेट कीपअब बले बाज हैं और आज हम उमीद कर सकते हैं इन दोनों ही खिलाडियों से की एक अच्छा शिरुआज जो है भारत को करके दिखाएं नमब तीन की पॉजिशन पे इशान किशन नमब चार की पॉजिशन पे जो खिलाडी दोस्तों इस मैच के अंदर नजर आएंगे खेलते हुए भारतीय टीम के कप्तान दाय हाथ के सूरी कुमार यादो क्या खिलाडी हैं दोस्तों आप लोगों को सूरी कुमार यादो बल्ले बाजी के साथ जब चलते हैं तो सबका दिल मुह लेते हैं ये नमब चार की पॉजिशन पे इस मैच में नजर आएंगे खेलते हुए नमब पांच की पॉजिशन पे दोस्तों आते हैं बाएंहाथ के एक और कमाल की बल्ले बाज और इस खिलाडी का नाम है दोस्तों तिलक वर्मा तो यह आप लोगों को इस मैच के अंदर नंबर पांच की पोजिशन पे इस मैच के अंदर शामिल किये गए हैं तिलक वर्मा तो यह नंबर पांच पे खेलेंगे नंबर च्छे की पॉजिशन की बात कर लेते हैं दोस्तों तो नंबर च्छे की पॉजिशन की उपर बाय हाथ के रिंकु सिंग नजर आने वाले हैं खेलते वे एक और कमाल के बल्ले बाज और रिंकू सिंग के तो बहुत सारे फैंस दोस्तो भारत में भरे पड़े हैं रिंकू सिंग आप लोगों को इस मैच में खेल रहे हैं और वो दोस्तो इस मैच में नंबर 6 की पोजिशन पे खेलेंगे नंबर 7 की अब हम बात कर लेते हैं तो नमबर साथ की पॉजिशन पे दोस्तों इस मुकाबले के अंदर नदर आएंगे खेलते वे अक्षर पटेल बाएंहाथ के बलेबाज हैं विश्व कब से पहले इनको बाहर किया गया था अब वो वापस से दोस्तों इनको टीम के अंदर शामिल कर लिया गया है और ये आप लोगों को नमबर साथ पे खेलते वे नदर आएंगे नमबर आठ के उपर दाएंहाथ के लिक स्पिन गेंद बाज और ये हैं दोस्तों रवी बिश्व एक और जबरदस्त खिलाडी और आज देखना दोस्तों दिल्चस्प रहेगा किस तरीके का प्रदर्शन जो है ये आपको इस मैच में करेंगे फिर आप लोगों को आते हैं दोस्तों रवी बिश्व एक और जबरदस्त भलेबाज हैं और आज के इस मैच में देखना दिल्चस्प रहेगा दोस्तों कि इस मैच में किस तरीके का ये प्रदर्शन जो हैं वो करते हुए नजर आने वाले हैं फिर आते हैं नमब 10 के उपर प्रसिद क्रिशना एक और जबरदस्त किलाड़ी दोस्तों तेज गेंदबाज हैं प्रसिद क्रिशना और प्रसिद क्रिशना के बाद नमब 11 की जो पोजिशन पे दोस्तों किलाड़ी आते हैं वो आते हैं आप लोगों को दाएं हाथ के एक और तेज गेंद बाज जो कि मुकेश कुमार हैं तो बहुत ही जबरदस खिलाडी हैं मुकेश कुमार भी और आज के इस मैच में दोस्तों देखना काफित दिल्चस्प रहेगा कि किस तरीके का प्रदर्शन इस मुकाबले के अंदर ये जनाब करते हुए जो हैं वो नजर आने व किया किरकार वो कौन कौन से खिलाडी हैं जो कि आस्ट्रेलिया के टीम के अंदर भी खेलते हुए इस मैच में नजर आने वाले हैं तो आस्ट्रेलिया के टीम के अंदर जो कि इस मैच के अंदर दोस्तों नजर आएंगे खिलाडी वो कुछ इस तरीके से होने वाले हैं दोस्तों कारण उन्होंने बताया कि जो विश्वकप टीम ने जीता है उसके बाद खिलाडियों को आराम देना ज़रूरी था और इसी वज़े से वो दोस्तों आज के इस मुकाबले के इंदर उन खिलाडियों को आराम देते वे नजर आ रहे हैं और ये एक अच्छी चीज भ मैथ्यू शॉर्ट ओपनिंग करेंगे मैथ्यू शॉर्ट के बाद आज ट्राइविस हेड जो की बायाहाथ के बलेबाज हैं वो इस मुकाबले को नहीं खेल रहे हैं जिस खिलाड़ी को दोस्तों ओपनिंग में शामिल किया गया है ट्राइविस हेड की जगा वो आप लोग स्टीवन स्मित को दोस्तों इस मैच के अंदर ओपनिंग करने का मौका दिया जा रहा है तो ये एक बड़ी निउज है और स्टीवन स्मित के साथ उस उस मैच में जो ओपनिंग बलेबाजी के अदर उचर रहे हैं वो अभी मैथ्यू शॉर्ट है या जॉश इंग्लिश है यह अभी हम देखने की कोशिस कर रहे हैं यहां खिरकार दोस्तों किसको जो है आज ओपनर के रूप में उस्ट्रेलिया इस मैच के अंदा उतारता हुआ तो 52 मुकाबले खेल चुके हैं दोस्तों स्टीवन स्मित बहुत जबरदस बल्ले बाज माने जाते हैं एक दिवसे क्रिकेट के और टी 20 क्रिकेट में दोस्तों यह हैं ही बहुत जबरदस बल्ले बाज तो चलिए दोस्तो 58 seconds रहे गए हैं बाकी इस मुकाबले की शुरुवात होने में और मैच की जो पहली गेंद है वो सामना करने के लिए दोस्तो दाय हाथ के मैथ्यू शॉट जो की बहुती लंबे कत के खिलाडी हैं बड़ी आंबले बाज हैं दोस्तो वो ओपनिंग करने जा रहे हैं उस्ट्रेला के तीम की तरफ से तो बाय हाथ के भारत की तरफ से अर्शिदीप सिंग गेंद बाजी की शुरुवात करेंगे और 36 सेकंड का समय रहे गया है दोस्तो इस मकाबले के अंदर पहली गेंद आने में तो पहली गेंद का सामना दोस्तो दाय हाथ के मैथ्यू शॉर्ट करने वाले हैं बाय हाथ के तेज गेंद बाज अर्शिदीप सिंग की गेंद बाजी के उपर आईए देखते हैं दोस्तो किस तरीके की गेंद बाजी होती है भारत ये गेंद बाजो की तरफ से और किस तरी पहली गेंद दोस्तों आ रहे हैं लेके अर्शदीप सिंग और सामने की तरफ साइट स्क्रीन की तरफ थोड़ी बहुत समस्या नजर आती वे तो स्टीवन स्मिध जो हैं वो दोस्तों इस मुकाबले में पहली गेंद का सामना करेंगे और उनके साथ दाय हाथ के मैथ्यू आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है स्टीवन स्मिध और अर्शदीप सिंग इसमें गेंद बादी की शुरुवात करने के लिए जा रहे हैं पहली गेंद आती भी स्टीवन स्मिध के लिए गेंद बादी के उपर दोस्तों अर्शदीप सिंग जो हैं वो तयार नजर अर्शन जो है वो भारतिय टीम की तरफ से रहता है तो दोस्तों पहली गेंद लेकर आने के लिए अर्शदीप सिंग तयार हो रहे हैं थोड़ी बहुत आपको समस्या सामने की तरफ साइट स्क्रींग के उपर नज़रा रही है इसी वज़े से आपको बहुत ज्यादा समय लि इस ओवर की पहली गेंद सामने दोस्तों बल्लेबाजी क्रीस के उपर दाएहाथ के स्टीवन स्मित तयार बल्लेबाजी करने के लिए स्टीवन स्मित जो की बहुत थतरनाग खिलाडी हैं दोस्तों एक दिवस से क्रिकेट के टी टुन्टी क्रिकेट में कैसा प्रदर्शन रहता है इनका चलिए देखते हैं पहली गेंद दोस्तों बाइंहाच से उवर दिविकेट से इस अर्शिदीप सिंग की स्टीवन स्मित के लिए पहली गेंद ऑस्टम के बहार थी थोड़ी सी 30 गती की गेंद टपाखाने के बाद उचाल लेती भी अंदर की तरफ आई आखरी गेंद के अपर कोई मौका जो है वो इस समय नहीं दिया है गेंद बाज ने तो डॉट बॉल यहाँ पर स्टीवन स्मित के पहली गेंद के उपर इस तोबर की अगली गेंद लेके चले यहाँ पर अर्शिदीप सिंग दूसरी गेंद दे दोस्तों इसमें दो स्लिप्स के सा गेंद बाजी करने के लिए तयार नजर आते है वे इस समय अर्शिदीप सिंग बाएहाँ से एक स्लिप के साथ लेक्स्टम के उपर गेंद टपकाने के बाद और स्विंग होती भी बाहर की तरफ निकल रही थी काफी ज़ादा दोस्तों गेंद जो है वे लिख सिटम के बाहर जारे थी और इतनी ज़ादा बाहर कि अमपार ने दोस्तों इस गेंद को देखा समझा और वाइड बॉल का इशारह नहीं कराया एक समय को लगा कि ये गेन पर वाइड गेन का इशारा करार दिया जाएगा अमपायर की तरफ से लेकिन अमपायर ने दोस्तों इस बार जो है ये वाइड गेन का इशारा नहीं कराया है तो बाल बाल बच गा इस गेन के उपार रन लेने का कोई मौका इस गेन के उपर भी नहीं मिला है अगली गेन अर्शिदीप सिंग की तरफ से बाय हाँद से ओवर दे विगट से एक स्लिप के साथ अर्शिदीप सिंग की ओफस्टम के बहार बिल्कुल उपर की तरफ डाली भी गेन थी अपने फ्रंट फूट को सामने की तरफ लेकर आके ड्राइव कर दिया है और गेन सीधा एक स्ट्राक आव बाउंडरी की तरफ चार रन्स मिल जाएंगे इस सोवर की तीसरी गेन के उपर अर्शिदीप सिंग की गेन बाजी के उपर बहुत अच्छा शॉट और गेन दोस्तों देखते ही देखते ही एक स्ट्राक आव बाउंडरी की तरफ बहुत तेज गती से निकल गई है और पूरे के पूरे जो है इस गेन के उपर दोस्तों बल्ले बाजों को चार रन्स मिल गए हैं अगली गेन अर्शिदीप सिंग दोड़ना शुरू कर रहे हैं और बैट इंक्रीस के उपर बल्ले बाज त्यार हैं दोस्तों इसमें दाय हाथ के स्टीवन स्मिध पैरो पर आती वी गेन को फ्लिक करने की कोशिस की लेकिन गेन जाकर सीधा पैरो पर टक रही है एक जोड़ार अपील लेकिन अमपार ने दोस्तों ये नाट आउट का फैसला करार दिया क्योंकि जो गेन द थी हो तैज गति से धोस्तों आके पैरो पर टकरा रही थी और अमपार ने नोट आउट का फैसला जो हो इस गेन के उपर दोस्तो करार दिया तो बाल-बाल बच गए इस ओवर की चौती गेन के उपर गेन बाज अरशदीप सिंग की गेन बाजी के उपर बलेबाज मैथ्यू शॉट जाए इस ओवर की अगली गेन लेकर दोड़ने के लिए एक बार फिर दोस्तो त्यार अरशदीप सिंग तो स्ट्राइक के उपर जो मौझूद हैं वो मैथ्यू शॉट रहने वाले हैं पहली दफ़ा और देखते हैं दोस्तो मैथ्यू शॉट जो की दाया हाथ के बलेबाज बहुत अच्छे खिलाडी माने जाते हैं दोस्तो टी टुवंटी क्रिकेट के आज इस मैच में कैसा प् गंटे की स्पीड से और बलेबाज ने इस गेन को देखके समझके आसानी के साथ लेक साइड की तरफ मोड दिया है और गेन देखते ही देखते दोस्तो वहाँ डीप स्क्वेल एक बाउंडरी की तरफ जाएगी और जब तक इस गेन को डीप स्क्वेल एक बाउंडरी का फि अगली गेन लेके चले बाइहाद से अर्शिदीप सिंग, वाई के उपर हैं दोस्तों दाइहाद के मैथ्यू शॉट और इस बीच, इस उबर की आखरी गेन के उपार, फ्लिक कर दिया बलेबाज ने, गेन स्क्वेल एक बाउंडरी की तरफ जाएगी बहुत तीज गती से, औ वजब तक इस गेन को स्क्वेल लिक बाउंडरी का फिल्ड़ा वहाँ फिल्ड करके थ्रो कर पाता, बाउंडरी रोप्स के ठीक करीब से, तब तक इन दोनों बलेबाज उने दो रंस पूरे कर ली, और अस्ट्रेलिया ने अपने पहले ओवर की समाफ्ती के बाद कुल मिला के साथ रंस बनाए हैं, और अर्शिदीप सिंग ने दोस्तों अपने पहले ओवर में केवल और केवल फिलाल साथ रंस दिये हैं, बहुत अच्छी शुरुवात हम कह सकते हैं दोस्तों, इस पहले ओवर के अंदर ऑस्ट्रेलिया आई बले बाजी की टीम की तरफ से, क्योंक के एक तेज गेंद बाज है, बहुत अच्छे गेंद बाज माने जाते हैं प्रसिद कृष्णा, तो ये आप लोगों को इस मुकाबले के अंदर गेंद बाजी के शुरुवात करेंगे, इस ओवर की पहली गेंद प्रसिद कृष्णा की तरफ से, स्ट्राइक की उपर आप कर रहते हैं बल्ले बाज पीछे की तरफ जाके और अंतीम समय के उपर बहुत ही तगड़े अंदाज में दोस्तों बल्ले के बीच ओ बीच लेके स्क्वेर काट कर दिया, और गेंद देखते ही देखते हैं डीप पॉइंट बाउंडरी के बाहर निकल गई, बहुत तेज ग इस ओवर की तीसरी गेंद लेकर चलने के लिए तयार नज़र आ रहे हैं स्टीविन स्मित, नौर रोनो के उपर बल्ले बाजी करते हुए इस मुकाबले के अंदर, कुल मिला के एक ओवर और दो गेंदों का सामना हो चुका है इस मुकाबले के अंदर, दाय हाँज से, ओव इस गेंद के अपस स्क्वेर कट कर दिया है और गेंद देखते ही देखते डीप पॉइंट बाउंडरी के तरफ बहुत तीजी के साथ गोली की तरह दोस्तों निकल गई है पूरे के पूरे चार रनों के लिए छोटी गेंद थी, इंतिजार कर रहे थे बले बाज और जैसे ही देखा कि गेंद दोस्तों बहुत ही जादा शॉर्ट है ओफस्टम के बाहर है वैसे स्टीवन स्मिथ जो हैं दोस्तों तूट कर पड़ गए गेंद के उपर और बहुत ही आसानी के साथ गेंद को डीप पॉइंट बाउंडरी के तरफ स्क्वेर कट कर दिया और गेंद द चाकराने के बाद सीधा पहुंच गई है मिडॉन की दिशा में और बचावा कारे जो था दोस्तों वो मिडॉन के फिल्डर ने कर लिया बाकी का कारे मिडॉन के फिल्डर ने इस गेंद को फील्ड करके वापस गेंद बास के पास पहुंचा दिया है रन लेने की दोस्तों क की गेंद आफ स्टम के ऊपर आसानी के साथ बल्ले बाज ने फ्रेंट फूट को निकाल के सामने की तरफ गेंद को केवल पुश किया गेंद मिड आफ की दिश्चा में पहुंची और बाकी का कारे मिड आफ के फिल्डर ने किया और जब तक इस गेंद को मिड आफ का फिल्ड ऐसा लग रहा है कि उनका बल्ला जो है दोस्तों वो क्रीस के अंदर आ चुका है जी हाँ गेंद के उपग गेंद बाज कौन सी दिशा में दोस्तों गेंद बाजी करते हो नदर आएंगे इस बीच इस उबर की आंक्री गेंद एक और खुबसूरत स्ट्रोक और गेंद बाउंडरी रोपस की तरफ जाती भी बहुत तेज गती से एक और चौका मिल जाएका दोस्तों थोड़ी सी शॉट अफ लेंड डिलिवरी ओफस्टम के बाहर बले बाज बैक फुट के उपर खड़े रहे इंतजार कर रहे थे आंक्री समय तक और जैसे ही देखा के गेंद थोड़ी सी शॉट है वैसी बैक फुट पे जाके बहुती सांदार अंदाज में पुल कर दिया और गेंड सीधा डीप मिर्विकट बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए बहतरी इन टाइमिंग बहतरी इन प्लेस्मेंट और गेंड डीप मिर्विकट बाउंडरी के बाहर चार सुन्दर रनों के लिए उस्ट्रेलिया पहुचा दूसरे ओवर की समाफ्थी के बाद 20 र तो चलिए तीसरे ओवर की तरफ चलते हैं दोस्तों क्योंकि तीसरा ओवर शुरू करने के लिए बाएं हाथ के अर्शदीप सिंग जो हैं वा रहे हैं वापस अर्शदीप सिंग की नए ओवर की शुरुवात पहली गेंद ओवर दे विकेट से शॉट अफ लेंड डिलेवरी बल्ले का टॉप एज छोड़ती वी गेंद सीधा विकेट कीपर इशान किशन के दस्तानों में एक समय को लगा कि गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेकर सीधा इशान किशन के दस्तानों में ये गेंद पहुँचने वाली है लेकिन बल्ले का बाहरी किनारा लेती वी सीधा विक्ट कीपर के दस्तानों में पहुँची, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, बल्ले का बाहरी की नारज छोड़ती वी ये गेंद, विक्ट कीपर के दस्तानों में जो पहुँची थी, इस बीच अगली गेंद, लेकर चलने के लिए गेंद बाज हैं तयार, ओवर दे विकेट से थोड़ी सी धीमी गती की गेंद, हलका सा बल्ले बास के बल्ले के इंसाइड एच पर ये गेंड लगी, और इंसाइड एच पर गेंड लगने के बाद गेंड जो है सीधा 200 सामने की तरह पहुँच गई है, और जब तक इस गेंड को फिल्डव वहां फील्ड कर पाता, तब त अगली गेंडर शिदीप सिंग की तरफ से, बाय हाँच से, ओवर दे विकेट से, ये थोड़ी सी शॉट तो नहीं, ऑफस्टम के बाहर डाली भी फुलर लेंड डिलिवरी, ड्राइव कर दिया गेंड को कवर बाउंडरी की तरफ, और गेंड जो है दो डीप एक्स्ट्रा क दोस्तों वो नहीं गया है, दोस्तों तो 21 रन्स बन चुके हैं, और 21 रनों के उपर अब तक कोई भी विकेट जो है वो नहीं गई है ऑस्ट्रेलिया के टीम के लिए, अगली गेंडर शिदीप सिंग दोड़ना शुरू करेंगे दोस्तों इस उवर की चौथी गेंड को ले गेंड लगने के बाद सीधा पहुंचेगी गेंड मिडाउन की दिश्रा में और बचा वकार है जो था दोस्तों वो मिडाउन के फिल्डर ने यहां पर फील्ड करके कर लिया है, रन लेने का कोई मौका इस गेंड के पर एक बाद फिर ये गेंड बाद इस ओवर की चौथी से धीमी गती की गेंड आफ स्टम के बाहर थी, इस बाहर इस गेंड को बहुती सांदार अंदाज में बल्ले बाद ने खेल दिया है, गेंड जाती वे डी पोइंट बाउंडरी की तरफ, लेकिन एक रन मिलेगा, थोड़ी से मिस्ट फिल्डिंग की वज़से, और जब तेक इस गेंड को दोस्तों बैकपड पॉइंट का फिल्ड फील्ड कर पाता, थ्रो कर पाता, इन दो नहीं बल्ले बाजुने, दोड़ते वे बड़ी तीजी के साथ, बड़ी आसानी के साथ ये एक रन और प्राप्त कर लिया, इस एक रन के साथ ये दोस्तों स्कोरों तब बढ बढ़कर 22 रनों के उपर अब तक कोई भी विकेट नहीं गई है दो ऊवर और 5 गेंदों का खेल भी हो चुका है यहां पर समाफ तो तीसरा ओवर इससे में चल रहा है और तीसरे ओवर की अरशिदीप सिंग जो है वो आखरी गेंद डालने जा रहे हैं और आखरी गेंद के उपर दोस्तों स्टीवन स्मित मौजूद नदर आ रहे हैं शॉट गेंद थी पुल करने की कोशिस गेंद बल्ले के बिल्कुल नि के निकाल लिया है ओवर की समाफ्ती के बाद तीन ओवर के बाद आस्ट्रेलिया 22 रंस बिना कोई विकेट गवाए तीन ओवरो का खेल भी हो चुका है समाप स्टीवन स्मित 15 रन बनाके 14 गेंदों का सामना करने के बाद यई ओवर जो है हो चुका है दोस्तों इस मैच के अ दोस्तो इस match में कितने सारे ओवरो का खेल रह गया है बाकी तो कुल मिला कि अभी 27 और 17 ओवरो का खेल इस match के अंदर बाकी रह गया है नए गेंद बाज अक्षर पटेल आ रहे हैं जो कि बाएंहाथ की spin गेंद बाज हैं एक बहुत अच्छे गेंद बाज हैं दोस्तो अक्षर पटेल और आज के इस match में अक्षर पटेल की भूमी का जो है दोस्तो वो बहुत एहम हो जाती है तो अक्षर पटेल जो की पहली गेंद लेकर चलने के लिए नजर आ रहे हैं तयार राउंद विकेट से अक्षर पटेल की ये पहली गेंद आती है विदाएंहाथ के बलेबाज मैथ्यू श्रॉट के लिए ओस्टम के बाहर तेज गती की गेंद फ्रन्फूट पाके ड्राइफ किया गेंद कवर की दिश्रा में रन लेने का कोई मौका इस पहली गेंद पे नहीं मिलने वाला है अक्षर पटेल को पूरे के पूरे चार रनों के लिए बहुत ही बहत्वी इन स्ट्रोग बहुत ही बहत्वी इन टाइविंग और यह पूरे के पूरे चार रन्स भी दोस्तो इस गेंद के अपर जो है वो मिल गए हैं बलेबाजों को इस वीच अगली गेन लेके चले पाय हाँ से राउंद विकेट से थोड़ी सी शॉट अफ लेंड डिलिवरी ओफ स्टम पड़ती है गेन हलका सा पीछे की तरफ गए बल्ले बास पीछे की तरफ जाके इस गेन को कट किया और गेन सीधा बैकवर्ड पॉइंड के दिश्चा में बाकी का कार है बैकवर्ड पॉइंड के फिल्डर ने कर लिया है और बैकवर्ड पॉइंड के फिल्डर ने इस गेन को फील्ड करके दोस्तों वापस कर दिया रन लेने का कोई मौका इस ओवर की चौती गेंद के उपर अक्षर पटील जो है वो नहीं देने वाले हैं आखरी की दो और गेंदे रह गई हैं बाकी आएज ज़रा देखते हैं आखरी की इन दो गेंदों के उपर किस तरीके का शॉट लगाते हैं बलेबाज माथ्यू शॉट नाथ्यू शॉट ने एक बार फिर बहुती खुपसूरा टाइम कर दिया गेंद को और गेंद सीधा सीमा रिखा की तरफ जा रही है एक और चौका मिल जाएगा इस गेंद के उपर थोड़ी सी तेज गेंद थी पैरो के उपर हलका सा फ्रंट फूट पे आए नीचे की तरह बैठे और स्वीप कर दिया गेंद स्कुएल एक सीमा रिखा के बाहर चार रनों के लिए बहुती सांदार टाइमिंग था और बहतरीन प्लेस्मेंट भी था और गेंद सीधा स्कुएल एक बाउंडरी के बाहर भी निकल गया और पूरे के पूरे चार रन्स भी दे गया दोस्तो इस गेंद के उपर अगली गेंद लेके चल रहे हैं बाएहाँच से स्पिन गेंद बाज और ये अक्षर पटेल जो हैं दोस्तो वो गेंद बाजी कर रहे हैं और इस ओवर की अगली गेंद लेकर करने के लिए त्यार नजर आ रहे हैं ये गेंद बाज राउंड विकेट से लेक्स्टम की लाइन पर डाली विए तेज गती की गेंद थी और इस थेज़ गती की गेंड के उपर बल्ले बाज ने स्वीप करने की कोशिस करी गेंड और बल्ले के बीच कोई समपर्ट नहीं होगा गेंड सीधा फिलाल विकेट कीपर के दस्ताने में बाल बाल बच गए विकेट की परिशान किशन ने इस गेंड को फील्ड कर दिया और फील्ड करने के बाद दोस्तों वापस गेंड बाज अक्षपटील के पास गेंड को पहुँचा दिया है तो ये जो ओवर था वो हो चुका है समाफ्ट इस ओवर की समाफ्टी के बाद स्कोर है इस समय 30 रंज और 30 रंज है तो कोई विकेट नहींज चार ओवरो के खेल की समाफ्टी के बाद इस मकाबले में तो क्या लगता है दोस्तों आप लोगों को कितने सारे रंस बना पाएगी आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा इसमें रवी बिशनोई दूसरे छोड़ से नए गेन बाज आ रहे हैं रवी बिशनोई जो की लेक स्पिन गेन बाज हैं बहुत अच्छे गेन बाज दोस्तों आपको रवी बिशनोई जो हैं वो माने जाते हैं और आज केस मैच में दोस्तों रवी बिशनोई की गेन बाजी जो है वो किस तरीके की रहती है आईए ज़रा देख लेते हैं तो रवी बिश्णोई दोस्तो आ चुके हैं नए ओवर की शुरुवात करने के लिए तो पहली गेन लेके चलें और ये पहली गेन जो आ रही है दोस्तो स्पिन गेन बाज की तरफ से आती हुई और आईए ज़रा देखते हैं इस समय इस ओवर की शुरुवात के उपर ये गेन बाज किस तरीके की करते हैं गेन बाजी रवी बिश्णोई की ये पहली गेन दाया हाद से लेक स्पिन गेन बाजी करेंगे शॉट अफ लेंड डिलिवरी गूगली थी टरन होती भी गेन अंदर की तरफ आ गई और गेन दो बल्ले के बीच हलका सा इंसाइड एज लगा और इंसाइड एज लगने के बाद गेन वहीं पर ठैर गई है रन लेने का कोई मौकाई सोवर की शुरुवात के उपर पहली गेन के उपर नहीं मिलने वाला है अगली गेंड लेके चल रहे हैं ये गेंड बाज दाया हाथ से ओवर दे विकेट से बिश्णोई की दूसरी गेंड आती वी और ये दूसरी गेंड के उपा बल्ले बाज जो हैं दोस्तों वो तयार नजर आते वे फ्लाइटे डिलेवरी ओफ स्टम पर थी गेंड फ्रंट दूसरी गेंड के उपा एक बाज फिर प्राप्त नहीं होने वाला है तो एक और डौट गेंड दोस्तों मिलता वहाँ तो अगली गेंड तीसरी गेंड के उपा बल्ले बाज एक बाज फिर तयार उठा कमारा इस गेंड को गेंड लॉंग ओन बाउन्टरी के दराफ लेकिन जो स्कोर है उस्ट्रिला की टीम का वो 31 बढ़ता हुआ 31 पे कोई विकेट नहीं चार ओवर सो तीन गेंदों के समाफ़ती के बाद और ये बिश्णोई की बेहतरीन गेंद स्टम्स की लाइन के उपार बल्ले बाल ने ओन साइड में गेंद को खेलने की कोशिस करी और गेंद जाकर सीधा स्टम्स पे टकरा गई और एसा प्रतीत हो रहा है कि मैथ्यू शॉर्ट हो गए हैं दोस्तों बोल्ड मैथ्यू शॉर्ट को बोल्ड किया है रवी विश्णोई ने स्टम्स की लाइन के उपा गेंद थी ओफस्टम्स के बाहर गूगली टर्न होती वी अ आफस्टम्स के डंडों को दोस्तों भी खेर दिया इन्होंने बेहतरीन गेंद ऑफस्टम्स के उपर थी टर्न होती वी अंदर की तरह आ गई और गेंद जाके दोस्तों सीधा स्टम्स पे जो है वो टकरा गई है और ये खिलाडी भी बोल्ड आउट होकर वापस जा रहे है पविलियन बड़ा जटका रवी बिश्नोई ने दिया है यहां और जो स्टम्स की लाइन पर हम दोस्तों बात कर रहे थे गेंद बादी करने की उसका यहां पर फाइदा मिला है और विकेट की लाइन पर ये इन्होंने गेंद डाली और विकेट की लाइन पर गेंद डालते आप लोग भी लाइक कर दीजे अगर आपने लाइक नहीं किया तो और सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो और नोटिफिकेशन के बटन को दोस्तों अगर आप लोगों ने दबा दिया तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद नमब तीन की पॉजिशन पे आ रहे हैं दाय हाथ के जॉश इंगलिश जो कि आस्ट्रेलिया के दोस्तों विकेट कीपर बल्लेबास थे विशो कप के अंदर और यह आप लोगों को इस मैच के अंदर नमब तीन की पॉजिशन पे खेल ले उतरते वे पहली ही गेन और इंगलिश ने बहुत ही सांदार स्ट्रोक लगा के चौका बटोर लिया है ओस्टम के उपर फ्लाइटे डिलिवरी फ्रन्फूट को निकाला इनोंने और गेन को ड्राइव कर दिया एक्स्ट्रा कावर सीमारेखा के तरह गूली की तरह गेन भागती हुई और गेन पूरे के पूरे चार रंज देखा जाएगी बल्लेबास को क्या गजब का शॉट था इस बार ओस्टम के उपर और ये गूगली थी टर्न होती वी अंदर की तरफ आई और बहुत सांदार तरीके से इस गेन को फ्रन्फूट पर आके ड्राइव कर दिया था और गे Recommend एक स्ट्राकाव बाउंडर हे बाहर चार रंघीए इस बीच अगली गेन एक और खुबशूरत गेन बिष्चनोई की पांचवे ओवर की आंखरी गेन थी इनके पहले ओवर की आओखरी गेन बिष्चनोई की एक और गूगली थी लगिन बल्ले बाजनर ने टंग और केवल एक विकेट आपको ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जो है वो इस मैच के अंदर गवाया है तो पांच ओवरों का खेल समाफ्ट छटे ओवर की शुरुवात होने जा रही है और छटे ओवर की शुरुवात पे दोस्तो जो जॉश इंग्लिश नजर आ रहे हैं वो तयार न और मात्र एक विकेट जो दोस्तो ऑस्ट्रेलिया ने गवाया है अक्षर पटेल आ गए हैं अपने दूसरे ओवर की शुरुवात करने के लिए इस दूसरे छोर से और अक्षर पटेल की ये पहली गेंद आती वी जो की बाए हाँच से स्पिन गेंद बाजी करेंगे करके थ्रो कर पाता तब तक इन दो नहीं बले बाजी ने दोड़के अराम से तीजी के साथ ये एक रन बटोर कर पूरा कर लिया है औस्ट्रेलिया ने कुल मिलाके च्छती इस रंस बना लिये हैं एक विकेट के नुकसान के बाद अगली गेंद अक्षर पटेल की तरफ से शॉट अफ लेंड डिलिवरी ऑफस्टम के बाहरती गेंद कट होती वी अंदर की तरफ आई आखरी समय के उपर दोस्तों बले बाज ने पीछे की तरफ जाके कट मारने की कोशिस करी और गेंड सीधा बले पे ठकराने के बाद कवर की दिश्चा में कोई रन नहीं मिलेगा इस तीसरी गेंड के उपर भी एक और डॉट बॉल और डॉट बॉलों की संख्या के हम बात कर रहे थे दोस्तों तो जो डॉट बॉलों की संख्या है वो बड़ी तीजी के साथ आगे की तरफ बढ़ती भी नज़रा रही है अक्षा पटेल की इसी बीच तीसरी गेंड एक तेज गती की गेंद आफस्टम के बाहर थी टर्न होती भी और बाहर की तरफ गई बल्ले बाजने पीछे की तरफ जाके बड़े आराम से इस गेंद को खेला है कवर की दिश्चा में और बाकी का कार है आपको ये गेंद बाजी करने के लिए त्यार और ये अगली गेंद आफस्टम के बाहर थी बहुत तेज कट कर दिया गेंद को पॉइंट बाउंडरी के तरफ और ये पूरे के पूरे मिल जाएंगे चार रंस बल्ले बास को सुन्दर स्ट्रोक था हलकी सी शॉर्ट गेंद थी पीछे की तरफ गए और बहुत आसानी के साथ इस गेंद के उपब बले बाल ने जो दोस्तों कट कर दिया और गेंद देखते ही देखते सीधा डीप पॉइंट बाउंडरी के बाहर निकल गई है चार रनों के लिए सुन्दर टाइमिंग बेहतरीन प्लेस्मेंट और गेंद डीप पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार सांदार रनों के लिए और इन चार सांदार रनों के साथ आस्ट्रेलिया का स्कोर है 40 रंस बिना कोई विकेट गवाए इस मैच में अगली गेंद दोस्तों लेकर आने के लिए गेंद बाज तयार नजर आते वे सुवर के आँखरी गेंद और इस आँखरी गेंद के उपर बलेबाज तयार है लिक्स्टम की लाइन के उपर डाली भी तेजगती की गेंद थी और बलेबाज इस गेन के अपर दोस्तों फ्रन्फूट पर आके सामनी की तरफ जो है वो ड्राइफ कर दिया है और जब तक इस गेन को कवर का फिल्डा फील्ड करके थुरो कर पायता तब तक इन दोने बले बाजों उने एक रन लेने की कोशिस की थी लेकिन लेने में कामयाब नहीं हो पाया और यह ओवर जो है दोस्तों वो समाफ्थ हो चुका है तो छे ओवर का खेल समाफ्थ यानि कि दोस्तो हम देखेंगे तो power play जो है वो समाफ़त हो चुका है और power play की समाफ़ती के बाद जो score नज़रा रहा है वो नज़रा थाओ 40 runs और एक विकेट के नुकसान के बाद 240 run के उपर Australia तो क्या लगता है दोस्तो क्या Australia जो है वो इस मुकाबले में कुल मिलाके 200 का आंक डाना चूपाए वैसे देखते हैं दोस्तों अभी भी बहुत सारे ओवर्स जो हैं वो पड़े हुए हैं तमाई बताएगा इस बीच नय ओबर की शुरुवात नया स्पेल और नया स्पेल की एक बहतरीन धंग से शुरुवात स्टीवन स्मित के द्वारा मुकेश कुमार आये फुलर लेंड डिलिवरी ओफ स्टंप पर रंफूट पर आके ड्राइव कर दिया स्टीवन स्मित ने और गेंड एक्स्ट्रा कवर बाउंडरी की तराफ गोली की तरह निकलती भी और ये पूरे के पूरे मिल गए हैं चार रंस क्या शॉट लगा इस गेंड के पर बले और फ्रंफूट को निकालके दोस्तों इन्होंने बहुती सांदार अंदाज में ड्राइव भर कर दिया और इन देखते ही देखते वहां एक्स्ट्रा कवर बाउंडरी की तरफ निकल गई और ये पूरे के पूरे चार रंस भी इस गेंड के अपर मिल गए हैं दोस्तों इस के उपर फ्लिक कर दिया बले बाउंडरी की तरफ जब देख इस गेंड को स्कूर लेका फिल्डा वहां फील्ड करके थ्रो कर पाता एक रन इन दोनों ही बले बाउंड उन्हें दोस्तों वह पूरा कर लिया है एक रन के साथ स्कोर होता वह बढ़कर इस समय 45 और 45 रंस के उ अगली गेंड लेकर आने के लिए तैयार ये गेंडास और आईए ज़रा देखते हैं दोस्तों इस सुवर की अगली गेंड के उपर ये जो खिलाडी है का पे खेलते हैं इस शॉट को क्या लगता है दोस्तों आप लोगों को कितने सारे रंस जो हैं ये टीम बनाने में हो प का कारे जो था दोस्तों वो विकेट के पीछे विकेट कीपर ने जो वो कर लिया है रंले ने का कोई मौका इस गेंड के उपर नहीं देंगे एक और अच्छी गेंड लेकिन बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बाहर जारी ती टपा खाने के बाद बल्ले बाद ने इस और तेजगती की गेंड काफी ज़्यादा बहार जारी थी टपा काने के बाद खुलर लेंड डिलिवरी बेरो पर फाड़ करने की कोशिस कर रहे थे बल्ले बाद ने इस गेंड को ओंसाइड में ड्राइफ किया गेंड सीधा बले पर टकराने के बाद मिडौन के पास पुकसान बार आगली गैंद लेकर गैंदबाज नदरा रहे हैं तयार ऊवर्ड विकेट से यह गैंदबाजी के लिए दोस्तों तयार नदराते वह अधर तक आप फील्ड कर पाता, प्रो कर पाता, तब तक इन दोनों ही बल्लेबाज उन्हें दोड़ कर आसानी के साथ 30 गती से ये एक रन जो है वो और पूरा कर लिया है, इस एक रन के साथ ओवर जो है, यहाँ पर एक रन और प्राप्त हो जाएगा, बल्लेबाजों को मिल जाएगा, स्को पीच ये अगली गेन थी, लिक्स्टम की लाइन के उपर, बहुत अची गेन, स्टम्स की उपर, और आसानी के साथ बल्लेबाज ने जो ये दोस्तों इस गेन को ड्राइफ किया, सामने की तरफ गेन पहुंची, और बाकी का कार है, गेन बाज जो थे वो अपनी बाई तरफ साथ ओवरों के खेल की समाफ्ती के बाद ऑस्ट्रेला का स्कोर है च्यालीस रंस, और च्यालीस रंस रंस के उपर इस समय एक मातर विकेट, साथ ओवरों के बाद नए ओवर की शिरुवाद दाय हाथ के प्रसिद कृष्णा, यहाँ पर अपना अगला ओवर शुरू करने के ले आ रहे हैं मुकेश कुमार के, इस बहतरीन ओवर की समाफ्ती के बाद मुकेश कुमार ने अपने पहले ओवर में ज्यादा रंस नहीं दिये लेगिन इस बीच, प्रसिद कृष्णा के नए ओवर की शिरुवाद की पहली ही गेन थी, फ्लिक किया बलेबाज ने गेन स्को पहले एक बाउंडरी की तरफ चले गई, और ये पूरे के पूरे जो हैं दोस्तो चार रंस मिल गए हैं बलेबाजो को, सुन्दर स्ट्रोक, टाइमिंग बहुत बहतरीन थी, और जो शौर्ट था दोस्तो वो भी बड़ा जबर्दस था, गेन बले के बीच ओ बीच जैसे ही टकराई, चार रनों की चाप इस गेन के पर साफ तोर से नजर आ रही थी, कप्तान निराश नजर आ रहे हैं, लेकिन दोस्तो निराशा से कोई ज़्यादा आपको काम्याबी नहीं मिलने वाली है, कप्तान को इसलिए कप्तान को ध्यान रखना होगा इस चीज़ का, कि दोस लेकिन पूरी तरीके से इस गेन के पर दोस्तों मिस कर गए और गेन सिदा विकेट कीपर की दस्तानों में पहुंच गई है, रन लेने का कोई मौका इस गेन के पर जो है, मिलेगा निए बलेबाजों को, अगली गेन लेका चलने के लिए तयार नजर आ रहे हैं, अब तक द ये अगली गेन लेके चलने के लिए तयार नज़र आते हुए ऊवर दिविकेट से और बैट इंक्रीस के उपर मौजूद है इससे में स्टीविन स्मित स्टीविन स्मित ने अब तक कुल मिला के दोस्तों आप देखेंगे तो 22 रंस बना लिये हैं ये शॉट अफ लेंड डिलेवरी जॉश इंगलिश के लिए बैक फूट पे गया है स्क्वेर कट कर दिया गेन पॉइंट बाउंडरी के उपर बहतरीन स्ट्रोक छे रनों के लिए क्या शॉट लगाया बल्लेबाज ने इस गेन के उपर तेज गती की गेन थी बल्लेबाज ने हलका सा पीछे की तरफ जाके बहुती बेहतरीन इंदाज में इस गेन को स्क्वेर कट कर दिया और गेन पॉइंट बाउंडरी के उपर से उड़ती भी बहुत तेजी के साथ इस तरीके से दोस्तो गोली जाती है उसी तरीके से गेन जो है वह भागी है और गेन देखते ही देखते बहुत तेज गती से जो है दोस्तो पॉइंट बाउंडरी के बाहर छे रनों के चली के चले दाए हाट से उवद विकर्ट से ये गेंद बाज लेके चलते हैं इस बीच सामने की तरफ उठाया शॉट और गेंद सीधा एक और बहतरीन स्ट्रोक और एक और चौका मिल जाएगा इस गेंद के उपा क्या टाइमिंग थी क्या प्लेस्मेंट था इस गेंद के उपा बल्लेबास के द्वारा और इस गेंद के उपा बिलकुल सामने की तरफ सीधा शॉट उठा का मारा और गेंद लॉंग ओन बाउंडरी के बहार जौश इंग्लिश के बल्ले से एक और चौका आता वा इंग्लिश पहुंचे 23 रनों के उपार 14 गेंदों का सामना करने के बहुत जबरदस्त और यह स्कोर साथ रनों के पहुंच चुका है इंग्लिश बहुत तेज गती से दोस्तों रन्स बनाते वे नजर आ रहे हैं इस मुकाबले में अगली गेंद प्रसित कृष्णा की एक और फुल एर्लेंड डिलिवरी ओफ स्टम पर थी एक और बहतरीन ट येवल ड्राइव भर किया और गेंद जैसे ही दोस्तों बल्ले पर टकराई वैसे ही चार रनों की चाप जो है वो इस गेंद के ऊपर चप सी गई थी और बहुत तेज गती से ये गेंद बाउंडरी रोप्स के बाहर में निकल गई है पूरे के पूरे चार रन्स भी मिल ये गेंद बाज और बाट इंक्रीस के ऊपर जो मौजूद नजरा रहे हैं खिलाडी वह हैं दोस्तों आप लोगों को जोश इंगलिश थोड़ी सी शॉट बॉल ऑफ स्टंप के ऊपर बाक फुट पे जाके आसानी के साथ इस गेंद को स्क्वेर कट कर दिया गेंद जाती दोस्तों पॉइंट बाउंडरी की तरा और जब तक इस गेंद को डीप बाउंडरी का फिल्डा वहां बाउंडरी रोप्स के ठीक करीब से फील कर पाता तब तक इन दोनों बले बाज ने दोस्तों दोड कर तेज गती से एक रन और पूरा कर लिया तो ओबर जो है प्रसित रनों के पर एक विगेट आठ ओवरों के खेल की समावती हो चुकी है भाई स्ट्राइक रेट की नजर नहीं आ रहा है देखे भाई अब स्ट्राइक रेट जो आपको नजर आ जाएगा आपकी स्क्रीन के उपर हमने स्ट्राइक रेट अब आलमोस्ट आलमोस्ट लगा ही दिय पुराना वाला स्कोर कार्ड ही लगा दो जी हाँ पुराना वाला स्कोर कार्ड ही लगाने के हम कोशिस कर रहे हैं आप जिंता ना करें पस थोड़ी देर का समय देरा विश्णोई नए उबर की शिर्वात चलिए यह पहला च्छका तो नहीं लेकिन यह दूसरा च्छका सब्सक्राफ से बैक फुट पे गए पुल कर दिया बल्ले बाज ने और गेन सीधा डीप स्क्वेल अगर मिर्फगेट बाउंडरी के बाहर छे रिनों के लिए क्या टाइमिंग थी क्या प्लेसमेंट था यहां बल्ले बाज ने दोस्तों इस गेन के उपर बहुत बहतरीन टाइमिंग के साथ जो है शॉट लगाया और गेन देखते ही देखते दोस्तों वहाँ स्क्वेल एक बाउंडरी के ऊपर से गेन उर्टी वी निकल गई है और पूर के उपर बल्ले बाज जोश इंगलिश को मिलते हुए इसे में थर्ड एम्पायर के पास जरूर नीचे के एम्पायर जो है वो गए हैं केवल और केवल ये चेक करने के लिए कि क्या ये गें दोस्तो स्क्वेल एक बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए गई है फिर छे रनों है भारत के लिए परिशानिया लगतार आपको बरकरार नजर आती हुए तेज गती से परिशानियों का सबक जो है आपको भारतिया टीम के लिए नजर आता हुआ नजर आ रहा है इस बीच ये अगली गें लेकर करने के लिए दोस्तों गेंबाज तयार नजर आ रहे हैं square leg सीमा रखा के पास से तब तक इन दोने बल्ले बाजूंने एक रन पूरा कर लिया दूसरे का कॉल किया है और जिस घेन को square leg boundary का fillडा वहां field कर के throw कर पाता तब तक इन दोने बल्ले बाजूने आसानी के साथ यहां दूसरा run भी जो है तीसरा ओवर रवी बिश्णोई की ये अगली गेंद आस्टम के बाहर थी टर्न होती भी गेंद अंदर की तरफ आ गई आखरी समय के पर बल्ले बाज ने इस गेंद को सामनी की तरफ खेलने की कोशिस करी गेंद बल्ले के बाहरी किनारे पर लगने के बाद पहुँची थी विकेट कीपर के ठीक बगल में और जब तक इस गेंद को दोस्तों वहाँ फिल्डर फील्ड करके थ्रो कर पाता तब तक इन दोने इस बल्ले बाज उने एक बाज फिर दोड़ कर तेज गती बाज त्यार नजर आ रहे हैं यह इस उवर की आंखरी की दो गेंदे रहे गई है बाकी रवी बिश्नोई चौथी गेंद लेके जोड़दार अपील लेकिन नौट आउट का फैसला दिया जाएगा क्योंकि गेंद जो है दोस्तों टपक खाने के बाद 30 गती से अंदर की तरफ आई डाउन दर लेक जा रही थी यह गेंद और अंपायर ने दोस्तों जो है यह नौट आउट का फैसला कराण दिया क्योंकि फिलाल गेंद डाउन दर लेक जा रही थी इसी वजह से स्कोर आपका होचला है बढ़के आप देखेंगे तो 75 रंस और 75 रंस और 75 रंस के उपर आप देख सकते हैं इसमें एक मात्रों विकेट गई हुई है पिशनोई की यह पांचवी गेंद आगयी है लेक्स नम की लाइन पे फ्लाइटे डिलिवरी आन साइड में गेंद को मोड़ा गया गी लेक च्वए लिक बाउंडरी का फिलडा धील करके थरोकर पाता अब तbbe कि उनों भालबागाजन बिचेश से बड़े आराम से बहुत ही प्यार से इन दोनों से बाज उन्हें एक रन और पूरा कर लिया है तो जो स्कोर है वो आप देख सकते हैं दोस्तों हो चुका है पच्छतर रन्स और पच्छतर रनों की उपर आप देखेंगे तो इस समय अभी भी एक मातर विकेट नौ ओवरो के खेल की समाफती के बाद आखरी गेंद रवे बिश समान के बाद और उस्ट्रेलिया नौ ओवरो का खेल भी दोस्तों इस माच के अंदर हो चुका है समाफ जाँ पिछले पांच ओवरों के बीच इस मैच के इंदर समाफत हो चुका है तो बिशनोई के इस समाफती के बाद नया ओवर शुरू करने के लिए नए गेन बाज जो को पिछले 5 ओवरो के इंद गवाया है Australia की टीम ने और ये एक बड़ी ही परिशानी का विश है दोस्तों खास तोर से भारत ही है टीम के लिए भारत को दोस्तों जल्द से जल्द जो है वो विकेट्स निकालने ही होंगे नए ओवर की शिर्वात दाय हाथ के मुकेश कुमार आ इंड़ा फील्ड कर पाता थ्रो कर पाता है इन दोने बल्ले बाजों ने एकरन भागकर पूरा कर लिया चृतर पर एक उस्ट्रीलिया नो ओवर्स और एक गेंड के बाद ऑस्ट्रीलिया टीम का सकोर है इस समय इस मुकाबले में तो दोस्तों आप लोगों को बता दे कि जो के अंदर अब तक की बल्ले बाजी में यह मुकेश कुमार दूसरी गेन लेके चले ओवर दिविकेट से और थोड़ी सी शॉट थी ओस्टम पार इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशेस पूरी तरीके से गेन की लाइन को मिस्स कर गए बल्ले बाज बल्ले का बाहरी किनारा चोड़ती वी गेन सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में अगर गेन बल्ले पे कनेक्ट हो जाती तो गेन इंसाइड आउट एक्स्ट्रा काव बाउंडरी के बाहर चार रनों के ले जा सकती थी लेगिन बल्ले का बाहरी किनारा ये गेन छोड़ती विसीधा विकेट कीपर के दस्तानर में पहुंची और बाकी का कारिया विकेट के पीछे विकेट कीपर ने कर लिया स्कोर 76 पे एक 9 ओवर से 2 गेंदों के बाद अगली गेन लेकर आ रहे हैं ये गेन बाज और बैट इंक्रीस के उपर दोस्तों मौझूद हैं जॉश इंग्लिश इंग्लिश ने अब तक 23 रंस 23 गेंदों का सामना करने के बाद स्मित ने बनाए हैं और ये अगली गेन मुकेश कुमार के तराफ से शॉट आफ रेंड डिल लिए रन लेने का दोस्तों इस गेन के पर कोई मौका नहीं मिलेगा एक और डॉट बॉल हो गया है च्यत्ता रंस एक विकेट के बाद 9 ओवर सथ 3 गेंदों के खेल के समाफ्ती पर आस्ट्रेलिया के टीम का स्कोर है तो पहला T20 मुकाबला भारत और आस्ट्रेलिया के बल्ले के मूँ को केवल खोला भर था बल्लेबाज ने और जिस तरीके से दोस्तों गोली भागती है कुछ उसी अंदाज में ये गेंद भागिया है पॉइंट बाउंडरे के तरह स्टीर करके बल्लेबाज ने चौका बटोर लिया जितनी हम तारीफ करेंगे से शॉट की उ पूरे के पूरे चार रंस के लिए इंगलिश लगता है कि दोस्तों विश्व कब मैं जो प्रदर्शन नहीं कर पाये थे उसकी खुंदक इदर निकाल रहे हैं शॉट बॉल किया फिल्डर पीछे मौजूद लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ग्याप में खेला ह वहाँ और केवल और केवल दो रनों के उपर रोक दिया है इस गेन के उपा शॉट अफ लेंड डिलिवरी के उपा पुल करने की कोशिस कर रहे थे और गेन जो थी दोस्तों वह सीधा डीप मिर्विकट बाउंडरी के तरफ पहुंची थी और जब तक इस गेन को डीप स्को के उपर बल्ले बाज एक बाज फिर तैयार नदर आ रहे है तब तक आप लोग कर दीजिए लाइक कर दीजिए इस वीडियो को अगर आप लोग ने सब्सक्राइब नहीं किया है लाइकन ही और नोटिफिकेशन के बटन को दोस्तों आप लोगों को दबाना ही होगा चलिए आज के इस मैच में Stephen Smith को opening करने का मौका दिया गया और Stephen Smith ने दोस्तों इस opening करने के मौके को दोनों हाथों से grab किया है 24 गेंदों के वपद 24 रनों की पारी दोस्तों आपको इस खिलाडी ने खेली है और इनके साथ इस मुकाबले के अंदर opening करने के लिए उतरे सलामी बले बाद दोस्तो मैथ्यू शॉट ने 13 रन बनाए 11 गेंदों का सामना करने के बाद फिर अपनी विकेट मैथ्यू शॉट गवा के चलते बने थे नमबर तीन की पोजिशन पे उतरे थे जॉश इंग्लिश और इंग्लिश ने दोस्तों जहें इस माँच के अंदर 24 गेंदों के उपर 43 रनों की एक थेज तरारपारी जो है इस मुकाबले में अब तक खेल ली है और वो भी इस समय नाबाद खेल रहे हैं इस मुकाबले में बहुत जबरदस बल्ले बाजी दोस्तों इनकी तरफ से भी देखने को मिली है इस मैच में भारती टीम की तरफ से गेन बाजी में अगर हम बात कर लेते हैं तो अर्शिदीप सिंग ने अपने 2 ओवर में 7 रंदे के कोई विकेट नहीं निकाला है प्रसिद कृष्णा ने 2 ओवर में 32 रंदे के कोई विकेट नहीं निकाला है अक्षा पटेल ने 2 ओवर में 13 रंदे के कोई विकेट नहीं निकाला है बिश्णोई ने दो ओवर में 15 रंदे के एक विकेट निकाला है मुकेश कुमार ने दो ओवर में 14 रंदे के कोई विकेट नहीं निकाला है और पावर प्ले में कुल मिलाके 240 रंज जो हैं आज आस्ट्रेलिया के टीम ने बनाए हैं तो फॉल आफ विकेट की अगर हम बात कर लेते हैं तो एक मातर विकेट गिरी है और वो दोस्तों 31 रंस के उपर वो एक मातर विकेट गिरी थी अब अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों आने वाले बले बाजों के बारे में बहुत जबर्दस खिलाडी है और उनके साथ अगर हम देखते हैं तो इस मुकाबले के अंदर ओपनिंग तो नहीं नहीं नमबर पांच की पॉजिशन पे मारकस स्टोइनस आने वाले हैं नमबर पांच के बाद नमबर चे की पॉजिशन पे आरन हार्डी आएंगे नमबर साथ की पॉजिशन पे दोस्तो आस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से आरन हार्डी आने वाले हैं फिर आप लोगों को बल्लेबाजी के अंदर हम देखेंगे तो आरन हार्डी के बाद नेथन ए लिस आएंगे फिर नमबर नौ की पॉजिशन पर शॉन अबट आने वाले हैं तो ये दोस्तो ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से कुछ आने वाले बल्लेबाजों के नाम है और देखना काफी दिल्चस्प हो जाएगा इस मैच में किस तरीखे का दोस्तो ऑस्ट्रेलिया के जो बल्लेबाज हैं वो आने वाले ओवरो के अंदर किस तरीखे का जो हैं ऑस्ट्रेलिया का बल्लेबाज प्रदर्शन करने में कामयाव उपाते हैं तो ड्रिंक्स ब्रेक के बाद इस मुकाबले के अंदर दोस्तो खेल कुछ है दोबारा से शुरू किया जा रहा है और देखत लोकेवल आठ फ्रंस मुकेश कुमार ने पिछले ओवर के अंदर दिया था बहुत अच्छी गेंदबाजी मुकेश कुमार से हमें देखने को मिली थी पिछले ओवर के अंदर लेकिन आईए इस नए ओवर की शिरुबात के अपर दोस्तों ज़रा देख लेते हैं कि किस तरीक आ रहे हैं यहां पर जॉस्ट इंग्लिश और उनके साथ स्टीविन स्मित गेंदबाजी में बाइहाथ के अक्षर पटेल जो कि अपना तीसरा ओवर दोस्तों यहां गेंदबाजी करने के लिए आते वे नज़रा रहे हैं बहुत एच्छे गेंदबाज अक्षर पटेल भा बहार क्यों किया गया था फिर अगली गेंद फ्लाइटे डिलिवरी पैरो के उपर अराम से इस गेंद को ओन साइड में इन्होंने मोड़ दिया है गेंद जाती बीप स्ट्राइक बांडरी कि तरफ एक रन लेने की कोशिस जबतेक इस गेंद को स्कुईल ने चाहूआ का तीवी और लीजिये क्या शॉट लगाया बल्ले बाज ने इस गेन के उपर बिल्कुल स्ट्रेट ड्राइव तीर की तरह दोस्तों निशाना लेके मारा है बल्ले बाज ने और गेन जो है वो बल्ले के बीच ओ बीच तकरा तीवी सीधा ट्रेट डाउन दे ग्राउंड निकल ही है पूरे के पूरे चार रंस के लिए प्लाइटे डिलिवरी थी कदमों का इस्तमाल किया गेन के पिच तक पहुंचे बल्ले बाज और बिल्कुल गेन बास के सर के उपर से उठा का लॉफ्टेट शॉट लगा दिया लॉंग ऑफ बाउंडरी के बाहर लेकिन अगली गेन के साथ पूरा कर लिया 30 गती की गेन थी और इस गेन के उपर बड़े अराम से दोस्तों पूल करके दो रंबर्टो रेस बीच अगली गेन राउंड द विकेट से लेके चल रहे हैं और यह शॉट बॉल थी इंगलिश के लिए और इंगलिश ने बड़े अराम से इस गेन को कवर के दिश्चा में ड्राइफ किया और बाकी का कार है दोस्तों वहां कवर के फिल्डर जो मौजूद है उन्होंने इस गेन को फिल्ड करके कर लिया है तो स्कोर आपका होता हुआ एक यानबे रन एक विकेट के नुकसान के बाद अगली गेन बाय हाँच से फ्लाइटर डिलिवरी थी ड्राइफ करने की कोशिस इंसाइड एज बले का और गेन जाती भी सीधा फाइनल एक बाउंडरी के तरह बहुत तीज गती से एक रन लेने की कोशिस और एक रन बड़ जाती भी लॉंग और बाउंडरी की तरफ और इन दोने बले बाजुने एक रन जो है दोस्तों वो भग कर पूरा कर लिया है और इस एक रन के साथ ये ओवर भी इसी बीट समाफ्त हो चुका है तो स्कोर होता वाई से में गारा के बाद बानबे और बानबे रनों के उपर दोस्तों कुल मिला कि आप देख सकते हैं एक मातर विकेट जो है वो गया है इस मैच में तो आप लोग भी दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक कर दीजे अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नही जाता वा नए उबर की शुरुवाद नए गेन बाज करने के लिए नज़रा रहे हैं है तयार और अब जो हैं दोस्तों गेन बाजी में शुरुवाद कर रहे हैं नए उबर की शुरुवाद के पर रवी बिश्नोई एक और बहतरीन स्पिन गेन बाज हैं रवी बिश्नोई औ और बिश्णोई के नए उबर की शुरुवात की होने जा रही है दोस्तों यहाँ पर पहली गेन दाय हाथ से रवी बिश्णोई की फ्लाइट डिलिवरी ओफ स्टम पर बाक्फुट पर गाये बहुत सांदार अंदाज में इस गेन को कट कर दिया इन्होंने गेन पॉइंट ब बलेबाज उने रोटेट कर लिया है अगली गेन लेके चले बाट इंक्रीस के उपर बलेबाज त्यार एक बाफिर रवी बिश्णोई और बिश्णोई की यह अगली गेन दाय हाथ से फ्लाइट डिलिवरी तेज गती की गेन पैरो के उपर आखरी समय के उपर पीछे की तर लिया है इस एक रन के साथ स्ट्राइक यहां पर रोटेट होता हुआ स्कोर हो चलाया बढ़के आप देख सकते हैं यहां पर चौरानवे रन्स और चौरानवे रनों के उपर आप देखेंगे तो कुल मिलाके एक मात रूविकेट गई है लेकिन यहां इंग्लिश ने स्लॉ अगेन बास के सर के उपर से लॉफ्टेट शॉट लगाया था गेन बास के सर के उपर और गेन जैसे ही बले पर कनेक्ट हुई दूसरे ही पल में दोस्तों लग जिया कि गेन सीधा बाउंडरी के बाहरी जाकर गिरने वाली है अगेन सीधा लॉंग ओन बाउंडरी के बाहर निकल गई है पूरे के पूरे आदे दर्जन रनों के लिए और स्कोर हो चलाया बढ़के इसे में सौरंस एक विकेट के नुकसान के बाद 11 ओवर सो तीन गेंदों का खेल समाप इस भी चगली गेंद एक और सांदार स्ट्रोक एक और चौका फ्लाइटे डिलिवरी थी ओस्ट पर कदमों का इस्तमाल इंसाइड आउट शॉट लगाया बल्ले बाज ने बल्ले के बीच ओ बीच लेके और गेंद देखते ही देखते एक्स्ट्रा कवा बाउंडरी के ऊपर से उड़ती भी निकल गई चार रनों के लिए क्या बल्ले बाजी कर रहे हैं आज जौश इंग अगली गेंद लेके चल रहे हैं दाया हाँ से बिश्णोई यह फ्लाइट डिलिवरी तेज गती की शॉट अफ लेंड डिलिवरी थी ओफ स्टम पर अलका सा पीछे की तरफ गए बल्ले बाज और पीछे की तरफ जाके इस गेंड को कट करने की कोशिस कर रहे थे और गेंड पहुंची बैक्वर्ड पॉइंट की दिश्चामे के रन लेने का कोई मौका नहीं इस गेंड के उपर मिला तो स्कोर जो है वो बढ़कर होता है आप देख सकते हैं दोस्तों इसे में 104 एक विकेट के बाद 12 ओवर की आँखरी गेंड बिश्णोई की यह आँखरी गेंड आ बिश्णोई के तीसरे ओवर की आँखरी गेंड के उपर अपने फ्रंट फूट को सामने की तरफ निकाल के बल्ले बाद बिल्कुल सीधा गेंड को हवा में खड़ा कर दिया था और गेंड जैसे ही बल्ले पर टकराई वैसे ही दोस्तों लगा कि गेंड 6 रनों के लिए ही जाने वाली है और पूरे के पूरे 6 रन्स बल्ले बाद को प्राप्ट भी हो गए 12 ओवरों के बाद 110 रन्स एक विकेट के नुकसान के बाद 12 ओवरों का खेली स्मैच के अंदर दोस्तों हो चुका है समाफ जहांपर मैं आप लोगों को बता दूँ कि अक्षर पटेल जो है वहां अर्शदीब सिंग से और गेन दोस्तों दो टप पाखाने के बाद सीमा रिखा के बाहर 4 रनों के लिए और इस बार बल्ले बाद ही करने के लिए बल्ले बाद पूरी तरीके से त्यार थे और स्टीविन स्मिथ ने नीचे की तरह बैड का बहुत आराम से स्वेल एक बाउंडरे के उपर स्वीप मारा था और गैन सीधा स्क्वेल एक बाउंडरे के फिल्डर के हाथियों में गए थी अगली गैन कदमों का इस्तमाल इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस कर रहे थे बल्ले का इंसाइड एज लेती वी गैन स्क्वेल ले की तरह पहुंची एक रन इन दोनों बल्ले बाजो का इस ओवर की दूसरी गैन के उपर मिल जाएगा और आपका 115 रन एक विकेट के नुक्सान के बाद हो चुका है 12 ओवर 102 गैन दों के खेल की समाफ़ती के बाद तब तक आप लोग भी सब्सक्राइब कीजे दोस्तों चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक कीजे अगर आपने अब तक सब्सक्राइब करने के बाद लाइक नहीं किया इस वीडियो को तो और नोटिफिकेशन के बटन को जरूर दबाएं या अक्षा पटेल की गैन कवर बाउंडरी के तरफ के लाएं इंग्लेश ने एक रम भ इस सिंगल के साथ शॉट गैन थी तेज गती की पैरों पर फ्लिक करने की कोशिस ओन साइड में गैन जाती भी स्क्वेल लिग बाउंडरी की तरफ जर तक इस गैन को स्क्वेल लिग बाउंडरी का फिल्ड़ फील कर पाता थ्रू कर पाता एक रन इन दोनों बल्ले बाजु और अस्ट пátil ऑस्टम के बाहर बल बाज स्टीवन स्मिट गैन को देखती ही रह गए और इसे मैं Ampire की तरफ देख रहे हैं कि Ampire कहीं से wide gain का इशारा कर दें लेकिन Ampire ने दोस्तों wide gain का इशारा करने से साथ तोर से इंकार कर दिया और यह चोथे उबर की आखरी gain यह स्लॉक स्वीप बारने की कोशिस किनारा हवा में गेन लेकिन कोई फायदा नहीं क्योंकि वो उस तरफ फिल्टर नहीं पहुंच पाएगा गेन जाती ही थर्ड में बाउंडरी की तरफ जब तेक इस गेन को प्रसिद कृष्णा शॉर्ट थर्ड में से दोड़के फाइल एक बाउंडरी की तरफ जा पाते है तरफ तक इन दोनों बल्ले बाजों ने भाग कर एक रन नहीं दो रन्स पूरे कर लिये हैं तेरा के बाद एक सो बीस एक विकेट के नुकसान के बाद ऑस्ट्रेलिया तो तेरा उवरो का खेल समाफ्थ हो चुका है और अक्षर पटेल ने दोस्तो अपने चौथा उवर जो है वो समाफ्थ कर दिया है तो अक्षर पटेल ने इस मैच के अंदर कुल मिला के आप लोगों को बता दू कि 32 रन्स जो है वो दे दिये हैं और 32 रन्स दे के अब तक कोई विकेट आप लोगों को अक्षर पटेल ने जो है वह हासिल नहीं करी है बहुत यची गेन बाजी अक्षर पटेल की तरफ से इस मैच के अंदर हमें अभी तक देखने को मिली है आई देख लेते हैं कि कितनी देर तक दोस्तों आप लोगों को इन दोनों ही बल्लेबाजों की तरफ से बल्लेबाजी जो है सही हो पाती है अगली गेन लेके चल रहे हैं गेन बाज और बैटिंग क्रीस के उपर हम देख लेते हैं दोस्तों तो बल्लेबाजी में जो त्यार नजर आ रहे हैं वो आ रहे हैं आप लोगो को जॉश INGLISH यसे में 6,6 रंज बना काखेलते हुए केवल और केवल 34 गेंदों का सामना करने के बाद आप लोगो को स्थीविन समिथ 49 रंज बना का खेलते वे 33 गेंदों का सामना करने के बाद तो अक्षा पटेल ने फुल मिलाकिया अब तक अपने 4 ओवरों में अपने 4 ओवर का जो स्पेल था वो अब समाफ्त कर दिया है और 4 ओवर के स्पेल में दोस्तो 32 रंस केवल ओकेवल इस माच में दिये हैं आखरी के 7 ओवरों का रोमांच दोस्तों जा रहा है और अगले साथ ओवर किस तरीके के रहने वाले हैं चलिए देखते हैं क्योंकि यहाँ नए ओवर की शुरवात पे तेज गेंद बाज प्रसिद कृष्णा पहली गेंद प्रसिद कृष्णा की हवा में फिल्डर उस तरफ मौझूद जरूर है लेकिन वो केवल दर स्विंग होती भी और अंदर की तरफ आई हलका सा शुफल करके ओस्टम पर आ गए बल्ले बाज और इस गेंद को स्क्वेल एक बाउंडरी के उपर से फ्लिक कर दिया और गेंद देखते ही देखते दोस्तों वहाँ डीप स्क्वेल एक बाउंडरी के बाहर निकल गई है आ पढूल सकता है जिस तरीके से इस मैच के अंदर बले बाजी हो रही है ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया आई बले बाजो की तरफ से बहुत जबर दस्त बहुत ही बchy airedरी कर लेंद के घिमी घती की ऑन साइड में वुड़ा है एक रन भागते वे तेरा ओवर सो दो गेंदों की समाफ्ती के बाद already इस मैच में प्रसित कृष्णा आपना ये तीसरा ओवर डालने जा रहे हैं और मैं आप लोगों को बता दूए इस इंग्लिश बेस्ट स्कोर इन टी ट्वेंटी बैटिंग अट नमबर त्री नमबर तीन पर बल्ले बादी करते वे जोश इंग्लिश का दोस्तों ये सरवाधिक स्कोर जो है वो आज इस मैच के अंदब बन चुका है तो ये एक बड़ी उपलब्धी इस खिलाड़ी के लिए खास तोर से ये अगली गेंड अब दोबारा से लेकर चलने के लिए त्यार नजर आ रहे हैं जो कि प्रसिद कृष्णा ये रिवर्स वीप मारने की कोशिस धीमी गती की और कर थी बल्ले पे गेंड लगी गेंड जाती भी सीधा विकेट कीपर की तरफ और विकेट कीपर ने अपनी बाइं तरफ जाके बहुत आसानी के साथ इस गेंड को फील्ड कर लिया है और 108 हाइस रणों के उपर अभी भी ऑस्ट्रेलिया का एक मातर विकेट 13 ओवर्स और एक गेंड की समाफ़ती के बाद ऑस्ट्रेलिया अगली गेंड लेकर आ रहे हैं प्रसिद कृष्णा आखरी की दो और गेंडे लेकर चलेंगे ये पांचवी गेंड नहीं चौथी गेंड इसमें दोस्तों कर रहे हैं गेंड बाजी आईए ज़रा देखते हैं प्रसित कृष्णा किस तरीके की गेंबाजी इस मुकाबले में करने में कामयाब रहेंगे ये चोथी गेंथी धीमी गती की ओस्टम पर 128 किलोमेटर प्रती गंटे की स्पीड से डाली गेंग को बल्लेबाज ने बहुत आराम से ऑन साइड की तरफ खेला है और जब तक इस गेंग को स्वेले का फिल्डा वहाँ फिल्ड करता थ्रो करता आराम से इन दोनों दोस्तों ऊंतालीस बना के 33 गेंड हैं बल्लेबाजी में आए जाराँ देखते हैं किस तरीखot के किया ने किए प्रदर्शन करने में काम्याब रहते हैं इस बीच यह अगली आग्ली गेंड करने के लिए गैंड का ओ charger स्वे बदाब दाय हाथ से ओवर्ड विकेट से कृष्णा की ये धीमी गती की गेंद उठा का मारने की कोशिस लेकिन बल्ले और गेंद के बीच वहाँ संपर्क जैसा बल्ले बाज चाते ते वैसा हुआ नहीं गेंजाती हुए वहाँ सीधा डीप मिड्विकेट बाउंडरी की तरफ और ये एक मातर रन जाए इन दोने ये बल्ले बाजों को दोस्तों मिलेगा और इन दोने बल्ले बाजों ने भागकर ये एक रन बहुत आराम से पूरा कर लिया है एक रन के साथ 130 एक विकेट के नुकसान के बाद 14 ओवरो का खेल भी समाफ हो चला है अगली गेंद और ये आखरी गेंद आने जा रही है आई जारा देखते हैं दोस्तों इस आखरी गेंद के उपर बल्ले बाज कहां खेलते हैं इस शॉट को 14 ओवर की ये शॉट आफ लेंड डिलिवरी अपरकट मारने का प्रियत्न किया बल्ले बाज स्टीविन स्मित ने पूरी तरीके से बल्ले के किनारे को गेंद छोड़ती भी सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में चक्मा खा गए बल्ले बाज और बाकी का कार है जो था दोस्तों वो विकेट कीपर ने कर लिया ओवर का समापन 14 के बाद 130 ऑस्ट्रेलिया एक विकेट के नुकसान के बाद क्रिशना ने समाफ्ट कर दिया है अपना तीसरा ओवर तीसरे ओवर के अंदखुल मिला के नोंने आप लोगों को केवल 10 रंस दिये और अस्ट्रेलिया 14 के बाद 130 पर 1 छे ओवर का खेल रहे गया बाकी अने की 36 और गेंदों का खेल तो अगली 36 गेंदों पर स्टीवन स्मित कितने रंस और बनाएंगे बहुत धीमी बल्लेबाजी स्टीवन स्मित की तरफ से बिशनोई आ गये हैं यहां आपने आखरी ओवर के साथ रवी बिशनोई की यह पहल गेंद आती भी इस ने ओवर की शुरुवात के उपर दाया हाँ से बिशनोई चले पहली गेंद के उपर स्टीवन स्मित ने केवल और केवल सिंगल निकाल अच्छी गेंदी 30 गती की ओफस्टम पार उठा का भारा नीचे की तरफ बैट के बल्लेबाज ने लॉंग ऑफ ब परशकों में एक और चट्के के लिए 100 रनों की भागेदारी इन दोनों बल्लेबाजों के बीच पूरी हो गई है इस चट्के के साथ ही यह बिशनोई की दूसरी गेंद थी 30 शॉर्ट थी लिक्स्टम पार पीछे की तरफ गए पुल किया स्क्वेल और मिर्विट बाउंड बाउंडरी के बाहर गिरी है या बाउंडरी के ठीक पहले गिरी है अमपायर्स की तरफ से यह देखा जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि जो रोप्स होते हैं जो एडवर्टाइजिंग बोर्ड्स होते हैं गेंज जाकर उस पे टपक आई है तो यह पूरे 6 रंस मिलेंगे ब माच के अंदर खेल कर दिखाया है अगली गेंद आ रहे हैं लेकर और रवी बिश्नोई आज बहुत महेंगे साबित हो रहे हैं बिश्नोई अगली गेंद बिश्नोई की सामने आपको इंग्लिश मौजूद केवल इस गेंद के उपर सिंगल मिल पाएगा गेंद अच्छी इस शॉट अच्छा था इस बार इस गेंद के उपर बिश्नोई ने फिलाल थोड़ी सी 30 रखी गेंद को स्लॉक स्वीप किया बिश्नोई ने गेंद गई सीधा स्क्वेल एक बाउंडरी की तरफ और जब तक इस गेंद को वहाँ डीप स्क्वेल एक बाउंडरी का फिल्ड के बाद केवल और केवल बना है खेल इस माच के अंदर इस बीच ये अगली गेंद लेकर करने के लिए गेंद बाज तयार नजर आते वे ओवर दे विकेट से विश्णोई की ए फ्लाइट डिलिवरी इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में से मार दिया एक और चक्का इंगलिश अठासी पे साथ वे चक्के के साथ बिश्णोई की एक और तीज गेंद 91 किलोमिटर प्रती घंटे की स्पीड से मिडल और आफ स्टम की लाइन पे लिक स्टम की तरह फट है जॉश इंगलिश और इस गेंद को एक स्ट्रा अब बाउंडरी के बाहर छे रनों के लिए इस ओवर का दूसरा चक्का बिश्णोई की 50 दोस्तों गेंद बाजी में पूरी होने ही वाली या 48 पे पहुंच चुके हैं आखरी गेंद अपने स्पेल की एक बार फेर ये गेंद हवा में मिर्वगट बाउंडरी के ऊपर कुल मिला के चववन रन्स दिये हैं और केवल एक सफलता जोश इंग्लिश के नाम तो नहीं रवी बिश्णोई के नाम तो 15 ओवरों में ऑस्ट्रेडिया 151 एक विकेट के नुकसान के बाद 15 ओवरों का खेल समाफ तो चुका है लेकिन क्या बल्ले बाजी किये दोस्तों इ तीन छक्के एक इंसाइड आउट शॉट एक स्लॉक स्वीप और एक पुल शॉट तो तीन छक्के पिछले ओवर के अंदर कुल मिला के फिलाल बटोरे हैं बल्ले बाज ने और जो स्कोर है अब 151 रन बन चुका है 151 रनों के उपर एक मात्रो विकेट दोस्तों कुल मिला के इस माच के अंदर जो है वो गई है तो बल्ले बाज के अगर हम बात कर लेते हैं तो बल्ले बाज जॉश इंगलिश अब हेलमेट को चेंज कर रहे हैं हेलमेट चेंज करने का कारण दोस्तों मैं आप लोगों को बता दू कि तेज़ गेंबाज दूसरे छोड़ से कप्तान जो है वो लेकर आ रहे हैं और यही कारण है कि कप्तान जो हैं दोस्तों अब इस दूसरे छोड़ से तेज गेंबाज का इस्तमाल करने जा रहे हैं तब तक आप लोग सब्सक्राइब करें दोस्तों चैनल को और वीडियो को फटा-फट कर दीजेगा लाइक तकि जब भी हम आपके साथ लाइब आएं तब आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएं मुकिश कुमार आ रहे हैं नए गेंबाज और यह मुकिश कुमार की तरफ से पहली गेंद और यह उवद विकट से दोस्तों गेंद बादी करने के लिए कर रहे हैं शुरू और यह लीजिए धीम आफ लेंड डिलिवरी थी इंतिसार कर रहे थे बल्लेबाज बैक्फुट के उपर स्टीविन स्मिट और बहुती तेज गती से इस गेंद को पुलसा कर दिया बल्लेबाज ने और गेंद देखते ही देखते दोस्तों वाँ स्क्वेल एक बाउंडरी के बाहर निकल गई अगली गेंद मुकेश कुमार की तेज गती की गेंद इस बर अब गती से बीट हो गए बल्लेबाज बल्ले का बाहरी की नारा छोड़ती भी ये गेंद सीधा पहुँची है विकेट कीपर के दस्तानों में पंद्रा ओवर दो गेंदो के बाद 155 ऑस्ट्रेलिया एक चार और गेंद मुकेश कुमार के इस बर में रह गई हैं बाकी आप लोग फटाफट से दोस्तों सब्सक्राइब करने ना भूलेगा चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद लाइक करने ना भूलेगा और नोटिफिकेशन के बटम को ज़रूर दबाईएगा क्योंकि लॉंग ऑफ बाउंडरी के तरफ जा रही है यह गेंद एक रन भागेंगे दूसरे का कॉल किया और जब तक इस गेंद को लॉंग ऑफ बाउंडरी का फिल्डा वहां फील्ड करके थ्रो कर पाता इन दोने बल्लेबाज उनने दोस्तों दोड़ कर तेज गती से दो रन्स प लॉकेंगे दोस्तों बड़ा शॉट लगाने से चौती गेंद के उपर एक और सुन्दर शॉट थोड़ी सी शॉट अफ लेंड डिलिवरी ऑफ स्टम के उपर बैक फुट पे गए स्क्वेर कट कर दिया और गेंद सीधा डीप पॉइंड बाउंडरी के बाहर चार रनों के है और यह पूरे के पूरे बल्ले बास को दोस्तों चार रन्स मिल गए पॉइंड बाउंडरी के बाहर इस चौके के साथ स्कोर हो गया बढ़कर इस समय 161 रन्स 161 रनों के उपए एक विकेट 15 ओवर से चार गेंदों के खेल की समाफ़ती के बाद अगली गेंद गेंद गे और शॉर्ट फाइनले के फिल्डर ने इस गेंद को डाइरेक्ट हिट मार दिया है स्टम्स पे और ऐसा लग रहा है कि दोस्तों बल्ले बास थोड़े बहुत परिशानी में हो सकते हैं यहां रन आउट करने की कोशिस भार दिया है फिल्डरों के द्वारा और मैं आप को बता दू कि 161 रनों के उपर उस्ट्रेलिया के टीम ने यहां एक और विकेट जो है वो गवा दिया है इस मैच में तो उस्ट्रेलिया ने यहां अपना दूसरा विकेट गवाया और अब नए बल्ले बास जो आ रहे हैं वो स्टीवन स्मित के जाने के बाद आते हुए द दोस्तो उतर रहे हैं आप लोगों को दाएं हाथ के मारकस स्टैनिस जो एक और सकती शाली खिलाड़ी आस्ट्रेलिया के मारकस स्टैनिस का आगमन होतावा क्रीज के उपा बहुत जबरदस्ट खिलाड़ी है दोस्तों आप लोगों को मार्कस स्टॉइनस और देखते हैं मार्कस स्टॉइनस इस मैच में किस तरीके का करते हैं प्रदर्शन स्टॉइनस के नाम 54 मुकाबले 846 रंस और 147 का स्ट्राइक रेट है 78 की दोस्तों हम देखेंगे तो हाइस्ट स्कोर है मारकस स्टॉइनस is in early at number 4 number 4 की position पर आज मारकस स्टॉइनस को शामिल कर लिया गया है उस्ट्रिलिया के टीम के तरफ से ये दोस्तो पारीकाज सोल वेवर का आखरी बॉलाने जा रहा है ये मुकेश कुमार लेके चलेंगे दायहाथ के जोश इंग्लिश के लिए इस तोवर की आखरी गें और आएए ज़रा देखते हैं दोस्ते इस आखरी गें के उपर कहां केलते हैं शाट को ये फुलर लेंड डिलेवरी इंग्लिश के लिए इंसाइड आउट शाट मारने की कोशे जोरदार अपील बल्ले का बाहरी किनारा छोड़कर गें विकेट कीपर के दस्तानों में और यहाँ पर दोस्तो बॉलिंग रिवियू ले लिया गया है इस बार जी हाँ तो मैं आप लोगों को बता दू कि इस बार रिवियू लेने का फैसला किया है सूरी कुमार यादो ने सूरी कुमार यादो को लगता है कि गें बल्ले का बाहरी किनारा लेने के बाद सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची है लेकिन क्या ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है आई ज़रा देख लेते हैं दोस्तों अगर गेन बल्ले का बाहरी किनारा लेकर पहुंची है विकेट कीपर के दस्तानों में तो फिर यहां पे इनका काम जो है दोस्तों हो चुका है तमाम लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ है तो यह बच जाएंगे आई जरह देखते हैं दोस्तों कि गेंद बल्ले का आउटसाइड एज लेने के बाद गई है या गेंद बल्ले का आउटसाइड एज छोड़ती भी गई है विकेट कीपर के दस्तानों में वो बहुती नजदी की मामला के पाना बहुत मुश्किल है कि गेंद बल्ले का बाहरी किनारा ही लेकर गई है या फिर दोस्तों गेंद जब बल्ले का बाहरी किनारा लेकर गई है विकेट कीपर के दस्तानों में वो जी हाँ आवाज आ रही है दोस्तों और ऐसा लग रहा है कि बल्ले का बाहरी किनारा साइद नहीं लगा है याप देख सकते हैं सनीको मीटर में जब गेंद बल्ले को क्रॉस कर गई है उसके बाद जो है वो यह आवाज आ रही है इसका मतलब यही है कि जब जमीन पर दोस्तों बल्ला तब जाके जो यह आवाज आई है तो यह गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेकर नहीं गई है यह चीज स्पष्ट रूप से बता दी गई है खिलाडियों को और यह सोल वर ओवर को समाफ्त कर दिया गया है सोला के बाद 161 ऑस्ट्रिलिया दो विक्टों के नुक्सान के इस मुकाबले में गेंद बाजी में दोस्तों जो नए गेंद बाज आ रहे हैं तो आप लोगों को बजाते चलें कि मार्कस स्टॉइनस के सामने अर्शदीप सिंग आते वे औस्ट्रिलिया टीम के मार्कस स्टॉइनस जो कि विश्चोकब की विजेताई टीम में भी चलने के लिए त्यार अर्श की शॉट अफ लेंड डिलिवरी ऑफ स्टॉम पर थी हलका सा लेक्स्टॉम की तरफ जाके सामने की तरफ इनने ड्राइव कर दिया और गेंज जो है दोस्तों सीधा पहुंची एक कवर की दिश्चा में जब तक इस गेंद को कवर का फिल्ड़ करता अपनी बाई तरफ जाके इस गेंद पर इन दो नहीं बल्लेबाज उने दोड़ कर दोस्तों ये एक रन पूरा कर लिया है तो इस एक रन के साथ स्कोर हो गया बढ़कर आप देख सकते हैं एक सो बासाट रन्स और एक सो बासाट रनों की उपर आप देखेंगे तो कु हाँ से अगली गेंद लेकर करने के लिए तयार नजर आ रहे हैं और बैट इंक्रीस के उपर अरशदीब सिंग की गेंद बाजी पे बल्लेबाज तयार नजर आ रहे हैं ये हैं स्ट्राइक के उपर जॉश इंगलिश आए देखते हैं दोस्तों जॉश इंगलिश कहां खेल क्या शॉर्ट था दोस्तो बहुत जबर्दस्ट शॉर्ट और रिवर्स कूप मारके यहां पर इस गेन के पर बल्ले बाल ने जो हैं वो चार रंस बटोर लिये हैं बहुत जबर्दस टाइमिंग और गेन देखते ही देखते सीधा वहाँ पर निकल गई पॉइंट बाउंडरी यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तो 46 गेंडों का सामना किया है जोश इंगलिश ने बहुत जबर्दस बल्ले बाजी आज जोश इंगलिश के नाम हम कह सकते हैं दोस्तो करके दिखाई है इंगलिश ने अगली गेन पॉइंट बाउंडरी की तरफ और जब तक इस गेन को पॉइंट का फिल्डा फील करता एक रन लेने की कोशिस कर रहते हैं बल्ले बाज लेकिन लेने में कामयाब नहीं हो पाएंगे क्योंकि वहां पर फिल्डा मौजूद थे और सिंगल लेने के लिए बल्ले बाज को दोस्तों बिल्कुल भी मौका जो है वो नहीं दिया है और अब आंकरी की जो दो गेंदे रह गई नहीं दोस्तों रह गई गई है बाकी यह अगली गेन लेके चले बायहाथ से अर्षिदीप सिंग्ग की बहुत ज़्यादा यह वाइड गेन अंपायर ने भी दोस्तों अपने दोनों ही हाथों को उठाया और यह वाइड गेन का इश के बटन को दबाना ना भूलेगा तोला ओवर और तीन गेंदों के बाद एक सो सरसाट रंस एक सो सरसाट रंसों के उपर इससे में दो विक्टे गई हूँ है केवल और केवल अगली गेंद अर्शिदीप सिंग की और यह जौश इंगलिश ने अपनी एक और टी-20 सेंचुरी पूरी कर लिये यहां पर अ अर्शिदीप सिंग की यह जौथी गें थी जौश इंगलिश के लिए इंतिजार कर रहे थे दोस्थे सिदह इस गेंद के बाहर बले का बाहरी किनार लगा और गें सीधा डीप थर्ड में बाउंडरी के बाहर बल्ले का इंसाइड नहीं आउटसाइड एज लगने के बाद चला गया है चार रनों के लिए और इंग्लिश ने दोस्तो एक दिवबस से क्रिकेट में T20 क्रिकेट में यहाँ पर अपनी एक और सेंचुरी पूरी कर दी है क्या पारी है दोस्तों इंग्लिश के नाम 47 गेंदे 100 रंस इंग्लिश मैगनिफिसेंट इनिंग्स फर दी ओजी इस एड नमबर त्री पंचेज इन दी एयर मेडन इंटरनाशनल सेंचुरी और थर्ड इन T20 क्रिकेट फर जॉश इंग्लिश तो दोस्तों मेडर मेडन इंटरनाशनल सेंचुरी मारी है जॉश इंग्लिश ना और तीसरा T20 क्रिकेट के अंदर इस खिलाडी ने सेंचुरी ठोका है आज या बल्ले बाजी करी है दोस्थों बहुत बहत बहतरीन, बहुत कमाल की क्रिकेट आज इंङलिश ने खिल कर दिखाई है अगली गेंद और अर्षदीप सिंग की गेंदों के उपा बिल्कुल नहीं थम रहे हैं, एक और बहतरीन गेंद थी, लेकिन बल्ले बास का जो short था वो और बहतरीन था short of land delivery, bouncer gain थी, pull करने की कोशिस कर रहे थे बल्ले का top edge लगा, और बल्ले के top edge पे लगने के बाद gain सीधा fine leg boundary के बाहर, एक और चौके के लिए इस चौके के साथ 175 run दो, विक्टोर के नुकसान के बाद 16 over और 5 gain दों के समाफ़ती के बाद, क्या short लगाया इस gain के उपा, जैसे ही देखा कि दोस्तो बाउंसर है short gain है, पीछे की तरफ गए, pull कर दिया और gain सीधा fine leg boundary के बाहर, एक और 4 runs के लिए जहां इस over की, आखरी gain दोस्तों लेके चल रहे हैं बाएंहाथ के अर्शदीप सिंग इस over में कुल मिला के 18 runs आ चुके है अगली gain लेके चले, अर्शदीप सिंग, बाएंहाथ से दोड़ना शिरू करते वे इस over की आखरी gain को लेके आने के लिए, over the ticket से fullerland delivery, steer किया, point boundary के उपर से इस बार, एक और चौका यॉर्कर डालने की कोशिस थी, off stem पर, अपने front foot को सामनी की तरफ निकालके, point boundary के उपर से steer भर कर दिया again देखते ही, देखते सीधा deep point boundary के बाहर निकल गई पूरे के पूरे चार रनों के लिए, और score हो गया बढ़के 211, 189 और 2 विक्टो के नुकसान के बाद 17 over का खेल समाफ्थ हो चुका है, जहां पर दोस्तों Australia ने पिछले मैच के अंदर छोड़ा था, वहीं से Australia के टीम ने ये मुकाबले के अंदर भी शुरुवात की है, क्या बल्ले अर्षिदीप सिंग का एक और रह गया है बाकी, गेंदबाजी में आप लोगों को बता दे हैं कि अर्षिदीप सिंग अपने तीन over का spell जो हो समाफ्थ कर चुके है, एक और over दोस्तों इनके spell में रह जाएगा बाकी, देखेंगे कि आखरी over के अंदर किस तरीके की ये गेंदबाजी जो हैं, वो करते वे नदर आएंगे हमें, नए गेंदबाज आपको 23 गेंदबाज प्रसिद कृष्णा के रूप में आ रहे हैं, अपना चौथा over डालने के लिए दायहाथ के प्रसिद कृष्णा की पहली गेंद, सामने बैटिंग क्रीस के उपर मार्कस स्ट्वानस की अगर हम बात कर लेते हैं, तो स्ट्वानस के अवल कोशिश कर रहे हैं एक दो रंस लेने की अगली गेंड लेके चले ये धीमी गती की तेज गती की गेंड आफस्टम के बाहर डीप थर्ड मिन बाउंडरी के तरफ बल्लेबाज ने इस गेंड को स्टियर कर दिया है और एक रं इन दोने बल्लेबाज उने आराम से जो है वो पूरा कर ली है और इसी एक रं के साथ स्ट्राइक इन दोने बल्लेबाज उने इसी बीच दोस्तों वो रोटेट कर ली है स्कोर यहां आप देखेंगे तो हो चुका है बढ़के 180 रं दो विक टोकन उकसान के बाद 17 ओवर्स और एक गेंड की समावती भी हो चली है अगली गेंड प्रसिद कृष्णा की तरफ से आती भी दाय हाँ से उवर द विकट से बैट इंक्रीस के उपर बल्लेबाज तयार नजर आते वे स्ट्राइक के उपर मौजूद जोश इंगलिश इस बार हवा में शॉर्ट पीछे फिल्डर मौजूद नीचे फिल्डर आता हुआ और इसी के साथ ये कैच पकड़ लिया गया है जी हाँ ये धीमी गती की गेंटी पैरो पर फ्लिक करने की कोशिस कर रहे थे डीप स्क्वेल इक बाउन्डरी के उपर एक मातर फिल्डर मौजूद था और डीप स्क्वेल एक बाउन्डरी के फिल्डर ने वहाँ कोई गलती नहीं की एक बहुत ही आसान सा एक बहुत ही इजी कैच डीप स्क्वेल एक बाउन्डरी के उपर पकड़ लिया गया है क्या catch था square leg सीमा रिखा के पास और Australia ने 180 रनों के उपर इस match के अंदर अपनी तीसरी विकेट गवा दी है पैरो पर डाली भी बिल्कुल उपर की तरफ गेन थी flick कर दिया था अपने front foot pack के बल्लिबाज ने अगेन देखते ही देखते वहाँ square leg boundary के हाथों में चली गई और square leg के filter ने एक बहुती आसान सा एक बहुती सरल सा catch पकड़ लिया और Australia 180 पे जगवा तब अपने तीसरा विकेट 17 ओवर और दो गेंदों की समाफ़ती के बाद और Josh English जो कि दोस्तो इंटरनाशनल क्रिकेट में अपनी पहली सेंचुरी जो है वो ठोक कर जा रहे हैं वापस पवेलियन 50 गेंदे खेली 110 रनों की पारी और दोस्तो दूसरी तरफ मारकास सिस्टोइनस ने अब तक कुल मिला के दो गेंदों के उपर दो रन्स बनाए हैं नैबल लिबाज आप लोगों को Josh English का आउट होने के बाद दाए हाथ के Tim David को उतारा जा रहा है जो कि बहुती तगड़े हीटर माने जाते हैं तोस्तो एक वन डे क्रिकेट के अंदर और आज Tim David के पास जो जिमेदारी है तोस्तो अगली यहाँ पर 12 और 4-16 गेंदों के उप पर 30 गती से ऑस्ट्रेलिया के लिए रंज बनाने के लिए भेजा गया है तो नैबल लिबाज टिम डेविड आ गये हैं और टिम डेविड को यहाँ रुकना तो बिल्कुल भी नहीं है यह चीज तो आप मान के चलें कि रुकना नहीं है आओ मारो और जाओ यही है दोस्तों का रहे है यहां से ऑस्ट्रेलिया यह बलेबाजों का चलिए यह इन्होंने पहली ही गें से चौका मार दिया है शौट अफ लेंड डिलेवरी ओफस्टम पर स्क्वेर कर दिया और पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए थोड़ी सी छोटी गें थी ओफस्टम बार और बहुत आसानी के साथ बैक फुट पे चले गए और आसानी के साथ बैक फुट पे जाके इस गेंड को स्क्वेर कट करके चौका बटोर लिया और अस्ट्रेलिया ने 184 रन्स तीन विकेट के नुकसान के बाद अब इस मैच में जो हैं दोस्तों कुल मिला के बना लि के बीच वहां कोई संपर्क नहीं हुआ है और बाकी का कारेज जो था दोस्तों विकेट के पीछे विकेट कीपर ने कर लिया है और बीट हो गए पूरी तरीके से इस गेंड के उपा बल्ले बाद रन लेने का कोई मौका इस गेंड के नहीं देंगे डॉट बाल स्कोर 17 ओव प्यार नदर आ रहे हैं शॉट अफ लेन डिलिवरी पुल कर दिया बहुती सांदार अरंदा से लेकिन वहां फिल्ड़ मौजूद और जब तक इस गेंड को वहां डीप स्कोर लेक बाउंडरी के पास से ठीक फिल्ड़ आगे की तरह आके फील्ड करके थ्रो कर पाता है इन बैटिंग क्रीस के उपर मारकस स्टॉइनस हैं जो कि दो गेंडों के उपर दो बना का खेलते हुए दूसरी तरह आप लोगों को बलेबाजी के अंदर टिम डेविड जो कि तीन गेंडों के उपर पांच रंज बना का खेलते हुए इस मैच में और आखरी गेंड दोस्तों वहाँ स्क्वेल एक बाउंडरी का फिल्डर, कवर का फिल्डर कैट छोड़ता और वापस थ्रो कर पाता तब तक दोनों बल्ले बाजों ने दो रन्स पूरे कर लिए, रवी बिश्णोई से कैट छूट गया है, मिडॉफ के उपा मारने की कोशिस कर रहे थे इस गेंद के अठारा के बाद 187, तीन विक्टो के नुकसान के बाद ऑस्ट्रेलिया बारा गेंदों का खेल रहे गया, बाकि टिम देविड तीन गेंदों के उपर इस मुकाबले के इंदर पांच रनों के उपर बल्ले बाजी कर रहे हैं, दूसरी तरह मारकस स्टॉइनस तीन गेंदों के उपर चार रनों के उपर बल्ले बाजी करते वे नज़र आ रहे हैं, तो डेविड ने तीन गेंदों पे पांच और स्टॉइनस ने तीन गेंदों के उपर चार, दोनों ही बल्ले बाजों ने बराबर की गेंदे खेली हैं, नए गेंदबाज आपको अर्शदीप सिंग आ रहे हैं जो कि तीन ओवर के अंदर अब तक कुल मिला के 25 रूंज जो हैं दोस्तो वो दे चुके हैं अरशिदीप सिंग तफलता के नाम पर अरशिदीप सिंग को कोई विकेट नहीं मिली है पहली गेंदर शिदीप सिंग की तरफ से बाइहाद से दाइहाद के टिम बाहर की तरफ जा रही थी और अमपायर ने अपने दोनों ही हाथों को उपर की तरफ करके बड़ी अराम से वाइड गेन का इशारा करार दिया स्कोर अस्ट्रेलिया का 183 विक्टो के बाद 18 ओवर्स के बाद भारत और अस्ट्रेलिया के बीच ये पहला T20 मुकाबला खिला जा रहा है और ये पहला T20 मुकाबला दोस्तों डॉक्टर वायस राज शेकरा स्टेडियम विशाका पतनम के इंदा खिला जा रहा है बारत बनाम ऐस्ट्रेलिया के बीच है मुकाबला अर्षदीप सिंग की दोस्तों बहुत पुरानी परिशानी है वाइड गेंदो से और यह अगली गेंद बहुत बहार बल्लेबाज में छोड़ दिया कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई ऐसी बाहर की तरफ जाती हुए गेंदों के उपर एक और वाइड गेंद का इशारा अरशदीप सिंग की तरफ से बहुत खराब गेंद बाजी करते हैं दोस्तों आपको ऐसे ओवरो के अंदर अरशदीप सिंग खास दोर से बिल्कुल भी आवशकता नहीं है दोस्तों बहुत बाहर गेंद बाजी करने की स्टम्स के लाइन में करें वो ज़्यादा कामयाब रहेंगे या तो अगर स्टम्स के लाइन पर करें तो दोस्तों गती में थोड़ा बहुत परिवर्तन करें अन्यता काफी जादा परिशानी हो सकती है चलिए यह आया दोस्तों बहुती लाजवाप स्ट्रोक अगेन सीधा बाउंडरी रोप्स के बाहर जाएगी चार रनों के लिए शौट अफ लेंड डिलिवरी ओस्टम के बाहर जिस तरीके से जापड मारते हैं कुछ उसी अंदाज में यहाँ पर टिम डेविड ने अपने फ्रंट फूर्ट को निकाल के थोड़ी सी शौट अफ लेंड डिलिवरी के उपर कवर बाउंडरी के उपर से उठाका मारा गया इ इस गती से गेंड निकल गए हैं दोस्तों कवर बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए क्या शौट था बहुत सुंदर बहुत ही बहतरीन टाइमिंग बहुत बहतरीन थी और गेंड देखते ही देखते दोस्तों वहाँ कवर बाउंडरी के बाहर जो है वो निकल गया और य यह था दोस्तों बड़ी परिशानी हो सकती है भारत के लिए आने वाले कुछ ओवरों के अंदर अगली गेन लेके चले बाएं हाथ से अर्शिदीप सिंग बैट इंक्रीस के उपर बल्लेबाज एक बाफर से तयार नजर आते हुए यह बाएं हाथ से अर्शिदीप सिंग की एक शौट थर्ड विन के साथ यॉर्कर लेंड की डिलिवरी ओफ स्टम पर थी बल्लेबाज ने अपने फ्रेंट फूट पर आके सामने के तरफ ड्राइव भर किया लेकिन गेंडो बल्ले के बीच इस तरीकी का संपर्क बल्लेबाज चाते थे उस तरीके का हुआ नहीं और गेंड सीधा पहुँच गई बैकवर्ड पॉइंट के पास बचवाकार है दोस्तो वहाँ बैकवर्ड पॉइंट के फिल्डर ने अपनी बाई तरफ जाके इस गेंड को फील्ड कर लिया और स्कोर जो है 193 रनों के उपर अभी भी तीन विक्टे बनी रहेंगी 18 ओवर 102 गेंडों के खेल के बाद कितने तक का टार्गिट दिया जाएगा तोस्तो क्या लग रहा आप लोगों को मुझे तो लगता है कि दोस्तो अस्ट्रेलिया जो है जो टार्गिट देने जा रही है इस मकाबले में वो करीब करीब आप मान के चलें कि यहाँ पर 210-211 के करीब उस्ट्रेलिया बनाने जा रही है इस माच में एक और गेन बहुत बहार कदमों का इस्तमाल किया शफल करके आफस्टम के बहार भी आये बल्ले बाज इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस भी की लेकिन इतनी दूर थी ये गेन की कोई संपर्क ही नहीं हुआ और एक बहुत फिर गेन बल्ले का किनारा छोड़ कर तीधा इशान किशन के दस्तानों में रन लेने का कोई मौका नहीं लेकिन एक रन दे दिया मुफ्त का वाइड बॉल के रूप में और अस्ट्रेलिया 194 पे तीन विकेट्स हो चुकी है पिछले पांच ओवर में 65 रन्स दोस्तो अस्ट्रेलिया ने बनाए हैं लेकिन भारत के लिए अच्छी चीज ये है कि जो सेट बलेबास थे जोश एंग्लिश वो आउट हो गए हैं दो नए बलेबास दोस्तो अगर हम देखें तो इसमें क्रीस के उपर मौजूद नए बलेबास टिम डेविड और उनके साथ इसमें दूसरे छोर के उपर मारका से स्टॉइनस एक और अच्छी गेंट स्टम्स की लाइन पे यॉरकर लेंग की गेंटी सामने की तरफ आए सीधा आके सामने की तरफ खेला लॉंग ओफ बाउंडरी की तरफ एक रन लेने की कोशिस और टिम डेविड ने एक रन पूरा कर लिया है इस एक रन के साथ स्ट्राइक इन दोनोबले बाजो न जो है वो रोटेट कर लिया स्कोर एक सो पंचानबे तीन विक्टो के नुकसान के बाद अठारा ओवर सो तीन गेंदों के खेल की समाफती के बाद आकरी की तीन और गेंदे अर्शिदीप सिंग के इस ओवर में मौझूद दाय हाथ के मारकस स्टॉइनस तीन गेंदों के पर चार रनों के पर मौझूद और टिम डेविड छे गेंदों के पर दस रनों के पर मौझूद ये अर्शिदीप सिंग की आकरी की तीन गेंदे आत फुट पे गए पंच किया बैकवर्ट पॉइंट पे रन आउट करने की कोशिस अगर डायरेक्ट हिट मार देते वहां बैकवर्ट पॉइंट के उपर खड़े रवी विश्णोई यह खिलाड़ी आपको रन आउट हो जाते लेकिन डायरेक्ट हिट लगा नहीं और बल्ले बा पर दस रन्स बनाका खेलते हुए और बल्ला बदल दिया है ऐसा नदर आ रहा है दोस्तों बल्ले बाज ने या तो बल्ले बाज ने अपने बल्ले को बदल दिया है और अब मैं देख पा रहा हूं कि दोस्तों यहां 196 रन्स बने हुए हैं और 196 रनों के पर तीन विक्टे त कुछ कमाल करते वे नदर आएंगे इस गेंद पर बाए हाथ से अर्शिदीप सिंग की ये पाँचवी गेंद हवा में ऊचा शॉट और फिर फिल्डप पीछे मौजूद जरूर है लेकिन वो केवल दर्शक रहेंगे कवर बाउंडरे के ऊपर से छे रंस ओफस्टम पर ये फ है और ये पूरे के पूरे छे रंस मिल गए हैं बलेबाज को क्या टाइमिंग था क्या गजब का प्लेस्मेंट था एक्स्ट्रा कवर के उपर से इन्होंने जो है दोस्तों ये चखका लगाया है बहुत जबरदस्ट बहुत बहतरी इन शॉट और एक्स्ट्रा कवर सिंग की अगली गेंद बाट इंक्रीज के उपर बलेबाज एक बफिर त्यार है और श्ट्रा के बाहर एक और यह और यह और यह गें थी बहुत ज़्यादा बाहर और अंपायर ने इस गेंद के उपर दोस्तों आसानी के साथ बलेबाजोंने भाग कर यह एक रन पूरा कर है और इस गेन के उपए एक रन पूरा करके सिंगल जो है वो रोटेट कर ली गई है और इस सिंगल के साथ स्कोर हो गया बढ़कर 203 और 203 रनों के उपर आप देखेंगे तो कुल मिला के तीन विक्टे 19 ओवर्स की समाफ्ती जो है वो इस मैच के अंदर हो गई है यह दोस्तो गेन बाष् को लेकर आते हैं तो कप्टान का भरोसा जो है वो द檀सा लग रहा है कि मुकेश गुमार जीतने में कामःाब हो गये हैं और मुझे लग रहा है कि दोस्तो पारी का आँख्री ओवर्स को ही देना चाहिए और कफ्तान ने यही निर्डन लिया है दोस्तों कि मु आख्री ओवर है जिहां रखना होगा दोस्तों यहां पर यह आख्री ओवर चल रहा है और इस आख्री ओवर में तेज गती से रंज बनाने की आवशकता है इस मुकाबले के अंदर क्योंकि जितना तेज गती से रंज बनाएंगे जितना जादा रंज बनाएंगे उतना ही जा टिम डेवीड की अगर हम बात करेंगे तो टिम डेवीड ने इस मुकाबले में खुल मिला के अब तक आप देखेंगे तो आठ गेंदों के उपर केवल और केवल 17 रंज बनाए हैं अच्छी बलेबादी की है नो डाउट लेकिन दोस्तों थोड़ा सा थी इस खेलने की आवश कर रहा थे इस गेंद के उपर बलेबाद लेकिन पूरी तरीके से इस गेंद की लाइन को पहली गेंट पर नहीं देंगे, अगली गेंट मुकेश कुमार की तरफ से आती भी, दाय हाथ से, उवर्द विकेट से लेके चल रहे हैं, मुकेश कुमार अपने उवर की अगली गेंट, बैट इंक क्रीज के उपर, बलेबाज नजर आ रहे हैं, तयार नजर आते वेए, या दोनों ही बल्लेबाजों ने एक रन लेने की कोशिस करी और ऐसा लग रहा है कि दोस्तों एक जोड़दार अपील भी की गई है गेंदबाज और विकेट कीपर की तरह से रिव्यू ले लिया है कप्तान सूरिकुमार यादो ने आईए देखते हैं दोस्तों सूरिकुमार यादो का जो ये रिव्यू है कितना जादा सक्सेस्फुल रहता है सूरिकुमार यादो को दोस्तों इस सीरीज में जो है कप्तानी सौपी गई है और ऐसा लग रहा है कि कप्तानी ठीक ठाक कर रहे हैं लेकिन आज दोस्तो कप्तानी का प्रेशर समझ में आया होगा कि कितना जादा दोस्तो प्रेशर है भारते टीम का कप्तानी करना और एक फ्रेंचाइस क्रिकेट का कप्तानी करना दोस्तों अगर आप देखेंगे तो लेक्स्टम के बाहर ये गेंग जा रही है ऐसा प्रतीत हो रहा है रीप्ले में लेगिन इसके उपर दोस्तों पुष्टी अभी की नहीं जा सकती है अभी आप लोगों को देखी जाएगी सारी चीजें और रीप्ले इस देखे जा रहे है अलग अलग अंगल से गेंद और बल्ले के बीच अगर मैं कहूं आप लोगों को कोई संपर्क नहीं हुआ है तो मुझे लगता है कि दोस्तों इसमें कोई गलती नहीं होगी क्योंकि ऐसा ही नदर आ रहा है कि गेंद और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं हुआ है और जी ह अगली गेंद लेका चलने के लिए मुकेश कुमार तयार का यहाँ से यह उवद विकर्ट से गेंद बाजी करने के लिए तयार बैट इंक्रीस के उपाब लिबाज एक बाफिर से तयार नजर आते हुए तब तक दोस्तों आप लोग कर दीजे सब्सक्राइब लाइक कर दीजे फटाफट और नोटिफिकेशन के बटन को भी जल से जल दबाएएगा इस बीच ये अगली गेंद ओस्टम के बाहर एक और बहतरीन यॉर कर थी इंसाइड आउट शॉर्ट कवर बाउंडरी की तरफ उठा का मारा गया इस स्ट्रोक गेंजाती भी डीप एक्सट्रा कवर बाउंडरी की दिशा में एक रन भागेंगे दूसरे का कॉल किया है लेगिन जब तक इस गेंद को दोस्तो डीप एक्सट्रा कवर बाउंडरी का फिल्ड़ा वहां फिल्ड करके थ्रोकर पाता तब तक इन दोने ये बल्लेबाज उन्हें दोड़कर ये एक रन और ले लिया है तो अब मैं आप लोगों को बता दू कि पारी का आखरी की तीन और गेंदे रह गई है बाकी और अगली तीन और गेंदों के उपर देखते हैं दोस्तों कितने सारे रन सौर मारते हैं इस बीच अगली गेंद एक और बेहतरीन गेंद थी स्टम्स के लाइन के उपर बहुती संदर शॉट लगाया बल्लेबाज ने सामने की तरह एक बार फिर से सीधा शॉट लगा दिया बल्लेबाज ने गेंद जाती हुए दूसरी तरstairs दोस्तो आप देखेंगे, तो बल्ले बाजी में टीम डेविड, 17 run alcanz के उपर बल्ले बाजी कर रहे है, 33 बल्ले बाजी आपको मारकस स्टाइनस के साथ खेल रहा है, बल्ले बाज, तीम डेविड के द्वारां हमें देखने को मिली है, इस माच में, अगली गैन, और ये लीजिए गरीवी में आटा गीला दोस्तों गेंद बास कर रहे हैं क्योंकि यहाँ नो बॉल भी डाल दी है मुकेश कुमार ने और इस नो बॉल की वज़ा से आप लोगों को बता दें कि यह एक फ्री हिट भी मिलने वाली है यहाँ तो मुकेश कुमार ने यह भारी गलती कर दी यहाँ और यह नो बॉल की वज़ा से दो गेंदे दोस्तों यहाँ पर करनी पड़ेंगी एक बाफिर यह अगली गेंद लेकर चलने के लिए तयार उवद विकेट से मुकेश कुमार की यह पांच वी गेंद नहीं चौथी गेंद आने जा रही है यह आफस्टम के वहाँ डाली वी गेंद तेज गती की गेंद यह आफस्टम पर बहुती सुन्दर शॉट लगाया बलेबाज ने कवर बाउंडरी के दिशा में जब तेक इस गेंद नहीं बलेबाज ने दोड़ कर ये एक रन लेने की कोँशिस करी जब तेक इस गेंद को दोस्तों वहां फिलडबाज ने जो है वो पूरा कर लिया है तो इस एक रन के साथी स्कोर ओठ गया है बढ़कर आप देख सकते हैं नजरा रहा होगा दोसो आठ तीन विक्टो के नुकसान के बाद आंखरी की गेंद आती हुई और बैट इंक्रीस के अपर दोस्तो बल्लेबाज तयार नजर आ रहे हैं उवद विकेट से यह इस ओवर की आंखरी की जो गेंद है वो आने जा रही है मुकेश कुमार की पांचवी गेंद स्टम्स के उपर थी तेज गती की ओफस्टम के बाहर तपा खाने के बाद अंदर की तरफ आई मुकेश कुमार ने इस गेंद को पिलाल केवल और केवल सामने की तरफ ड्राइव करने का मौका दिया बल्लेबास को और एक रंद उनों बल्लेबास उनने लेने की कोशिस करी लेकिन इनकार कर दिया दोस्तों मारकस स्टोइनस ने सिंगल भागने से कहा कि आप ही लीजे स्ट्राइक पारी की दोस्तों अब आखरी गेंद मुकेश कुमार लेकर चलने के लिए तयार नजर आ रहे हैं पहली पारी की समावती होने जा रही है बाट इंक्रीस के उपर बल्लेबास तयार नजर आ रहे हैं टिम डेविड और एक और बहतरीन यॉरकर तीनों स्टम्स की लाइन पे मुकेश कुमार की गेंद थी पहली पारी की दोस्तों हो चुकी है दो लगतार डॉर्ट गेंदों के साथ पहली पारी समावत भारत बनाम उस्ट्रेलिया के बीच पांच मुकाबलों की टी ट्वंटी सीरीज का जो की पहला मुकाबला आज खेला जा रहा है और ये मुकाबला दोस्तों विशाकापट्णम के मैदान में खेला जा रहा है जहां भारत के कप्तान आज सूरी कुमार यादों ने टॉस को जीतने के बाद पहले गेंद बाजी करने का निर्ना लिया था भारतिय टीम को टार्गेट दिया गया है 209 रनों का उस्ट्रेलिया के द्वारा ये एक बहुत ही बड़ा टार्गेट है दोस्तों उस्ट्रेलिया टीम की तरफ से भारतिय टीम के लिए क्या भारत 209 रन चेस कर पाएगा इसके बारे में हम जानेंगे लेकिन उसके पहले औस्ट्रेलिया की बल्ले बाजी देख लीजिए आज औस्ट्रेलिया के लिए स्टीविन स्मित ने ओपनिंग में शुरुवात करी स्मित ने 52 रंज बनाए 41 गेंदों का सामना करने के बाद जिसमें 8 चौके मारे मैथ्यू शॉर्ट ने इस मुकाबले के अंदर कुल मिला के आप देखेंगे 13 रंओ की बल्ले बाजी करी 11 गेंदों का सामना करने के बाद फिर आए दोस्तों बल्ले बाजी करने के लिए जॉश इंग्लिश नमबर 3 की पोजिशन पे और क्या क्रिकेट खेली दोस्तों आज के इस मुकाबले के अंदर जॉश इंग्लिश ने बहुत जबरदस्त बहुत बहतरीन 110 रं 50 गेंदों पे और स्टॉइनस ने 7 रं बनाए 6 गेंदों के उपर और टिम डेविड ने 13 गेंदों के उपर 19 रंस बनाए जिसमें 7 रं एक्स्ट्रा के रूप में मिले वहीं पर अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों फॉल और विकेट्स की एका 30 रंस पे पहला विकेट गिरा दूसरा विकेट इस मैच में 161 पे और 30 रा 180 पे गेनबाजी के अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों इस मुकाबले में तो अर्शिदीप सिंग ने इस मैच के अंदर 4 ओवर के अंदर 41 रंस देके कोई विकेट नहीं निकाला पिर आप लोगों को प्रसिद कृष्णा ने 4 ओवर के अंदर 50 रंस देके 1 विकेट निकाला प्रसिद कृष्णा के बाद गेनबाजी करने उतरे थोसे तीसरे गेनबाज अक्षर पतेल अक्षर पटेल ने 4 ओवर में 32 रंदे के कोई विकेट नहीं अच्छी गेंदबाजी अक्षर पटेल की तरफ से आज देखने को मिली फिर आप लोगों को बिश्णोई ने 4 ओवर में 54 रंज दिये बहुत महेंगे साबित हुए बिश्णोई के बाद मुकेश कुमार ने अपने 4 ओवर में 39 रंज दिये अच्छा कमबा किया और कोई विकेट नहीं निकाला इन्होंने दो विकेट मिली प्रसिद कृष्णा एक और रवी बिश्णोई को एक पावर प्ले में केवल 40 बनाये थे उस्ट्रेलिया ने लेकिन 20 ओवर में 208 बना दिये हैं तो दोस्तो आप समय है भारतिय बल्ले बाजों के लिए कि ये विशाल भरा स्कोर जो है उसको रंचेज करें फटाफट तो आईए भारत की बल्ले बाजी एक बार फटाफ़र दोस्तों बिना कोई समय गवाए दिखा दूँ कि आखिर वो कौन-कौन से बल्ले बाज है जो कि भारतिय टीम की तरफ से दोस्तों इस मुकाबले के अंदर शुरुवात करने जा रहे हैं तो भारतिय टीम में दोस्तों ओपनिंग बल्ले बाजी करेंगे रुतुराज गाइकवर्ट और या शस्वी जैसवाल नमबर तीन की पोजिशन पे खेलेंगे इशान किशन जो की बहुत कमाल के बल्ले बाज है फॉर्म में भी हैं नमबर चार की पोजिशन पे दोस्तों खेलते हैं नजर आएंगे सूरे कुमार यादो भारतिय टीम के कप्तान इस टी-20 सिरिंखला में नमबर चार की पोजिशन के बाद पांच के उपर नजर आएंगे तिलक वर्मा बाएंहाथ के बल्ले बाज नमबर चार की पोजिशन के उपर दोस्तों नजर आएंगे बाएंहाथ के एक और आल राउंडर खिलाडी रिंकु सिंग नमबर साथ की पोजिशन पे दोस्तों खेलेंगे अक्षर पतेल एक और आल राउंडर खिलाडी भारतिय टीम के और आज के इस मैच में दोस्तों इनकी बल्लेबाजी भी बहुत आवशक पढ़ सकती है अक्षर पतील के बाद इस मैच में जो अगले बल्लेबाज होंगे वो होंगे रवी बिश्नोई जो कि आप लोगों खेलेंगे नमबर आठ की पॉजिशन पे नमबर नौ की पॉजिशन पे अर्शिदीप सिंग है नमबर दस की पॉजिशन के उपर दोस्तों आप लोगों खेलते हैं वे नजर आएंगे प्रसिद कृष्णा और नमबर इगारा की जो पॉजिशन रहेगी दोस्तों इस मुकाबले में वो आप अपने स्क्रीन के उपर देख सकते हैं मुकेश कुमार की तो ये दोस्तों भारत ये बल्ले बाजों की सूची है जो कि इसके बाद बल्ले बाजी करने आही रहे हैं देखते हैं ऑस्ट्रेलिया दोस्तों नौरन बचा पाता है या भारत दोस्तों नौरन चेस कर लेता है दोस्तों तो यह आप लोगों को हमें कॉमेंट करके बताना है सब्सक्राइब करना है चैनल को भारत दनाम आस्ट्रेलिया के बीच पांच मुकाबलों की T20 सीरीज का जो की पहला मुकाबला आज खेला जा रहा है और यह मुकाबला दोस्तों विशाका पटनम के मैदान में खेला जा रहा है जहां भारत के कप्तान आज सूरी कुमार यादों ने टॉस को जीता और सूरी कुमार यादों ने दोस्तों टॉस को जीतने के बाद पहले गेंद बाजी करने का निर्णा लिया था भारतिय टीम को टारगेट दिया गया है 209 रनों का उस्ट्रेलिया के द्वारा ये एक बहुत ही बड़ा टारगेट है दोस्तों उस्ट्रेलिया टीम की तरफ से भारतिय टीम के लिए क्या भारत 209 रन चेस कर पाएगा इसके बारे में हम जानेंगे लेकिन उसके पहले औस्ट्रेलिया की बल्ले बाजी देख लीजिए आज औस्ट्रेलिया के लिए स्टीविन स्मित ने ओपनिंग में शुरुआत करी स्मित ने 52 रंज बनाए 41 गेंदों का सामना करने के बाज इसमें 8 चौके मारे मैथ्यू शॉर्ट ने इस मुकाबले के अंदर कुल मिला के आप देखेंगे 13 रंओ की बल्ले बाजी करी 11 गेंदों का सामना करने के बाज फिर आए दोस्तों बल्ले बाजी करने के लिए जोश इंग्लिश नमबर 3 की पोजिशन पे क्या क्रिकेट खेली दोस्तों आज के इस मुकाबले के अंदर जोश इंग्लिश ने बहुत जबरदस्त बहुत बहतरीन 110 रं 50 गेंदों पे और स्टॉइनस ने 7 रं बनाए 6 गेंदों के उपर और टिम डेविड ने 13 गेंदों के उपर 19 रंस बनाए जिसमें 7 रं एक्स्ट्रा के रूप में मिले वहीं पर अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों फॉल औफ विकेट्स की एक अध तीस रंस पे पहला विकेट गिरा दूसरा विकेटः इस मैंच में 161 पे और तीसरा 180 पे गेंदबाजी के अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों इस मुकाबले में तो अर्शदीप सिंग ने इस मैच के अंदर 4 ओवर के अंदर 41 रंस देके कोई विकेट नहीं निकाला फिर आप लोगों को प्रसिद कृष्णा ने 4 ओवर के अंदर 50 रंस देके एक विकेट निकाला बहुत महेंगे साबित हुए विश्णोई के बाद मुकेश कुमार ने अपने 4 ओवर में 29 रंस दिये अच्छा कमबाक किया और कोई विकेट नहीं निकाला इनोंने दो विकेट्स मिली प्रसिद कृष्णा एक और रवी बिश्णोई को एक पावर प्ले में केवल 40 बनाये थे उस्ट्रेलिया ने लेकिन 20 ओवर में 208 बना दिये हैं तो दोस्तो अब समय है भारतिय बल्ले बाजों के लिए ये विशाल भरा स्कोर जो है उसको रंचेज करें फटाफट तो आईए भारत की बल्ले बाजी एक बार फटाफट दोस्तो बिना कोई समय गवाई दिखा दूँ कि आँखिर वो कौन-कौन से बल्ले बाज हैं जो कि बहुत कमाल के बल्लेबाज हैं फॉर्म में भी हैं नमबर चार की पॉजिशन पे दोस्तों खेलते हैं नज़राएंगे सूरे कुमार यादो भारते टीम के कप्तान इस T20 सिरिंखला में नमबर चार की पॉजिशन के बाद पांच के उपर नज़राएंगे बाएंगे बाएंगे रेंकू सिंग नमबर साथ की पॉजिशन पे दोस्तों खेलेंगे अक्षर पटेल एक और आल रांडर केल्बाड़ी भारती है टीम के और आज के इस मैच में दोस्तों इनकी बल्लेबाजी भी बहुत आवशक पढ़ सकती है अक्षर पटील के बाद इस मैच में जो अगले बल्ले बाज होंगे वो होंगे रवी बिशनोई जो कि आप लोगों खेलेंगे नमबर आठ की पोजिशन पे नमबर नौ की पोजिशन पे अर्शिदीप सिंग है नमबर दस की पोजिशन के उपर दोस्तों आप लोगों खेलते वे नजर आएंगे प्रसिद कृषना और नमबर इगारा की जो पोजिशन रहेगी दोस्तों इस मुकाबले में वो आप अपने स्क्रीन के उपर देख सकते हैं मुकेश कुमार की तो ये दोस्तों भारत ये बल्ले बाज Вас prendicas की सूची है जो कि इसके बाद बल्ले बाजी करने आही रहे हैं देखते हैं ऐस्टेलिया दोस्तु नौरन बचा पाता है भारत बनाम ऐस्टेलिया के बीच पांच मुकाबलों की T20 सीरीज का जो की पहला मुकाबला आज खेला जा रहा है और ये मुकाबला दोस्तो विशाका पटनम के मैदान में खेला जा रहा है जहां भारत के कप्तान आज सूरी कुमार यादो ने टॉस को जीता और सूरी कुमार यादो ने दोस्तो टॉस को जीतने के बाद पहले बाजी करने का निर्णा लिया था भारतिये टीम को टारिगेट दिया गया है 209 रनों का ऐस्टेलिया के द्वारा ये एक बहुत ही बड़ा टारिगेट है दोस्तो Kita आस्टेलिया टीम की तरफ से भारतिये टीम के लिए क्या भारत दोस्तों नो रन चेस कर पाएगा इसके बारे में हम जानेंगे लेगिन उसके पहले औस्ट्रेलिया की बल्ले बाजी देख लीजिए आज औस्ट्रेलिया के लिए स्टीविन स्मित ने ओपनिंग में शुरुवात करी स्मित ने 52 रन्स बनाए 41 गेंदों का सामना करने के बाज इसमें 8 चौके मारे मैथ्यू शॉर्ट ने इस मुकाबले के अंदर कुल मिला के आप देखेंगे 13 रनों की बल्ले बाजी करी 11 गेंदों का सामना करने के बाज फिर आए दोस्तों बल्ले बादी करने के लिए जॉश इंग्लिश नमबर 3 की पोजिशन पे और क्रिकेट खेली दोस्तों आज के इस मुकाबले के अंदर जॉश इंग्लिश ने बहुत जबरदस्त बहुत बहत बहतरीन 110 रन 50 गेंदों पे और स्टॉइनस ने 7 रन बनाए 6 ग 161 पे और तीसरा 180 पे गेंदबादी के अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों इस मुकाबले में तो अरशदीप सिंग ने इस मैच के अंदर 4 ओवर के अंदर 41 रन देके कोई विकेट नहीं निकाला फिर आप लोगों को प्रसिद कृष्णा ने 4 ओवर के अंदर 50 रन देके एक विकेट निकाला प्रसिद कृष्णा के बाद गेंदबादी करने उतरे दोस्तों तीसरे गेंदबाद अक्षर पतेल अक्षर पतेल ने 4 ओवर में 32 रन देके कोई विकेट नहीं अच्छी गेंदबादी अक्षर पतेल की तरफ से आज देखने को मिली फिर आप लोगों को बिश्नोई ने चार ओवर में 54 रंस दिये, बहुत महेंगे साबित हुए, बिश्नोई के बाद मुकेश कुमार ने अपने चार ओवर में 39 रंस दिये, अच्छा कमबा किया, और कोई विकेट नहीं निकाला इनोंने, दो विकेट्स मिली, प्रसित कृष्णा एक और रवी अस्ट्रेलिया ने, लेकिन 20 ओवर में 208 बना दिये हैं, तो दोस्तो आप समय है भारतिय बल्ले बाजों के लिए, ये विशाल भरा स्कोर जो हैं, उसको रंचेज करें फटाफट, तो आए भारत की बल्ले बाजी एक बार फटाफट दोस्तो बिना कोई समय गवाई दिखा दूँ कि आखिर वो कौन-कौन से बल्ले बाज हैं, जो कि भारतिय टीम की तरफ से दोस्तो इस मुकाबले के अंदर शुरुआत करने जा रहे हैं, तो भारतिय टीम में दोस्तो ओपनिंग बल्ले बाजी करेंगे, रुतुराज गाइकवर्ट और ये शस्वी जैट, तो दो गाइकवर्ट के साथ, इसमें मैं देख पा रहा हूँ कि जो दूसरे सलामी बल्ले बाज हैं, उनको भी अभी देखा जा सकता है, और ये शस्वी जैट स्वाल जो हैं, वो नदर आ रहे हैं, दोस्तो दूसरे ओपनर के रूप में, आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत को दिया है उस्ट्रेलिया ने तो, भारत को दोस्तो ये रिकॉर्ड रंचेस आज के इस मैच में फिलाल चेस करना पड़ेगा, जो कि आसान बिल्कुल भी नहीं होने वाला है हां से, तो पहली गेंद मार्कस इस्टॉइनस, जो कि एक तेज गेंद बाज हैं, वो इस मैच के के लिए उतर रहे हैं, और गेंद बाजी में दोस्तो मार्कस स्टॉइनस को नई गेंद जो है उस्ट्रेलिया ने थमा दी है, तो स्टॉइनस इसमें दोस्तो गेंद बाजी की शुरुआत करेंगे, पहली गेंद मार्कस स्टॉइनस की तरफ से आती हुई, और देखते हैं इस मुकाबले में मार्कस स्टॉइनस किस तरीके की दोस्तों आज के इस मुकाबले के अंदर गेन बादी की शुरुआत दोस्तों नौरन क्या दोस्तों बना पाएगी भारत चलिए देखते हैं पहली गेन मारकस स्टोइनस की तरफ से लिप्स में फिल्डर नज़र आ रहे हैं और ये पहली गेन के उपर बाएंहाथ के यशस्वी जैसवाल तयार नज़र आते हुए पहली गेन का सामना बाइहाथ के यश्रस्वी जैस्वाल एक स्लिप के साथ और ये पहली ही गेन को बहुती सांदार टाइम करके चौका बटोर लिया है जैस्वाल ने आफस्टम के उपर फुलर लेंड डिलिवरी थी अपने फ्रंट फुट को सामने की तरफ निकाला ये श्रस्वी जैस्वाल ने और कवर और मिडॉफ के बीच में से जो बहुत बड़ा ग्याब बना हुआ है उसके बीच में से इस गेन को खेल दिया और गेंड एक स्ट्रा कवर सीमा रिखा के बाहर चार सुन्दर रनों के लिए तो ये फुलर लेंड डिलिवरी के उपर बहुती खुपसूरत टाइम कि और गेंड एक स्ट्रा कवर बाउंडरी के बाहर चार सांदार रनों के लिए भारत पहुंचा चार रनों के उपर दो गेंडों की समाफ़ती के बाद अगली गेंड स्टॉनस की तरफ से आ रही है ओवर दे विकेट से एक स्लिप के साथ शॉट अफ लेंड डिलिवरी फुट पे गए स्क्वेर कट करने की कोशिस कर रहे थे लेगिन पूरी तरीके से इस गेंड की लाइन को ये मिस्स कर गए और गेंड सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंच गई और बाकी का कार है दोस्तों विकेट कीपर ने इस गेंड को फील्ड कर लिया है बाल- अच्छी क्रिकेट खेली थी, ज्यादा मैचस खेलने के मौके मिलेने, इस भीच अगली गेन, शॉट आफ लेंड डिलिवरी पुल कर दिया, और गेन जाती भी सीधा स्क्वेल एक बाउंडरी के बाहर ये चक्का, तो शॉट गेन थी बॉड़ी पर, और बैक फुट पर जाके खड़े होके इस गेन को बहुत ही कमाल का शॉट लगाया इन्होंने, जैसे ही गेन बल्ले पर टकराई, वैसे ही ये गेन दोस्तो स्क्वेल एक बाउंडरी के उपर से, बहुत तेजी के साथ उरती भी निकल गई, और ये आदे दरजन रन बल्ले बास को मिल गए हैं, बहु पहुंच चुका है, तीन गेन दो किसम अफ़ती के बाद, जहां चौती गेन लेकर करने के लिए गेन बास तयार नज़र आ रहे हैं, और ये दाए हाट से मारकस स्टोइनस दोड़ने के लिए तयार नज़र आ रहे हैं, बाट इंक्रीस के उपर बल्ले बास तयार नज़र मारने की कोशिस की, बल्ले का बाहरी की नरज छोड़ती विए गेन सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची भर, और बाकी का कार्या विकेट के पीछे विकेट कीपर ने कर लिया है, तो कदमों का इस्तमाल करके इंसाइड आउट शॉट मारने का प्रयत्न कर रहे और पूरी तरीके से दोस्तों गेन की लाइन को पड़ नहीं पाये थे बल्ले बाज और मिस्स कर गए गेन को, और ये अगली गेन लेकर करने के लिए गेन बाज तयार नजर आते वे, दाया हाँ से ओवर द विकेट से ये गेन बाज लेकर चलने के लिए तयार नजर मारका सिस्टोइनस ये अगली गेन फेक नहीं वाले थे लेकिन ऐसा लग रहा है कि दोस्तो बल्ले बाज तयार नहीं थे और यही कारण है कि इस समय बल्ले बाज ने इस गेन को सामना करने से दोस्तो इंकार कर दिया और वो साइड हड़ गए हैं यह आखरी की जो दो और गेंदे मौझूद हैं वो लेकर आने के लिए गेंद बाज तयार नदर आते हुए तो आप लोग भी सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आपने नहीं किया तो वीडियो को लाई कीजिए फटाफट यह भारती टीम को दोस्तों इस मैच के अंदर जीतने के लिए रिकॉर्ड रंचेज आज के इस मैच में करना पड़ेगा पांच वी गें दोड़ना शुरू किया यह उवद विकट से बाएं हाथ के जैसवाल को धीमी गती की शॉट आफ रेंड डिलिवरी पुल करनी की कोशेस अगें स्क्वेल एक बाउंडरी के तराफ यह मिसंडिस्टाइनिंग दोनों इबले बाजों के बीच रुतुराज गाएकवड और यहां पार यह शस्वी जैसवाल दोनों एक दूसरे को देखते रह गए दूसरे रन का जो कॉल किया था वो सही नहीं किया यहां यह शस्वी जैसवाल ने और रुतुराज गायकवर्ड बिना कोई गेंद खेले ही यहां रनाउट हो गए है पूरे मैदान पे सननाट अचा गया है दोस्तों क्योंकि रुतुराज गायकवर्ड जो कि भारतीय टीम के उपकप्तान है वो इस समय रनाउट होकर वापस जा रहे हैं पवेलियन बहुत ही बड़ी गलती यहां दोनों ही बल्लेबाजों के बीच में यहां कॉल नहीं कर पाए सही से पहले ये शस्वी जैसवाल ने हाँ कहा फिर अंत में दोस्तों जैसे ही देखा कि यह दूसरी तरफ बल्लेबाज भागना शुरू कर रहे हैं वैसे ही अंतीम समय के उपर यहां पर ना कर दिया रूतुराज गाइकवर्ड को ये शस्वी जैसवाल ने और इसका फाइदा मिलतावा उस्ट्रेलिया इटीम को उस्ट्रेलिया ने भारतिय टीम का पहला विकेट निकाल दिया है 11 रनों के उपर भारत ये टीम के लिए परिशानिया पहले ही ओवर से शुरू हो चुकी है कोई आवशक्ता नहीं थी दोस्तों वहाँ दूसरा रन भागने की वैसे दूसरा रन पूरा हो जाता अगर यहां पर कन्फ्यूजर नहीं होता दोनों बल्ले बाजों के बीच में लेकिन यश्रस्वी जैस वाला ऐसा दोस्तों कराते ही कराते हैं अगर एक सीरीज हो रही हो और उनके साथ जो ओपनिंग पार्टनर रहता है दोस्तों एक बार तो वह रन आउट होता ही होता है रुतुराज गायकवर्ड ने एक बार फिर दोस्तों ये कारनामा कर दिया है रन आउट करके और ये औस्ट्रेलिया के सामने भारत का स्कोर है ग्यारा रन पांच गेंदों की समाफ्ती के बाद नंबर तीन की पुजिशन के उपर आ रहे हैं बाएहाथ के भारती टीम के बहुत ही खतरना की लाड़ी युवा बल्लेबाज और फ्यूचर कप्तान भी आप कह सकते हैं दोस्तों इशान किशन को जो कि अंडर 19 की कप्तानी करा के बहुत कमाल की कप्तानी कराई थी दोस्तो आकरामक प्रहार करने होंगे टोइनस धीमी गती से दोना भागने के लिए तयार हो रहे हैं एक स्लिप मौझूद है ओवर दु विकेट से ये ओस्टम के बाहर स्ट्राइक के उपर इशान किशन ओस्टम के बाहर की गेन को फ्रेंट फुट पार के केवल बल्ले को तिर्चा कर दिया गेन जाती भी डीप पॉइंट बाउंडरी के तरह और जब तक इस गेन को दोस्तो डीप पॉइंट बाउंडरी और फिल्ड़ करके त्रो कर पाता इन दोनों बल्ले बाजू ने एक रण और पूरा कर लिया है तो दोस्तो 12 रन बन चुके हैं और 12 रनों के उपर ए ये टीम के लिए वो यहाँ पर पहले ही ओवर से शुरू हो चुकी है तो 209 रन भारत को इस मैच के अंदर रन चेस करना है दूसरी तरफ से गेंद बाजी में आपको शुरुवात करने के लिए दूसरी तरफ से भी तेज गेंद बाज आते हुए और ये बाएं हाथ के जेसन बहरेंड ओफ आ रहे हैं और बहरेंड ओफ की ये पहली गेंद के उपर बाएं हाथ के इशान किशन तयार इशान किशन एक गेंद के उपर एक बना का खेलते हुए बहरेंड ओफ की पहली गेंद के उपर स्ट्राइक के उपर मौझूद इशान किशन और इशान किशन की अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो इशान किशन जो है औस्ट्रीलिया की टीम के खिलाफ इसनमें आज जो है मौका है इनके पास क्योंकि पहले विकेट भी बहुत जल्द गिर गई है तो आज ओपनर के रूप में ही मान के खेल सकते हैं कि खेल रहे हैं ओस्ट्रम के बहार आउट स्विंगिंग गेंड छोड़ दिया गेंड को बले बाल ने खेलने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई क्योंकि गेंड ओस्ट्रम के बहुत बहार थी उच्छाल लेती वी गेंड और बाहर की तरफ जा रही थी दोनों हाथों को उपर की तरफ लेके गए और गेंड को केवल जाने भर दिया विकेट कीपर के दस्तानों में आखरी विकेट रुतुराज गाइकवड के रूप में गई थी जो की नेथन एलिस और माथ्यू वेड ने मिलके इनको रन आउट किया था ये अगली गेंड बाहर हाथ से जेसन बेरेंड ओफ की तरफ से ओफ स्टम के बहार बहुती रक्षात्मक तरीके से अपने फ्रेंट फुट पर आके दोस्तों इशान किशन ने इस गेंड को केवल ड्राइव किया रन लेने का कोई मौका कोई अफसर यहां पर आप्त नहीं हुआ है फिल्डवा मौझूद थे रन लेने में कोई काम्याबी नहीं मिले बले बास को दूसरी गेंड पर भी कोई रन लेने का मौका इशान किशन के पास नहीं हुआ बेरेंड ऑफ बहुत ही अचछे स्विंग गेंड बाज हैं बहुत अच्छी स्विंग कराते हैं दोस्तों गेंड बाजी में और आज मौका है जेसन बेरेंड डॉफ के पास कि आज अपनी गेंद बाजी के साथ, अपना कमाल जह हैं, वो दोस्तों करके दिखाएं, बेरेंड ओफ भागना शुरू कर रहे हैं, इस ओवर की तीसरी गेंद लेके, और इशान किशन ने तो दोस्तों यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि T20 नहीं, एक टेस्ट क्रिकेट खेलना है, फ्रंट फूट पर आके केवल पुश किया, और गेंद सीधा कवर के दिखाएं मारकस स्टॉइनस के हाथों में, और स्टॉइनस ने वहाँ कोई गलती नहीं की, एक आसान साइज गेंद को फील्ड करके वापस कर दिया, एक और डॉट बॉल, भारत अभी 12 रनों के उप पर बल्लेबाज तैयार नजर आते वे, आएए देखते हैं दोस्ते इस ओवर की अगली गेंद पर कहां खेलने वाले हैं, शॉट को बल्लेबाज, इशान किशन एक बाफ फेरी आउस्टम के बाहर, स्विंगिंग गेंद बाहर की तरफ जाती वी, फ्रंट फूट पर आई इस शान किशन ड्राइव किया गेंद को, और गेंद सीधा कवर की दिश्चा में, रन लेने का कोई मोगा है, इस गेंद पर भी प्राप नहीं होगा, और अस्ट्रेलिया बारा पर एक हैं, भारत एक ओवर और चार गेंदों की समाफती के बाद केवल, बहुत इधीमी बल्ल करना पड़ेगा बल्लेबास को, तेज गती से बल्लेबास ही करने की आवशकता, ओस्ट्रम के बाहर फुलर लेंड डिलिवरी, ओस्ट्रम के बाहर की गेंद को छेड़ खानी करने की कोशिस, और बल्ले का बाहरी किनारा छोड़ती वी गेंद विकेट कीपर के दस्तानों मे एक छोटी सी आहा भर-भरी विकेट कीपर ने और नजदी की फिल्डरों ने लेगिन बल्ले का किनारा छोटी वी गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची थी इसलिए कोई नुकसान नहीं स्कोर आपका दूसरे ओवर की समावती के बाद 12 एक विकेट के नुकसान के बाद भारत तो भारत ने दो ओवरों के बाद केवल 12 रन बनाए हैं दूसरे ओवर में इशान किशन ने एक भी रन नहीं बनाया और साथ गेंदो के उपा केवल और केवल इशान केशन एक रन बनाने में काम्याब रहे हैं ये मेडन ओवर भी दोस्तों आ चुका है दो ओवरों के बाद 12 रन भारत का स्कोर एक विकेट के नुकसान के बाद इशान किशन साथ गेंदों में एक जैसवाल पांच गेंदों के उपर 11 बहरेंडॉफ का ये हो चुका है पहला ओवर समाफ और अब अगले ओवर की शिरुवात करने के लिए दूसरे छोड़ से नए गेंदबाज आ रहे हैं गेंदबाजी में तो बैटिंग में जैसवाल जो की पांच गेंदों के उपर 11 रन बना का खेल रहे हैं और दूसरी तरफ दोस्तों इशान किशन जो की इसे में नज़र आओ माथ्यू शॉट को कप्तान ने अब गेंदबाजी में बुला लिया है एक और स्पिन गेंदबाज माथ्यू शॉट और अस्ट्रेलिया एक अपतान दोस्तों किसी भी एक गेंदबाज को सेटल नहीं होने दे रहे हैं क्योंकि वो जानते हैं कि किसी भी गेंदबाज को सेटल होने दिया तो फिर बड़ी परिशानी हो सकती है क्योंकि बल्ले बाज फिर गेन बाजों को समझ जाता है जाद से जादा चेंजेस करें लेकिन यह शस्वी जैसवाल के मन में दोस्तों अभी यही होगा कि रुतुराज गाएकवर्ट जो की आज बिना कोई रन बनाए बिना कोई रन बनाए रन आउट हो गए है तो उनके बदले भी इनको रन बनाने पड़ेंगे क्योंकि इनकी वज़ा से रन आउट हुए है स्वीप कर दिया स्वेल एक बाउंडरे के उपर एक टपाच चार रन्स के लिए बहुत ही सुन्दर टाइमिंग बेहतरीन प्लेसमेंट ये शस्वी जैस्वाल के बल्ले से और गेन को फ्रंट फूट प्ला के स्वीप कर दिया था बहतरीन अंदाज में स्वेल एक बाउंडरे के बाच चार रन्स अगली गेन माथ्यू शॉट की एक बफ फिर हवा में और इस बाच जैस्वाल के बल्ले से चखका आता हुआ पहले स्वीप करके स्क्वेल एक बाउंडरे के उपर चौका बटो रहा था लेकिन माथ्यू शॉट की ए दूसरी गेन के उपर दोबारा से अपने फ्रंट फूट को निकालके स्वीप किया बल्ले के टॉप एच पे गेन लगी और गेन दोबारा डीप स्क्वेल एक बाउंडरे के उपर से छे रनों के लिए पहले चौका अब छक्का दो गेन्दों में दस रन्स आ चुके हैं और पिछले ओवर में जो मेडन खेला था उसका प्रेशर साफ तोड़ से यश्यस्वी जैस्वाल के उपर नजर आ रहा है कुल मिला के इस ओवर में दो गेन दो के उपर दस आ चुके हैं तो प्रेशर अब ऑस्ट्रेलिया के उपर नए गेन बाज मैथ्यू शॉट के उपर इस ओवर की तीसरी गेन पर भी प्रहार कर सकते हैं जैस्वाल ने दोबारा गेन को हवा में उठा दिया फिल्डर नीचे आते वे और इस बार विकेट गिरती वी यश्यस्वी जैस्वाल कुछ जादा ही दोस्तों यहां लालची हो गए यह फ्लाइटे डिलिवरी थी ओफ स्टम पर मिड़ॉफ के उपर मिड़ॉफ को टपान चाते थे इस बार लेकिन मिड़ॉफ का फिल्ड जो कि 30 गच के घेरे में मौझूद था उन्होंने यहां जंप लगाते वे एक बेहतरी इंसा कैच पकड़ लिया है और अस्ट्रिलिया की टीम ने भारत का यह दूसरा विकेट गवा दिया है क्या खराब बल्ले बाजी दोस बड़े फिल्डर ने एक बहुत ही आसान सा एक बहुत ही सरल सा कैच दे दिया और अस्ट्रिलिया ने भारते टीम का दोस्तों यह दूसरा विकेट निकाल दिया है दो ओवर तीम गेंडों के बाद भारत 22 पे दो मैथ्यू शॉट इसी चीज़ की में बात कर रहा था दोस्तों कि यहाँ मैथ्यू शॉट को लगाने का कारण यही है कि बिल्कुल भी गेंड बाजों को सेटल नहीं होने दिना है बल्ले बाजों के सामने और वही होता हुआ पहले चौका आया फिर छका आया लेकिन बल्ले लाज जो हैं थो को जादा ही लालची हो गया और जब आप जादा लालची हो जाते हैं दोस्तों तो यही हो था है आपके साथ जिस तररीकी से विश्रक काप के फाइनल में रोहीच चर्मा ने दोस्तव चुके के मारने के बाद ग्लेन मैक्सवेल की गेन पर आऊट हो गये है वैसा ही यहां यशस्वी जैस्वाल के साथ हुआ खुद तो डूबे ही लेकिन साथी में रुत्वराज गाइकोड को भी दोस्तों रन आउट कराके डूब गए हैं अपने भी आउट हो गए हैं गाइकोड को भी आउट करा दिया है नंबर चार के उपर आ गए हैं दाय अठारो सो एक तालीस रन पचास फिफ्टीस पंदरा फिफ्टीस मार चुके हैं अल्रेडी तो यह मैथ्यू शॉट की पहली गेन लेक्स्टम के बाहर बहुत बाहर इतनी बाहर की बल्लेवाज ने खेलने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई और अमपायर ने यह गेंद आने जा रही है और यह एक और अच्छी गेंद पैरो पर फ्लिक किया स्कुएल लिग बाउंडरी की तरफ एक रन के लिए एक रन के साथ 24 पे दो विकेट्स हैं भारतियो टीम दो ओवर सो चार गेंदों की समाफ्ती के बाद आखरी की दो और गेंदे मौजूद इस ओवर में चार गेंदे फेक चुके हैं अब तक 12 रन दे चुके हैं एक सफलता मैथ्वी शौट के नाम है इस ओवर की पांचवी गेंद इशान किशन ऐसा लग रहा है जैसे मानो कि दोस्तों टेस्ट क्रिकेट चल रहा हो और पारी का आखरी दिन चल रहा हो उस तरीके की ब बड़ा योगदान अभी तक इस पारी में किसी का रहा है तो इशान किशन का रहा है क्योंकि अब तक 18 गेंदे हुई हैं 9 गेंदे इन जनाब ने खेली हैं रन कितने बनाए हैं केवल दो अगली गेंद इशान की इशान के लिए मैथ्वी शौट की शौट बॉल आफ स्टम पर बैक फूट पर जाके सामने की तरफ सीधा खेला गेंद बास की बाईं तरफ से गेंद जाती भी लॉंग ऑफ बाउंडरी की दिशा में जहां स्टीविन स्मित मौजूद थे एक रन के लिए ओवर की समापती तीन के बाद पचीज दो विकट भारत एक और ओवर समापत और ये ध्यान रखना होगा ईशान किशन को कि आने वाले ओवरो में तेज गती से रंस बनाने होंगे नई ओवर की शुरुवात बाए हाथ के जेसन बेरिंडाफा आ गये हैं वापस बेरिंडाफ ने पिछले ओवर में काफी पृशान किया था काफी तंग किया था इनको आईए देखते हैं इस नय ओवर की शुरुवात के ऊपर भी परिशान और तंग करते हैं या नहीं, यह तेज गती की गेन, ओन साइड में फ्लिक करने की कोशिस, लेकिन गेन दो बल्ले के बीच हम देखेंगे, तो वहाँ संपर्क हुआ है, और गेन सीधा डीप स्क्वैलिक बाउंडरी की तरह पहुँच गई है, एक रन इन दोनों बल्ले बाजों ने दोड़ के पूरा कर लिया है, एक रन के साथ 26 पे दो भारत 3 ओवर सो 1 गेन के बाद, जेसन बेरेंडॉफ की अगर हम बात करते हैं, दोस्तों तो 23 गेनबाज हैं, और आज आस्ट्रेलिया के टीम के लिए खेलने का मौका मिल रहा है, बेरेंडॉफ को बहुत अच्छे खिलाडी, बहुत ही होनहार खिलाडियों में से एक और आस्ट्रेलिया ये टीम के, ये बाए हाथ से बेरेंडॉफ दोड़ना शुरू कर रहे हैं, दूसरी गेन लेकर आने के लिए आफस्ट्रेम के बाहर पुलर लेंड डिलिवरी, ड्राइफ करने की कोशिस, ट्राइफ करने के प्रियास में गेन बल्ले का किनारा छोड़ कर सीधा विकेट कीपर के दस्ताने में, बाकी का कार है, विकेट के पीछे विकेट कीपर ने किया, एक जोरदार अपील विकेट कीपर के द्वारा, लेकिन नॉट आउट का फैसला, क्योंकि बल्ले का किनारा छोड़ती हुए गेन, सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंच गई, और बचावा जो कार है था, विकेट के पीछे विकेट कीपर ने कर लिया है तीन ओवर दो गेंदों में भारती टीम 26 पे पहुंच चुकी है दो विक्टो के नुकसान के बाद बहुत ही धीमी बल्ले बाजी से में भारती बल्ले बाजु के द्वारा अभी रन रेट की बात करते हैं 27.71 का है रिक्वाइड है दोस्तों 11.71 सुन्य तीन का और ये औस्टम के उपर गेंद फिलिक करने की कोशिस लेकिन डीप स्कूर एक बाउंडरी पे नेथन एलिस में वजूद है भारती बल्ले बाजों को केवल और केवल एक रन लेने का मौका और जब तक इस गेंद को डीप स्कूर एक बाउंडरी के पास से एलिस त्रो करते इन दोनों बल्ले बाजों ने एक रन पूरा कर लिया भारत का स्कूर 27 रन स्के उपप पहुंचा है एक नहीं दो विक्टोक नुकसान के बाद अगली गेंद अभी वी सूबर के अंदर हम देखते हैं दोस्तों तो गेंद बाजी में कुल मिलाके जो हैं तीन और गेंदे रह गई हैं बाकी दो और गेंदे रह गई हैं बाकी बहरेंड ओफ की ये चौथी गेंद एक स्लिप के साथ उचान ले टीवी गेंद दोस्तों और बाहर की तरफ निकल रही थी इशान किशन ऐसा लग रहा है कि दोस्तों नींद में खेल रहे हैं एक बार फिर गेंद को छोड़ने की कोशिस करी किनारा छोड़ती वी गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची और बाकी का कारिया विकेट कीपर ने कर लिया तो इशान किशन लगतार दोस्तों प्रेशर डाल रहे हैं एक छोड़ से और इतना ज़्यादा प्रेशर आतावा इसमें भारती टीम के उपर कि आने वाले समय में बड़ी परिशानी हो सकती है यह अगली गेन लेके चले बाएं हाथ से उवर दे विकेट से जेसन बहरंडॉर्फ और बहरंडॉर्फ की यह गेन थोड़ी सी शॉट लेक्स टम की लाइन पर फ्लिक किया गेन जाती भी डीप स्कुएल एक बाउंडरी की दिशा में जबते कि इस गेन को स्कुएल एक बाउंडरी का फिल्डा वहां फील्ड कर पाता थ्रो कर पाता इन दो नोबले बाजो ने एक रन और दोड़ कर पूरा कर लिया है तो इस एक रन के साथी स्कूर जो हो चुका है दोस्तों बढ़कर आप देख सकते हैं इसमें यहां पर 28 रन्स दो विक्टो कनुकसान के बाद तो सूरी कुमार यादो जो की भारती टीम के दोस्तों कप्तान है इस स्रिंखला में कैसा आप प्रदर्शन करेंगे चली देखते हैं और यह जेसन बेरेंड़ोफ की दूसरे ओबर की आख रिगेन पारी के चौते ओबर के आख रिगेन थी 130 किलोमेटर प्रती घंटे के स्पीड से गेन आई लेक्स्टम पर और गेन फाइन लेक बाउंडरी के बाहर सीधा सेकेंड टीर के उपर 6 रनों के लिए बहुत ही कमाल का शौट सूरे कुमार यादो स्पेशल शौट आता हुआ शौट अफ लेंड डिलिवरी लेक्स्टम के उपर थोड़ी सी शौट थी इंतिजार कर रहे थे आखरी समय तक बल्ले बाज और जो इनका पसंदीदा शौट है दोस्तों वही पसंदीदा शौट लगाते हैं यहां पीछे की तरफ जाके फाइन लिएक बाउंडरे के उपर सीधा दर्शक दीरगाव में एक और चका आता वा बहुत अच्छी शौट और इस शौट की दोस्तों तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि जिस तरीके से इन्हों लगाया इतना आसान नहीं है दोस्तों यह वाला शौट केलना है इस विकेट के उपर लेकिन सुरिकुमार यादो बहुत आसान बनायते हैं दोस्तों ऐसे शौट को इस विकेट के उपर खासतों और से आप लोगों को किसी भी विकेट के उपर जब यह बले बाजी करते हैं और इशान किशन ने इस गेंद को दो फिल्डरों के बीच में से खेल दिया, स्क्वेल एक बाउंडरे की तराफ एक रन भागेंगे, लेकिन डीप स्क्वेल एक बाउंडरे पे फिल्डर मौजूद, डीप मिर्विगट बाउंडरी के पास जाके, वहां मैथ्यू शॉर्ट ने फिल्ड किया, और जब तक फिल्ड करके थ्रो कर पाते हैं, इन दोनों बल्ले बाउंडरे ने दूसरा रन भी बड़ी आराम से चेहल कदमी करते हैं, दोस्तों पूरा कर लिया है, अब दोस्तों इसी तरीके से लगतार बल्ले बाजी करते रहनी होगी, रुखना नहीं है यहां से, क्योंकि अगर आप रुख जाएंगे तो फिर परिशानी आपकी टीम के लिए ही आएगी, चलिए, इशान किशन ने बहुती सांदार शॉट लगाया और गेंद इस बार चटके के लिए, पहला शॉट इशान किशन का पैरो के उपर गेंद थी, एक लेंथ डिलिवरी, और इस लेंथ डिलिवरी के उपा फिलिक कर दिया, इस बार उस शॉट को इन्होंने मिस नहीं किया, इस बार गेंद सीधा डीप स्कुएल एक बाउंडरी के बाहर निकल गई, और ये पूरे के पूरे छे रंस बल्ले बाजों को मिल गए हैं, जाए ये अगली गेंद लेकर चलने के लिए गेंद बाज तैयार में जरा रहे हैं, ये दाए हाँज से शॉन अबट की शॉट आफ लेंड डिलिवरी, एक बाख फिर से दोस्तों बल्ले बाज ने लपा घुमाया, लेकिन गेंद बल्ले पर टकरा के स्कुएल एक बाउंडरी के दुरफ जाती भी एक और रन के लिए हैं, तो इशान किशन अब थोड़ा सा आपने हाथ खोल रहे हैं, कोशिस कर रहे हैं कि दोस्तों तेज गती से जो हैं वो अब बल्ले बाजी की जाए, तो इसलिए दोस्तों कोशिस कर रहे हैं क्योंकि पिछले कुछ ओवर में उतनी तेज गती से रंस आया नहीं है, तो अब तेज गती से रंस बनाने ही पड़ेंगे दोस्तों, चाहें ये मारे हैं या कोई और मारे हैं लेकिन रंस तो बनाने ही पड़ेंगे, चार ओवर तीन गेंदों के बाद 43 रन दो विक्टोग नुकसान के बाद इस बीच ये शान अबट के एक बेहतरीन गेंद सुरी कुमार यादों के लिए स्टम्स की लाइन के उपर जोरदार अपील गेंद बाजो विकेट कीपर की तरफ से लेगिन अमपायर ने नौट आउट का फैसला करार दिया है और इस नौट आउट के फैसले के साथ ही समय माथ्यू वेड, शान अबट और स्टीवन स्मिट के एक छोटी से मीटिंग लेगिन इस मीटिंग के उपर ये डिसाइड किया गया कि रिव्यू जो है वो इस्तमाल नहीं करेंगे माथ्यू वेड जी हाँ बाल बच गए माना है दोस्तों गेंद बास का और विकेट कीपर का कप्तान का की गेंद लेक्स्टम के बाहर जा रही और ये सही फैसला कि ये गेंद के उपर रिव्यू नहीं लिया गया क्योंकि गेंद डाउन दे लेक जा रही थी रिव्यू ऐसे बरबाद ही हो जाता अगर ये ले लेते तो अगली गेंद लेके चलने के लिए हैं तयार चलिए इस बीच सुरी कुमार यादो का एक और स्पेशल शॉट एक बाद फिर गेंद स्क्वेल एक और मिडविकेट बाउन्डरी के उपर फिल्डर पीछे मौजूद लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि गेंद सीधा बाउन्डरी रुप्स के बाहर गिरेगी एक और चक्वे के लिए सूरी कुमार यादो का एक और बहतरी इन शॉट एक और पसंदीदा शॉट आतावे इनका पैरो पर डाली भी एक लेंथ डिलिवरी थी शॉन अबट की तरफ से अपने फ्रेंट फूट को बस हलका सा आगे की तराफ निकाला और इस गेंद को फ्लिक सा कर दिया और मिर्वगट बाउन्डरी के बाहर ये गेंद गिर गई है दर्शक दीर गावं में आदे दरजन रन बले बाजो को उस गेंद के उपर मिल गए हैं पचास रन्स के उपर इसे में दो विक्टे हो चुकी हैं चारो वर्स और पाँच गेंदो का खेल समाफ तो चुका है जाएं एक स्लिप के साथ शान अबट की ए गेंद लेक्स्टम के उपर थी धीमी गती की गेंद फ्लिक करने की कोशिस लेकिन डाउन दे लेक गेंज जा रही थी अमपार ने यह वाइड गेंद का इशारा करार दिया है एक और मुफ्त के रन दोस्तों बल्ले बाजो को मिल जाएंगे हां जो स्कोर जो है वह पचास हो चुके हैं और पचास पर आप देखेंगे तो दो विक्टे दोस्तों हो चुकी हैं और शान अबट की अब आ का खेल रहे हैं तेज तरार बल्ले बाजी चैप्टन लीडिंग फ्रन दे फ्रंट जिसे हम कहते हैं दोस्तों वही कारे कर रहे हैं आज सूरिया और ये लीजिए पैरो पर गेंद लेकिन सामने की तरफ बिल्कुल सीधा शॉट आउट फिल बहुत तेज मिड ओफ और जाली भी गेंद थी मिडल और आफ स्टम की लाइन के उपर और सूरिय कुमार यादो ने अपने फ्रंट फूर्ट को बस सामनी की तरफ निकाला बल्ले के बीचों बीच लिया और गेंद को दोस्तों सीधा खेल दिया है गेंद जो है वो लॉंग ओफ और लॉंग ओन बाउ बाउंडरी के बीच चार रनों के लिए तेज गेंद बाद आ गया है नेथन एलिस अबने पारी के शुरुवात करने के लिए पहली गेंद लेकर आने के लिए नेथन एलिस की ये पहली गेंद आती हुई तो पहली गेंद नेथन अलिस आ रहे हैं लेके फाबाट इंक्रीज के उपर दोस्तो इशान किशन मौजूद भागना शुरू किया इन्होंने एक शॉट थर्ड मेंड के साथ आस्टम के बाहर बिल्कुल उपर की तरफ डाली वी गेंड थी रन फूट पर आये सामनी की तरफ इस गेंड को ड्राइफ कर देंगे गेंड मिड़ॉफ के पास पहुँचेगी वहां मिड़ॉफ की दिशा में फिल्डर मौजूद है मिड़ॉफ के फिल्डर अपनी बाई तरफ जाके इस गेंड को फील कर पाते तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दोड़ते हुए बहुत ही प्यार से बहुत ही आसानी के साथ ये एक रन और भाग कर पूरा कर लिया है पच्पन पे दो हैं पांच ओवर्स और एक गेंड की समाफ़ती के बाद इस मुकाबले में पहले टी-20 मैच में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच विश्रो कप की समाफ़ती के बाद भारत और अस्ट्रेलिया की टीमें दोस्तों पांच T20 मुकाबलों की सीरीज खेल रही है यह दूसरी गेन थी इस बीच लेक्स्टम के उपर किशान किशन ने इस गेन को सूरी कुमार यादो ने इस गेन को ऑन साइड में मोडने की कोशिस की ओफ साइड की गेन के उपर लेकिन गेन जो है बल्ले पर ठकरा के सीधा मिडॉन के पास पहुंची है और वहां मिडॉन के पास जो है दोस्तों फिल्डर मौजूद है बाकी का जो कार है था वो मिडॉन के फिल्डर ने कर लिया रन लेने का कोई मौका इस गेन के उप़र एक बाफ फिर ये गेन बाज नहीं देने वाले हैं अगर स्कोर की बात करते हैं तो 55 रन्स दोस अभी भी बने हुए हैं इस मुकाबले में दाय हाथ से ये नेथन एलिस दोड़ना शुरू कर रहे हैं इस ओवर की अगली गेन लेकर आने के लिए बाटिंग क्रीस के उप़र बलेबाज तयार नज़रा रहे हैं नेथन एलिस बाटिंग के उप़र जो नज़रा रहे हैं बलेबाज वो सूर्या हैं और आज सूरी कुमार यादो दोस्तों एक अलगी अंदाज में नज़रा रहे हैं एक सो तीन किलोमेटर प्रती घंटे के स्पीड से नेथर एलिस के सोवर की तीसरी गेन डाली गई सूरी कुमार यादो गेन का इंतिजार कर रहे थे और जैसे देखा कि गेन पैरो पर है ओस्टम की तरफ शफल करके इस गेन को फाइन लेक बाउंडरी की तरफ फ्लिक कर दिया और गेन निकल गई है सीधा फाइन लेक बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए तो लेक स्टम के उपर डाली गई गेन थी शफल करके ओस्टम पर आ गई और बहुत यह आसानी के साथ इस गेन के उपए इन्होंने फ्लिक कर दिया और गेन जैसे ही बल्ले पर ठकराई वैसे ही 204 रनों की छाप इस गेन के उपए छपसी गई थी और बहुत तेज गती से फाइनल एक बाउंडरी के बाहर ये गेन निकल गई पूरे के पूरे चार अच्टम की लाइन पर अपने फ्रेंट फूट पार के सामने की सीधा शॉट खेल देंगे गेन सीधा मिड़ान की दिशा में पहुंची मिड़ान पर फिल्डर मौझूद थे मिड़ान के फिल्डर अपनी 20 तरफ जाके इस गेन को फील करेंगे रन लेने का कोई मौखा नही आखरी के दो गेंदे नेथन एलिस के सूबर में मौझूद आईए देखते हैं दोस्तों सूरी कुमार यादो जो की 22 रनों के उपर खेल रहे हैं अभी मातर और मातर 10 गेंदों का इन्होंने सामना किया लीजिए एक और सुन्दर शॉर्ट दो फिल्डरों के बीच फिल्डर भाग रहे हैं गेंद के पीछे लेकिन रोक नहीं पाएंगे गेंद निकल जाएगे सीधा स्क्वेर लेगर मिडवगट बाउंडरी के बाहर एक और चौके के लिए है पैरो पर डाली वी फुलर लेंड डिलिवरी नेथन एलिस के तरफ से अपने फ्रंट फूट को सामने की तरफ निकाला इन्होंने और इस गेंद के उपर फिलिक कर दिया डीप मिडवगट बाउंडरी के बाहर बहुती खुपसूरट टाइमिंग बहतरी इंप्लेस्मेंट और गेंड बाउंडरी रोपस के बाहर चार सुन्दर रनों के लिए तरेसाट रंस दोविक टोकन उकसान के बाद ये पहले ओवर की दोस्तों नेथन एलिस आखरी गेंड लेकर चलने के लिए तयार ठीका ये छटा ओवर चल रहा है और देखते हैं दोस्तों ये छटे ओवर की आँखरी गेंड पे नेथन एलिस कहां पर डालते हैं इस गेंड को दाए हाट से तेज गती की गेंड बल्ले का बाहरी किनारा बल्ले को तिरचा किया था आँखरी समय के उपर ताकि गेंड बल्ले का किनारे पर लगे और गेंड बल्ले के किनारे पर लगी गेंड पहुंची सिधा बैकवर्ड पॉइंट के पास बचावा कारे दोस्तों वहा कितने रंस दोस्तों लग रहा है कि आप लोगों को भारतिय टीम इस मैच में बना लेगी मुझे तो लग रहा है कि इस मैच में भारतिय टीम जो है इन रनों को आराम से पीछा कर ले जाएगी पहला ही T20 मुकाबला भारत बनाम उस्ट्रीलिया के बीच दोस्तों खेला जा रहा है वाईजाग में विशाका पटनम के अंदर और यह विशाका पटनम जो है दोस्तों बहुत ही खुबसूरत मैदानों में से एक है भारती है सरजमी पे जहां इस नए उबर की शुरुवात के उपर नए गेनबाज जो हैं वो आ रहे हैं गेनबाजी करने के लिए और यह तनवीर सांगा आ रहे हैं जिया तो तनवीर सांगा स्पिन गेनबाज आ रहे हैं नए उबर की शुरुवात के उपर और देखते हैं दोस्तों ये जो तन्वीर सांगा हैं वो किस तरीके की इस मुकाबले के इंदर करने जा रहे हैं गेन बाजी क्योंकि तन्वीर सांगा एक बहुत इच्छे स्पिन गेन बाज माने जाते हैं औस्ट्रेलिया का कहा जाता है कि दोस्तों ये दूसरे आडम जांपा होने वाले हैं आने वाले समय में सांगा की गेन शॉर्ट बॉल पीछे की तरफ इचान किशन ने जाके इस गेन को पुल किया लॉंग ओन बाउंडरी की तरफ ये गेन पहुंची एक रन दोनों बल्ले बाज उन्हें भाग कर पूरा कर लिया भारत 64 पे दो हैं 6 ओवर्स एक गेन के बाद सांगा की अगली गेन बैटिंग क्रीज के उपर बल्ले बाज तयार है सूरी कुमार यादो 12 गेन दों के उपर 12 रन बना के खेल रहे हैं इस मैच में तब तक आप लोग सब्सक्राइब करना ना भूलेगा दोस्तो चैनल को लाइक करना ना भूलेगा नोटिफिकेशन के बटन को दबाना ना भूलेगा आप लोग ताकि जब भी हम आपके साथ लाइब आएं दोस्तों तब आप लोगों को हर मैच का नोटिफिकेशन कम से कम मिल जाए तो तन्वीर सांगा इस ओवर की दूसरी गेन लेकर चलने के लिए तयार फ्लाइटे डिलिवरी लेक्स टम पर आउन साइड में मोडा गेन को स्क्वेल एक बाउंडरी की तरफ गेन पूँची एक रन के लिए पहली गन, सिंगल, दूसरी गन, सिंगल, तीसी गन लेने के लिए तैयार बायहाथ के बलेबाज इत्षान के शन एक और फ्लाइटे डिलिवरी थी बलेबाज ने आगे की गेन पे फिर से पीछे की तरफ जाके पुल किया, लॉझ ओन बाउनरी की तरफ एक और रन 6-8-6-2-6-3-3 गेंदों की समाफ़ती के बाद भारत 24 गेंदों में 44 की पार्टनर्शिप 143 रनों की आवशक्ता 181 गेंदों पर भारती टीम को चाहिए 209 का टार्गेट जैसा कि आपको याद होगा 207 की स्ट्राइक रेट के साथ सूरी कुमार यादों खेल रहे हैं इशान किशन 18 गेंदों के पर सोलर रन्स बना का खेल रहे हैं और ये अगली गेंद के लिए त्यार ओवर दे विगट से तनवीर सांगा की ये एक और फ्लाइट डिलिवरी थी ओफ्स्टम के बाहर सांगा की तरफ से गेंद और सांगा की इस गेंद को दोस्तो सूरी कुमार यादों ने लॉंग ओफ बाउंटरी की तरफ खेला एक रन के लिए हैं तो सरसर रन्स दो विक्टो के नुकसान के बाद छे ओवर और चार गेंदों की खेल की समाफ्ती हो चली है और संगा आखरी की दो और गेंदे जो हैं दोस्तों लेकर चलने के लिए तयार नजर आ रहे हैं ये आखरी की दो गेंदों के उपा बाक्समें तयार नजर आते वे सोवर की अगली गेंद का सामना करने के लिए इस बीच हवा में शॉर्ट उठा का मारा गया स्ट्रोक था लेकिन फिल्डवा मौजूद मिलेगा केवल और केवल एक और सिंगल तो सिंगल पर सिंगल ही बटो कर ये एक रन पूरा कर लिया तो भारत और सट रनों के उपद दो विक्टों के उपद पहुंची संगा अपने पहले ओवर की आखरी गेंद लेकर चलने के लिए तयार बैटिंग में दोस्तो स्ट्राइक के उपद सूरी कुमार यादो ओफस्टम के बहार एक और फ्लाइटे डिलिवरी ओफस्टम पर थी और स्वीप कर दिया इस गेंद को स्क्वेल लेक बाउंडरी के तराफ केवल एक और रन एक और रन के साथ ओवर जो हो गया है समाफ तो साथ के बाद 79 रन्स 79 रनों के उपद दो विकेट्स इस मकाबले में 7 ओवरो का खेल जो है वो इसी बीच हो चुका है समाफ तो दोस्तो सूरी कुमार यादों ने कुल मिलाके 29 रन्स केवल और केवल 15 गेंदों के उपर बना लिये हैं और उनके साथ दूसरे छोर के उपर जो बल्लेबादी कर रहे हैं बल्लेबाज यहाँ पर सूरी कुमार यादो 15 गेंदों में 29 और उनके साथ 19 गेंदों के उपर 17 तो तरहा को यहांस करना कश sens घेल रहे हैं चैसले किधने लेकिन इस्षान किषन को अपर 축्रांब क्न रहे हैं लेकिन आप समय अचुका है इशान किशन कियLIE навीada की थोड़ा थेẩश करना से सब्सक्राइल मेंщеocy sc बेरेंड ओफ अपना अगला ओवर लेकर शुरू कर रहे हैं बाए हाथ से बेरेंड ओफ की आठवे ओवर की शुरुवात की पहली गेन सामने बैट इंक्रीस के उपर सूरी कुमार यादो मौझूद तो सूर्या के लिए शॉट अफ लेंड डिलिवरी खुबसूरत शॉट दो फिल्डा मोझूद है वहाँ बाउंडरी पे एक रन भागेंगे दूसरे का कॉल किया है और जब तक इस गेन को फिल्डा वहाँ फील्ड कर पाता बाउंडरी के ठीक करीब से कवर बाउंडरी के पास है तब तक इन दोनों बल्ले बाजुने आराम से दो रंस पूरे कर लिए राइफ किया था एक्स्ट्रा कवर सी मरेखा के तरफ और जब तक इस गेन को दोस्तों वहाँ फिल्डा जो था फिल्ड कर पाता बाउंडरी के ठीक करीब से इन दोनों बल्ले बाजुने दो रंस भाग कर पूरे कर लिए तो भारत इस समय एकातर रंणों के उपर दो विकेट्स पहुंच चुके हैं ओलरी इस मैच में पांच मुकाबलों की दोस्तों यह T20 सीरीज है अगर आपको याद नहीं है तो मैं आप लोगों को दोबारा याद दिला दूं ये पांच मुकाबलों की ये T20 सीरीज जिसमें से पहला मुकाबला आज वाई जाग में खिला जा रहा है विशाका पटनम में फिर आप लोगों को चार और मैचेज इस सीरीज में रह जाएंगे बाकी इस बीच अगली गेन और ये सांधार स्ट्रोक गेन बाउंडरी रोपस क कि बाई तरफ से गेन निकल गई चार रनों के लिए सूरी कुमार यादों के बल्ले से सूरिया ने लगाया ये चौथा चौका भारत पहुंचा 75 पे दो साथ ओवर सो दो गेन्दों के बाद अगला मुकाबला थिरुविन नंतपूरं में खिला जाएगा और फिर आपको गोहाटी में दोस्तों कारवा मूव होगा फिर राइपूर में फिर बैंगलूरू में तो पांच मुकाबलों के सीरीज में तीन मैचेस साउथ में खिले जाएंगे एक नौर्थ में और एक दो कुमार यादों ने लगाया लॉंग ऑफ बाउंडरी की दिश्चा में जब तक इस गेंड को फिल्डा वहां फिल्ड करके थो कर पा था इन दोनों ही बल्लेबाजों ने दोड़ के ये एक रन और पूरा कर लिया है तो भारत अब पहुंच चुका है 76 रनों के उपर और 76 र गाइड कर दिया स्टीर कर दिया है डीप थर्ड बिन बाउंडरी के दिशा में और जब तक इस बार इस गेंड को डीप थर्ड बिन बाउंडरी के पास से फील्ड कर पाता फिल्डा तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन और ले लिया 77 रन दो विक्टो के नुक्स सूरी कुमार यादों कहां खेलते हैं आखरी के दो गेंडों के पर शॉट को तब तक आप लोग भी सब्सक्राइब कीजे चैनल को बेरन डॉफ की ये पाँचवी गेंड लेक्स्टम की लाइन पे फ्लिक किया आउन साइड में स्क्वेर लेक और फाइन लेक बाउंडरी की तरफ गेंड जाएगी एक रन के लिए अगला मुकाबला 26 तारी को दोस्तों खेला जाएगा शॉट अफ लेंड डिलिवरी के उपा पुल मारने की कोशिस कर रहे थे बल्ले के टॉप इच पे गेंड लगने के बाद फाइन लेक बाउंडरी की तरफ पहुँची और एक रन इन दोने बल्ले बाजों ने केवल और केवल पूरा किया तो स्कोरों चलाए बढ़के 78 रन्स दो विक्टों के बाद 7 ओवर्स और 5 गेंडों की समावती हो गई है आखरी गेंड दोस्तों लेके चल रहे हैं बहरेंड ओफ तीसरे ओवर के अंदर और बैट इंक्रीस के उपा इशान किशन 18 रनों के उपा बहरेंड ओफ की या आखरी गेंड आट वे ओवर के अंदर सुरी कुमार यादों ने इस गेंड को पुल कर दिया गेंजाते हैं स्कोरे लेक बाउंडरी के तराफ एक रन भागेंगे इशान किशन ने और जो तेक इस गेंड को स्कोरे लेक बाउंडरी के पास है शान अबट फील करके थ्रो कर पाते हैं दोनों बल्ले बाज उन्हें एक रन और दोड़ कर पूरा कर लिया ओवर हो गया है समाफ्ट आठ के बाद 18 दो विक्टो के बाद भारत यहां से दोस्तो करीब करीब मैं आप लोगों को बता दू कि भारत ये टीम को अभी भी आवशक्ता इस मैच के इंदर जो हैं वो बहुत जादा रनों की हैं 72 गेंदों में 130 रन्स यानि की 12 ओवरों का खेल रहे गया है दस दस मलो आठ तीन रन्स प्रती ओवर के हिसाब से भारत बल्ले बाजी कर रहा है तन्वीर सांगा जो कि अपना दूसरा ओवर शुरू करने के लिए आ रहे हैं जैसा कि आस्ट्रीलिया कहती है दोस्तों इनको कि नए आडम जाम पा हैं तो दोस्तों तन्वीर सांगा अपने नय ओवर की शुरूवात के साथ आने जा रहे हैं दूसरे ओवर की शुरूवात के उपर पहली गेंड के उपर बल्ले बाजी क्रीस के उपर जो मौजूद नजर आने वाले हैं वो नज़र आने वाले हैं आपको इशान किशन और इशान किशन के साथ तन्वीर सांगहा मौजूद उनके सामने तन्वीर सांगहा की नवे ओवर की पहली गेंद इशान किशन ने अभी तक रन बॉल पारी खेली है सौ से कम का स्ट्राइक रेट लेकिन इसी बीच सौ के उपर को सौ के उपर स्ट्राइक रेट को पहुंचा दिया है सांगा किये पहली गेन ओस्टम के उपार लेकिन फ्रंट फूट को सामने की तराफ निकाला स्लॉक स्वीप कर दिया मिर्वगट बाउंडरी की तराफ शान अबट से थोड़ी से मिस्फिल्डिंग और गेन इस बार एक बार फिर हवा में फिल्ड़ा पीछे मौझूद लेकिन इस बार के वल दर्शक बन रहे जाएंगे और शान अबट के उपर से इस बार गेन दर्शकों के अंदर छे रनों के लिए नीचे की तरा बैठे फ्रंट फूट को निकाला इशान किशन ने और गेन को स्क्वेर लेक बाउंडरी के उपर खेल दिया बहुत दूर और गेन सीधा पहले टियर पे जाके गिरती वे स्क्वेर लेक बाउंडरी के बाहर इशान किशन के बल्ले से आतावा सांदार चका ये पहुँचे दो छक्कों के साथ 126 के स्ट्राइक रेट के साथ आप लोगों को ना 30 रनों के उपर 80 मीटर लंबा छक्का मारा था पिछली गेन पे दुबारा से संगा की गेन और एक बार फिर ये गेन मिर्वगट बाउंडरी के तरफ शान अबट मौझूद कैच पकड़ने की कोशिस लेकिन कोई फायदा नहीं क्योंकि बाउंडरी के बाहर एक और गेन गिरती वे शान किशन के बल्ले से इस ओवर का ये दूसरा छक्का एक चौका भी आ चुका है कुल मिला के सोलर रन बटोर चुके हफ़ता की शान किशन इस ओवर में प्लाइटे डिलिवरी लेक्स्टम के उपर अपने फ्रंट फूट को निकाला थोड़ा सा आगे की तरफ आए और इस गेन को मिड़वगट बाउंडरी के उपर उठा का मारा शान इबट ने कोशिस की लेकिन दूर रह गए वो और बाउंडरी रोपस के ठीक एक दो इंच आगे जाके गिरी है और छे रन्स मिलते वे भारत 95 पे दो विकेट्स भारत जीत के और करीब पहुंचता हुआ रिक्वाइड रेट जो कि 11 के पास था अब वो 9 का हो चुका है भारत का रन्रेट जो कि 7-8 रन प्रती ओवर के हिसाब से चल रहा था वो 11 के पार पहुंच चुका है प्रेशर अब साफ तो और से दोस्तों नजर आ रहा है किसके उपर उस्ट्रीलिया के उपर और मैं आप लोगों को बता दू कि उस्ट्रीलिया जो है 208 रन आज के इस मै गेंदों के बाद इस माच में इसली सांगा की आखरी की दो और गेंदे रह गई हैं बाकी अगली गेंद को मिस कर दिया इशान किशन ने अर दोस्तों रिस्क लेने की कोई आवश्यक्ता है भी नहीं किए ऑंख्री की गूगली थी, ओस्टम के उपार एक बाफ पिछे की तरफ जाके, इशान ने एक और सिंगल के लिए की दोस्तों खेल दिया है, बहुत अची गेन थी, और शॉट भी उतना ही अच्छा था इशान किशन के द्वारा, लॉंग ओफ बाउंडरी की तरफ खेलके एक रन बटो रह एक रन के साथ दोस्तों 97 पे दो, वीवियस लक्षमन दोस्तों इस सीरीज में भारत के कोच हैं, कप्तान सूरी कुमार यादो हैं, और वीवियस लक्षमन को दोस्तों एक बहुत भारी कारे करना है इस स्रिंखला में, क्योंकि हम देखेंगे, तो बड़े-बड़े खिलाड योगे साथ दोस्तों इस स्रिंखला को जीतने की कोशिस करनी होगी, और जब आप होम सीरीज खेलते हैं, तो आपके उपर ज़्यादा प्रेशर भी होता है, यह अगली गें, तनवीर संगह की, और इस आखरी गें के उपर भी दोस्तों एक रन बटोरा गया, 9 वे उबर की स 9 वे, दो विक्टोर कनुकसान के बाद, 9 वे उबरो का खेल इसी बीचिस मैच में हो गया है, समाफ्त, आने वाले बले बाजों की तरफ एक बर मैं आप लोगों को नज़र डालूँगा, इस ओवर की समाफ्ती के बाद, जी नहीं, इसी ओवर में देख लेते हैं, तो अगल वर्मा नंबर 5, नंबर 6 के उपर बिग हिटर रिंकु सिंग के लेंगे, 7 के उपर अक्षर पटेल खेलेंगे, 8 के उपर रवी बिश्नोई खेलेंगे, तो अभी भी भारत के पास दोस्तों अच्छी खासी बल्लेबाजी नजर आ रही है, 111 रनों की आवशक्ता, 68 गेंदो के उपर 11 ओवरों में चाहिए, क्या दोस्तों इतने सारे रन्स बना पाएगी भारत, चलिए, ये दोस्तों इतना आसान नहीं होगा, ये चीज़ तो कन्फर्म है, लेकिन तब तक आप लोग सब्सक्राइब कीजे चैनल को, वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप में से एक और मित्र इस वीडियो को लाइक कर देगा, तो हम लोग पहुं जाएंगे पूरे के पूरे 200 लाइक के उपर, 199 दोस्तों ने इस वीडियो को लाइक कर दी आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद, लेकिन जिन दोस्तों ने लाइक नहीं किया है, आ की तेज़ गेंदबाज हैं वो अब नए छोड़ सा रहे हैं गेंदबाजी की शुरवात के लिए एक अच्छे तेज़ गेंदबाज हैं और शान अबट की अगर हम बात कर ले तो पूरे मैदान पे दोस्तों तारों के तरह इसमें जुगनुओं के तरह मुबाइल के फ्लेश को अन कर दिया है और इसी वज़े से दोस्तों पूरा मैदान इसमें तारों के तरह टिम्टी मातावा नजर आ रहा है शान अबट नए ओबर की शुरुवात करने के लिए आने जा रहे हैं तो नए ओबर की पहली गेंद इसमें परिशान नजर नहीं आ रहे हैं बिलकुल भ दोस्तों पूरे मोबाइल से इसमें पूरे मैदान के अपर तारों की तरह टिम्टी मातावा तारे नजर आ रहे हैं इसी वज़े से बल्ले बाजों के भी थोड़ी बहुत परिशानी हो सकती है पिछले पांच ओफरों में भारत के बल्ले बाजों ने गुल मिलाके 64 रंस ब लगी नहीं और गेन जाती भी सीधा शॉर्ट थर्ड में की तरफ और बाकी का कार है दोस्तों वहां शॉर्ट थर्ड में के फिल्डर ने कर लिया और शॉर्ट थर्ड में के फिल्डर ने इस गेन को फील्ड करके वापस कर दिया है रंज है दोस्तों इस गेन के उपर नहीं अफलेंड डिलेवरी और अमपायर ने दोसे ये वाइड गेन का इशारा करार दिया बहुत जादा शॉट थी आफस्टम के बाहर तपपा खाने के बाद अतरिक तुछाल लेती वियो और बाहर की तरफ जा रही थी बल्ले बाल ने इस गेन को देखा समझा कट करने की कोशी ज लेकिन बल्ले का किनारा छोड़ती वी गेन सीधा विकेट कीपर के दस्ताने में पहुंची और अमपायर ने दोसे ये वाइड गेन का इशारा करार दिया एक और शॉट बॉल एक बार फिर ये गेन दॉस्टम के बाहर जा रही थी एक बार फिर अमपायर ने दोसे इस गेन को वाइड गेन का इशारा करार दिया ये लगतार दो वाइड सा चुके हैं पिछली दो लगतार गेंडों के उपर बहुत ही ज़्यादा शॉट थी ओस्टम पर इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस कर रहे थे बल्लेबाज लेकिन पूरी तरीके से इस गेन की लाइन को ये मिस कर गए और गेन जो है दोस्तो बल्ले के किनारे को छोड़ कर सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में तो दो लगतार वाइड गेन दे और इन दो लगतार वाइड गेन दे उसे दोस्तो जो प्रेशर है वो बल्लेबास के उपर आतावा नजर आने वाला है अगली गेन लेके चले ये औस्टम के उपर थी गेन टपा खाने के बाद और बाहर की तरफ जा रही थी शान अबट की तरफ से ये गेन और इस गेन को सामने की तरफ सीधा शाट लगा दिया लॉंग ओफ बाउंडरी की तरफ एक रण भागेंगे ड्राइव लगा के चौका रोक लिया गया है दूसरे का कॉल किया है और जब तक इस गेंड को लॉंग ओफ बाउंडरी के फिल्डर ने ड्राइव लगा के दोस्तों इस गेंड को फिल्ड करके थ्रो कर पाते तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने दौड के आराम से ये दूसरा रन भी पूरा कर लिया दो रनों के साथ इशान किशन के पास स्ट्राइक अभी भी मौजूद अगली गेंड ओस्तिम के उपर टिपपा खाने के बाद गेंड और बाहर की तरफ गई आखरी समय के पर बल्लेबाज ने गाईड कर दिया डीप थर्ड बिन बाउंडरी की दिशा में एक रन और इन दोन पर स्ट्राइक कर देखने के के लिए और दोस्तोव इसलिए ज्यादा क्रावट इस मैंच को देखने के लिआ हुआ क्यों कि यहां समय के उपर बल्ले बाद सूरी कुमार यादो ने इस गेम को अपर कट कर दिया और ये कैच ट्रॉप होता हुआ ऐसा लग रहा है डीप थर्ड में बाउंडरी के उपर खड़े टिम डेविड से तन्वीर सांगा से माफ कीजेगा तो बाल-बाल बच गए डीप थर्ड में बा बढ़ती वी नज़रा रही है और यह अगली गेन के उपर शान अबट की एक ओर धीमी गतीकी तो पर अप झाजिए बाई की दोगेंदे मौझूद पैट इंक्रीस के उपर दोस्तों इशान किशन मौजूद नज़रा रहे हैं और ये दाय हाँ से धीमी गती की ओफ कटर की तरह डाली भी ये गेन थी कट करने की कूशिस कर रहे थे गिन बल्ले पर टकरा के सीधा कवर की दिश्चा में पहुँच गई और जो बचावा का रहे था वो कवर के फिल्डर ने अपनी बाई तरफ जाके फिल्ड कर लिया है रन लेने का इस गेन के उपर दुबारा कोई मौका नहीं देंगे जहां दोस्तों बाँ आँखरी गेन लेकर चलने के लिए गेन बास त्यार है शौन अंथनी आबट और देखते हैं शौन अंथनी आबट की यह आँखरी जो गेंद है वो कहां डालते हैं ये एक और धीमी गती की ओफ कटर की तरह डाली भी गेन कट करने की कोशिस गिन बल्ले पर टकराई जाती भी सीधा कवर की दिशा में उवर हो गया है समाफ करना है 200 चैनल को लाइक करना है इस वीडियो को अगर हम देखते हैं इस मैच में अब तक क्या हुआ है तो भारत 209 रंव का पीछा करने उत्रा है इस मैच में और 209 रंव के पीछा करने उत्री भारतिय टीम ने अब तक इस मुकाबले के अंदर आप देखेंगे तो 106 रंज बनाए हैं दो विक्टो के नुकसान के बाद जिसमें साब को भारतिय टीम की तरफ से बल्ले बाजी में यशस् के साथ रूतुराज गाइकवड ने आज खाता तक नहीं खोला बिना कोई गेंद खेले ही रूतुराज गाइकवड आउट हो गए तीन नंबर के उपर आए नेथन यहां के उपर इशान किशन इशान किशन ने आज 30 गेंदों के उपर 49 रंव की पारी खेली जिसमें एक च के मारे और सूरी कुमार यादों ने 22 गेंदों के उपर 45 रंज बना के नाबाद चार चौके दो छकों के साथ 6 रन मुफ्त मिले हैं 6 के 6 वाइड के रूप में पहली विकेट 11 पे दूसरी विकेट 22 पे गेंद बादी के अगर हम बात कर लेते हैं तो ऑस्ट्रेलियन ने बह 28 रन कोई सफलता नहीं इसके बाद नेथन एलिक्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो एलिक्स ने एक औवर के 9 रन दे के कोई विकेट नहीं हासल की है और रंत में दोस्तो तन वीर सांग्हा ने 2 वर में 25 रन दे के कोई विकेट नहींए निकाला है पावर पले में 63 रंز बने हैं 10 over में 106 run 2 week token नुकसान के बाद भारत आने वाले बले बाजों के तरफ एक नजर फटाफट दोस्तों आप डाल दीजिए क्योंकि अगले बले बाजों में आप देखेंगे तो भारत की तरफ से जो अगले बले बाजों आएंगे वो तिलक वर्मा होंगे जो कि बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं तिलक वर्मा के बाद बल्ले बाजी में नमबर 6 की पॉजिशन पर रिंकू सिंग है जो कि बाएं हाथ के बल्ले बाज है और उमीद है दोस्तों कि आज रिंकू सिंग जो हैं बल्ले बाजी के साथ एक तेज बल्लेबाजी करकर दिखाएंगे भारत के लिए रिंकु सिंग के बाद अगर हम देखते हैं दोस्तों तो बल्लेबाजी में आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन के उपर नज़र आ रहे होंगे अक्षर पठेल जोकि बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं तो दोस्तों ये हैं भारतिय टीम के तरफ से आने वाले बल्लेबाजों के कुछ नाम और अब हम देखेंगे कि यहां पर दोस्तों इगारवे ओवर की शुरुआत के पर कौन सा गेनबाज जो हो आता है तो चलिए ड्रिंक्स ब्रेक के बाद खेल दोबारा शुरू होने जा रहा है गेनबाजी में और इस्ट्रेलिया कप्तान ने मारकस इस्टॉइनस जो कि एक खटे-खटे खिलाड़ी हैं दोस्तों मारकस इस्टॉइनस उनको आप शामिल कर लिया है गेनबाजी के लिए तो स्टॉइनस आ रहे हैं तेज गेनबाज अपना दूसरा ओबर शुरू करने के लिए इस माच में तो स्टॉइनस ने एक उपर में कुल मिला कि अब तक 12 रन दिये हैं बार रन दे के दोस्तों कोई सफल ताब तक मारकस इस्टॉइनस को इस माच के अंदर नहीं मिली है फिलहाल के लिए और सुरी कुमार यादो केवल 22 गेनदों के उपर 45 रनों की एक तेज तरार पारी खेल कर दिखा रहे हैं तो ड्रिंक्स ब्रेक अप समाफ्थ हो चुका है और स्टॉइनस आने के लिए तयार नदर आ रहे हैं अपने दूसरे ओवर में तो स्टॉइनस की ये पहली गेनदा थी भी बैट इंक्रीस के उपर सुरी कुमार यादों मौजूद हैं पहली गेन धीमी गती के ओफस्टम पर थी टपपा खाने के बाद उच्छाल लेती वी और बहार की तरफ जा रही थी स्क्वेर कट करने का प्रयास लेकिन गेनदों बल्ले के बीच उतना बढ़ियां संपर्क नहीं हुआ जितना अचा बल्ले बाज चाते थे या फिर बल्ले बाज इस तरीके के गती एकस्पेक्ट कर रहे थे बल्ले पर लगने के बाद गेन जाती वी शौट थर्ड में की दिश्चा में कोई रन लेने का मौका इस नए ओवर की शुरुआत पे नहीं मिला है अगली गेंद लेकर गेंद बाज मारकस स्टॉइनस तयार है स्टॉइनस ने अब तक 16 रन कुल मिला के जो हैं दोस्तों इस मैच के अंदर दिये हैं विकेट्स की बात करते हैं तो विकेट्स अब तक मारकस स्टॉइनस को मिला नहीं है लेकिन हाँ इनके ही ओवर में दोस्तों एक खिलाडी को रन आउट कराया था इस बीच स्टोइनस की गेन धीमी गती की शॉट बॉल थी पुल करने की कोशिस बल्ले का टॉप एच और ये इन शॉट थर्ड में के ऊपर से एक टपा दो टपा और गेन सीमा रिखा के बाहर चार रन्स के लिए अपर कट मारने की कोशिस नीचे की तरह बैट के स्कूप मारने की कोशिस कर रहे थे लेकिन गेन बल्ले के टॉप एच पे ठकराने के बाद सीधा फाइन लेक बाउंडरी और थर्ड में बाउंडरी के बीच में से निकल गई और ये पूरे के पूरे चार रन्स मिल गए बल्ले बाजो को भारत 112 रनों के उपाद दो विक्टो के नुकसान के बाद पहुंचा दस दसमलो तीन गेंडों की समाफ्ती हो गई है इस माच में अगली गेंड लेके चल रहे हैं स्टॉइनस ये धीमी गती की शॉट अफ लेंड डिलिवरी ओस्टम पर थी टपक खाने के बाद टर्न तो नहीं लेकिन हलकी सी अंदर की तरफ आई ये गेंड बल्ले बाज ने आखरी समय के उपर अपने बल्ले को केवल लगा भर दिया गेंड बल्ले पर टकराने के बाद सीधा पहुंच गई कवर के पास और बाकी का कारे कवर के फिल्डर ने कर लिया है अगली गेंड लेके चलें स्टॉइनस आखरी की तीन और गेंडे स्ट्राइक के उपर बाएं हाथ के बल्ले बाज इशान किशन तयार नज़र आ रहे हैं वाई जाग में दोस्तों ये मुकाबला विशाका पटनम के अंदा खेला जा रहा है और ये अगली गेंड जो हैं मारकस स्टॉइनस लेकर आ रहे हैं सामने आपको इशान किशन बल्ले बाजी करने के लिए त्यार बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं इशान किशन धीमी गती की एक और शॉट अफ लेंड डिलिवरी थी आफ स्टम पर और तेज गती की गेंड के उपर बल्ले बाज ने ड्राइफ किया गेंड जाती वी सीधा कवर बाउंडरी के दिश्चा में जब तेक इस गेंड को कवर बाउंडरी का फिल्डा वहां फील्ड कर पाता थ्रू कर पाता इन दोने बल्ले बाजों ने एक रन और भाग कर पूरा कर लिया है और भरत अब 112 रनों के उपर पहुंच चुका है दो विक्टोकन उकसान के बाद 10-10 मलाओ चार गेंडों के समाफ़ती जो हो चाई चुकी है अलरेड़ी इस माच में स्ट्वाइनस आखरी की दो और गेंडे लेकर आने के लिए तैयार नज़र आ रहे हैं आईए ज़रा देखते हैं दोस्तों स्ट्वाइनस की अगली दो और गेंडों के उपर कहां खेलते हैं आखरकार ये बल्ले बाद इस मकाबले के अंदर तब तक आप लोग सब्सक्राइब करें दोस्तों इंतजार किस चीज़ का कर रहे हैं आप सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए क्योंकि अगली गेंड लेकर मारकस स्ट्वाइनस तयार नज़र आ रहे हैं और ये ओवर दे विकेट से ओफ स्टम के बाहर धीमी गती की गेंटी टपा खाने के बाद उच्छाल लेती वी और अंदर की तरफ आई और स्ट्वाइनस के इस गेंड के उपा बल्लेबाज ने कट किया गेंड जाती वी सीधा पॉइंट की दिशा में जब तक इस गेंड को डीप पॉइंट बाउंडरी का फिल्डा वहां फील्ड कर पाता थ्रो कर पाता इन दोने बल्लेबाज ने दौड कर तीज गती से ये एक रन का कॉल किया है और जब तेक इस गेंद को डीप पॉइंट बाउंबरी का फिल्डा वहां फील करके थ्रो कर पाता है इन दो नहीं बल्लेबाज उने एक रन और अराम से तेजी के साथ दोस्तों फूर्ती के साथ पूरा कर लिया है जो स्कोर 113 रनों के उपर पहुंचा और अमपायर ने इस गेंद के उपर हम देखेंगे तो इस बार वाइड गेंद का इशारा जो वो करार दिया है बहुत ज़्यादा बाहर ये गेंद थी और इतनी ज़्यादा बाहर थी इस बार कि अमपायर ने दोस्तों ये वाइड गेंद का इशारा कराया इस वाइड गे इस चारे के साथ 114 रंद दो विक्टो के नुकसान के बाद भारत गारवे ओवर की यह आखरी गेंद अबाने जा रही है आए देखते हैं गारवे ओवर की इस आखरी गेंद के उपर बल्ले बास खेलते कहां पे हैं इस शॉट को यह उबद विकट से अगली गेंद लेकर करन लेकिन यहाँ इस बार इस तेज गेंद के बल्ले बास ने शॉट अच्छा लगाया गेंद को सीधा कवर की दिश्रा में खेल दिया बचावाकार है दोस्तों वहाँ कवर के फिल्डर ने कर लिया है ओवर की सी के साथ हम देखेंगे तो हो चुकी है समाफ्ती इस ओवर की सम बढ़ कर अप देख सकते हैं 114 रन दो विक्टो के नुख्सान के बाद 111 ओवरो का खेल यहाँ पे इस माच में हो गया है समाफ्ती इसंट तो 114 रन ऑफिकेल के वपर है भारत दो विक्टो के नुख्सान के बाद इस मुकाबले में ततक दोस्तो आप लोग दीजेगा चैनल को अगर आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो लाइक कर दीजेगा इस वीडियो को अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया है तो और नोटिफिकेशन के बटन को जो अगर आपने डबा दिया है तो फटाफ़ा आप alltidा के बटन protagon को भी गेंद बाजी करने के लिए जा रहे हैं तो चलिए नया ओवर शुरू होने जा रहा है और ये नया ओवर की शुरूआत नेथन एलिस करने जा रहे हैं नेथन एलिस नया ओवर की शुरूआत की पहली गेंद औस टम के उपर दीमी गती की गेंट औस टम पर थी बलेबाज ने इस गेंट को औस टम की तरफ आके फ्लिक कर दिया ओन साइड में इन दोने बलेबाज ने रोटीट कर लिया है यहाँ पे इन दोने बलेबाज ने स्ट्राइक जो है वो रोटीट कर लिया है को और 115 रनों के उपर आप देख सकते हैं हो चुका है बढ़के दो विक्ते केवल और केवल अगली गेंड लेके चले दाय हाँद से ओध विक्ते से लिक्स्टम की लाइन पर ये गेंड प्लिक करने की कोशिस गेंड और बले के बीच यहाँ कोई संपर्ख जो है वो हुआ नहीं है और बाकी का जो कार है था दोस्तों वो हम देखेंगे तो वहाँ फिल्डर ने कर लिया और जब तक इस गेंड को वहाँ फिल्डर फील करके थ्रो कर पाता तब तक इन दोनों ये बल्ले बाजों ने दोड़के ये एक रन और ले लिया है तो एक और रन जो है यहाँ पे इन दोनों ये बल्ले बाजों ने प्राप्ट कर लिया और इस एक रन के साथ स्कोर आप देख सकते हैं एक सो यहाँ पर आप देखेंगे तो दोस्तों एक सो फिलाद सोलर रनों के वेपर दो विक्टे हैं अगली गेंद लेकर आने के लिए तयार गेंद बाज और बैट इंक्रीस के उपर बल्ले बाज तयार नज़रा रहे हैं धीमी गती की गेंद आफ स्टम पर थी और आखरी समय के पर दोस्तों बल्ले बाज ने फ्रेंट फुट पर आके बहुत यह आसानी के साथ इस बार उन साइड में केवल और केवल मोड भर दिया है और जब तक इस गेंद को दोस्तों स्कुएल ले का फिल्डा वहां फील करके थ्रो कर पाता इन दोने बल्ले बाज ने आराम से एक रन पूरा किया है और इस एक रन के साथ स्ट्राइक इन दोने बल्ले बाज ने रोटेट कर लिया यहां तो स्कूर के अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों तो स्कूर जो है वो अब वो चुकाए बढ़के 117 रन और 117 रनों के उपर दो विक्ते हो गई हैं अल्रडी इस मुकाबले में अगली गेंद और यह हवा में शॉर्ट फिल्ड़ पीछे मौजूद हैं लेकिन फर्क नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि नेथन एलिस के इस गेंद पर बल्ले बाज ने एक और चका लगा दिया इशान किशन ने शौट फ लेन डिलिवरी थी इंतिजार कर रहे थे इस गेंद का बल्ले बाज बैक फूट पे खड़े हुए और इस गेंद को बहुत आसानी के साथ स्क्टे लेक बाउंडरी के उपर से पुल कर दिया है और गेन देखते ही देखते वहाँ स्क्वेर लेक बाउंडरी के बाहर दर्शक दीरगाव में छे रनों के लिए बहुत ही गजब का शॉट लगाया इस गेन के उपर बल्लेबाज इस शान किशन ने इंतिजार किया आखरी समय तक और बहुत ही बहतरीन अंदाज में इस गेन को केवल पुल भर कर दिया और गेन बल्ले पे जैसे ही टकराई वैसे ही 26 रनों के चाप इस गेन के उपर छपसी गई थी और पूरे के पूरे चे रन्स बल्ले बाज को इस गेन के उपर मिल भी गए है जहां ये अगली गेन लेकर चलने के लिए गेन बाज नेथन एलिस एक बाज फिर तयार नदर आ रहे हैं धीमी गती की गेन दॉस्टम पर स्क्वेर कट करने की कोशिस इस दफा लेगिन पूरी तरीके से बीट हो गए बल्ले का किनारा छोड़ कर इस बार गेन सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुँच गई बचावा कारे जुथा दोस्तों विकेट कीपर ने कर लिया 123 पे आवशक्ता केवल और केवल 48 और गेंदों के उपर इस मैच में चाहिए और ये धीमी गती की गेंद आफस्टम पर थी ड्राइफ कर दिया गेंद बहुत तीजी के साथ रॉकेट की तरह उड़ती भी जा रही है कवर बाउंडरी के तरह एक रन दोड़ेंगे दूसरे का कॉ किया है और जब तेक इस गेंद को एक्स्टम पर बाउंडरी का फिल्ड़ा वहां फील्ड करके थ्रू कर पाता इन दोनों बल्ले बाज उने दोड़के एक रन और ले लिया है एक रन के साथ इशान किशन स्ट्राइक अपने पास रखना चाहते हैं 48 गेंद में 85 की आवशक अफ्टा 10.6 3 का रिक्वाइड रेट है भारत का रन रेट 10.33 का चलता वा नजर आ रहा है इस माच में तो दोस्तों यहां सा 8 और ओव्रो का खेल मौजूद है और अगले 8 ओव्रो की अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों इस माच में तो अगले 8 ओव्रो में इस माच के विकेट्स हांसिल करने है आठ विकेट्स बैटिंग करने के लिए विकेट्स और भी बहतुरीन हो गई है पहले से भी जाधा तो परिशानी का जो विशा है वो केवल और केवल एक ही टीम के लिए है और वो दोस्तों आप देखी सकते हैं किसके लिए वो केवल और केवल औस्ट्रेलिया के लिए ही क्योंकि यहाँ अब जो है यह विकेट बैटिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो गई है चलिए इस बार बहुत ही सुन्दर शॉट गेन बाउंडरी रोप्स की तरफ एक और चौका तन्वीर सांगा नए उबर की शुरुवात करने आए पहली गेन डाली पैरो पार अपने फ्रंट फूट को निकाला ओन साइड में उठा का मार दिया डीप मिर्फिट बाउंडरी के बाहर और इशान किशन अपनी 50 पूरी कर लिए है बहुत बहतरी इन शॉट डीप मिर्फिट और लॉंग ओन बाउंडरी के बाहर जो है वो ये गेन के उपर मार दिया है बल्लेबाज ने और गेन देखते ही देखते तो से ये बाउंडरी रोप्स के बाहर जो है वो निकल गई है पूरे के पूरे बल्ले बाजों को चार रंस भी मिल गए हैं इस गेन के उपर चौके के साथ स्कोर होता हुआ बढ़कर एक सो फिलहाल 28 रंस और इशान किशन ने समय तावर तोड़ अदाज में चौके चौके लगाते वेने जिरा रहे हैं चलिए इस दफ़ा हवा में शौट इशान किशन के बल्ले से इस बार चका शौट अफ लेंड डिलिवरी थी बैक फुट के उपर गए इस गेन को पुल कर दिया बल्ले बाज ने और गेन देखते ही देखते दोस्तों वो मिर्फिकट बाउंडरी के उपर से निकल गई दर्शक दीरगाओं में छे रनों के लिए क्या शौट लगाया इस गेन के उपर इस बार बल्ले बाज ने इंतजार कर रहे थे आँख्री समय तक और जैसे ही देखा कि थोड़ी सी शौट गेंद है शान किशन ने वैसे ही बैक फुट के उपर जाके पुल कर दिया अगें देखते ही देखते वहां मिर्फगेट बाउंडरी के बाहर दर्शक दीरगाओं में जाके गरती वी आधे दरजन रनों के लिए बल्ले बास के लिए है 134 का स्कोर भारत अब केवल 75 रन दूर अपनी मंजिल से जिसमें 46 गेंदों का अभी भी सामना करना बाकी है गेंद हवा में शॉट इशान किशन के द्वारा लेकिन फिल्डर वहां नीचे मौजूद है और ये एक बहुत बड़ी विकेट आती वी इशान किशन के रूप में तन्वीर सांगा की गेंद पर फ्लाइटे डिलिवरी थी इंसाइड आउट शॉट मारने का प्रियतन किया गेंद जाती भी सीधा डीप एक स्ट्रा कवर बाउंडरी के दिशा में और जो एक स्ट्रा कवर बाउंडरी का फिल्डर मौजूद था वहां उन्होंने दोस्तों वहां कोई गलती नहीं की है एक स्ट्रा कवर बाउंडरी के फिल्डर ने एक बहुत आसान सा कैच पकड़ लिया है और ये भारतिय टीम ने दोस्तों इशान किशन के रूप में एक बड़ी विकेट गवा दी है पारी के तेरवे ओवर के तीसरी गेन के उपर लाक्टे डिलिवरी थी ओफ स्टम पर इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस कर रहे थे लेकिन गेंद और बल्ले के बीच जो है संपर्क जैसा बल्लेबास चाहते थे वैसा हुआ नहीं और ये इन सीधा एक्स्ट्रा कवा बाउंडरी के फिल्डर के हाथों में भारत ने गवाया यहां तीसरा विकेट इशान किशन के रूप में 134 पे जाती हुए भारत्य टीम की तीसरी विकेट इशान किशन वापस पविलियन ने बल्लेबास आ गये हैं बाएं हाथ के तिलग वर्मा बहुत अच्छे बल्लेबास हैं दोस्तु तिलग वर्मा भी इन्होंने हा पहला T20 मुकाबला भारत बनाम अस्ट्रेलिया के बीच वाई जाग में खेला जा रहा है विशाका पतनम के इस खुबसूरत मैदान के उपर यहाँ पर दोस्तों देखते हैं भारते टीम जो है वो कितने रंस और कितनी जल्दी आज केस मैच के अंदर जीत दर्ज करने में कामयाव हो पाती है चलिए बल्यबाज आगए है तन्वीर सांगा को मिल चुकी है उनकी पहली सफलता पारी के केवल और केवल तीसरे ही ओवर के अंदर ये तन्वीर सांगा की फ्लाइट डिलिवरी ओफ स्टम पर थी गूगली थी टर्न होती वी और बाहर की तरफ जा रही थी इस गेन के उपर बल्य मौझूद थे तो लेने में काम्याब नहीं हो पाएंगे ये एक डॉट बॉल आ गया है तो स्कोर 134 रन तीन विक्टो के नुकसान के बाद आखरी की दो गेंदे मौझूद फ्लाइट डिलिवरी ओफ स्टम पर थी गूगली थी टर्न होती वी और बाहर की तरफ जा रही थी खलका सा आगे की तरफ आके इस गेन के उपर ड्राइव कर दिया और गेंज जो है दोस्तों वो कवर बाउंडरी की तरफ जा रही है जब तो आप लोग भी दोस्तों सब्सक्राइब कीजे फटाफट और तन्वीर सांगा ने तीन ओवर में 36 रंज दे के अब तक एक मातर विकेट जो है वो तन्वीर सांगा को इस मुकाबले के अंदर मिली है तो सांगा ने अपना तीसरा ओवर समाफ्ट कर दिया एक ओवर दूसरे बल्लेबाज मौजूद नजरा रहे हैं तिलक वर्मा नजरा रहे हैं जो कि इन्होंने भी दोस्तों बहुत अच्छी बल्लेबाजी की है आज देखते हैं किस तरीके का प्रदरशन इनकी तरफ से भी इस मैच में रहेगा तक आप लोग सब्सक्राइब करें लाइक करें दोस्ते इस वीडियो को और नोटिफिकेशन के बटन को ज़्यादस ज़्यादा करके दबाएं ज़्यादस ज़्यादा लोगों को कहें कि सब्सक्राइब करें चैनल को दोस्तों इस बीच ये अगली गेंद लेकर आने के लिए नजरा रहे हैं तयार ये पहली गेंद जाती ही और बैट इंक्रीस के उपर जो हैं बलेबाज तयार नजरा आते हुए तन्वीर संगहा ये फ्लाइट डिलिवरी थी ओफस्टम पर तेज गती की गेंद शॉट अफ लेंड डिलिवरी शॉन अबट की तरफ से इस शॉट अफ लेंड डिलिवरी के उपर बैक बहुत आराम से इस गेंड को कट कर दिया गेंड जाती ही दोस्तों वहां डीप पॉइंट बाउंडरी की तरफ और जब तक इस गेंड को डीप पॉइंट बाउंडरी का फिल्डा वहां फील कर पाता तब तक इन दोनों बलेबाज उने एक रण जब भाग कर पूरा कर लिय है इसे एक रंड के साथ इन दोनों बल्ले बाजुने दोस्तों स्ट्राइक जब वो रोटेट कर लिया है आपे तो शान अबट जो है वो नए गेंड बास के रूप में आ गए हैं गेंड बाजी करने के लिए और देखते हैं दोस्तों इस मैच के अंदर शान अबट किस के लॉटा उठा खमारा गेंड बास के सर के ऊपर से लॉटन बाउंडरी पर फिल्दम मौजूद जरूर थे लेकिन वो केवलों केवल दर्शक بنे रहे जाएंगे गेंड उनके सर के ऊपर से लॉटन बाउंडरी के बार 6 रंस एक और बहुत कमाल का शॉट लगाया यहां बल लॉंग ओन और लॉंग ओफ बाउंडरी के बीच में चक्का मिलता हुआ बल्लेबाज सूरी कुमार यादों को भारत 143 पे तीन तेरा ओवर्स तीन गेंदों के बाद 76 मीटर लंबा चक्का आमारा पिछली गेंद के बल्लेबाज ने 70 मीटर लंबे चक्के के बाद अगली गेंद तेज शॉर्ट ती ओफ स्टंपर किनारा बल्ले का लिया किनार लेने के बाद गेंद हवा में गई कवर बाउंडरी के पास जब तक इस गेंद को डीब कवर बाउंडरी के फिल्डर फील्ड कर पाते थ्रो कर पाते इन दो नहीं बल्लेबाजों ने दोड़ के ये एक रन भागने की कोशिस भर की है जब तक इस गेन को कवर बाउंडरी का फिल्डा वहां फील्ड करके थ्रो कर पाता इन दो नहीं बल्लेबाजों ने एक रन और ले लिया है अगली गेन शॉन अबट की तरफ से बाट इंक्रीस के उपर बल्लेबाज तयार है धीमी गती की गेन तिलक वर्मा के लिए ओफ स्टम पर थी टपपा खाने के बाद उच्छाल लेती भी और बाहर की तरफ गई और इस गेन के उपर जो है दोस्तों बल्लेबाज ने कदमों का इस्तमाल कर लिया था तो रूम के लिए क्रैंप हो गए सामने की तरफ इस शॉट को केवल खेला भर गेन बल्ले के बीच ओ बीच टकरा के गेन बास के पास वापस केवल पहुँच भर गई रन लेका कोई मौका इस ओवर की चौती गेन के उपर शौन आबट ने नहीं दिय है तो आखरी की दो और गेंदे जो हैं दोस्तों वो रह गई है बाकी और सामने तिलक वर्मा मौझूद जो कि दो रनों के उपर खेल रहे हैं बनाके दो गेंदों का पांच गेंदों का सामना करने के बाद तिलक वर्मा इस ओवर की पांच वी गेंद का सामना करने के लिए त्यार शान अबट की शॉट बॉल की नारा विकेट कीपर से कैच छूट गया है डीप थर्ड में बाउंडरे पे ने इतन इलिस ने फील्ड कर लिया और इन दोनों बल्ले बाजों को केवल और केवल एक रन के उपर सीमीद कर दिया एक रन के साथ 144 तीन विक्टो के बाद 13 ओ गेंदे रह गई है बाकी आखरी जो गेंद रह गई है इस ओवर में इस आखरी गेंद पर भी दोस्तो कुछ होने वाला है चलिए देखते हैं कि बैट्समें जो है वो पूरी तरीके से तयार नज़र आ रहे हैं ये ऊवर द विकेट से शॉन अबट 14 ओवर की आखरी गेंद दालने के लिए तयार तीन ओवर में 37 रंस अब तक हम देखेंगे तो शॉन अबट ने कुल मिला के अब तक हासिल किये दिये हैं धीमी गती की शॉट गेंद ऑफस्टम पर आके बड़ा ही अजीब हो गरीब शॉट मारने की कोशिस की सूरी कुमार यादो ने पूरी तरीके तीन विक टोकन उकसान के बाद इस खेल में जीतने के लिए भारत को केवल और केवल 65 रनों की आवश्च रखता लेकिन रिक्वाइड रिट अभी भी 210-10-10-8-3 रन रेट चल रहा है 10-10-2-9 का शॉट एबट के ओवर की समाफ़ती के बाद गेंदबाजी में कप्तान लग रहा है कि दोस्तो स्पिन गेंदबाज तन्वीर सांगा का जो आखरी ओवर रह गया है बाकी वो कराने के लिए यहाँ पे कप्तान ने तन्वीर सांगा को याद कर लिया है जी हाँ तो अभी तक ऑस्ट्रेलिया ने 130 रंस बनाए थे एक विकेट के नुकसान के बाद लेकिन वही अगर हम भारत ये टीम की बात कर लेते हैं तो भारत ने दोस्तो उनसे कहीं जादा रंस बनाए हैं अब तक इस मुकाबले में 14 ओवर की समाफ़ती के बाद तो भारत अभी भा पुल कर दिया पीछे की तरफ जाके फिल्डा मौजूद जरूर थे लेकिन गैप में खेला है लॉंग और मिट्विकट बाउंडरी के बाहर चार रंस के लिए तिलग वर्मा के बल्ले से पहला चौका आता हुआ बहुती सुंदर शौट लगाया तिलग वर्मा ने इस ओवर की पहली ही गेंद के उपर थोड़ी सी शौट थी बैक फुट पे गए पीछे की तरफ जाके बहुत आसानी के साथ इन्होंने पुल कर दिया और गेंद देखते ही देखते दोस्तों डीप मिट्विकट से ओवर दे विकट से गेंद बाज लेकर करने के लिए गेंद बाजी में तयार यह ओफ स्टम पर नहीं रिवर्स वीप मारने की कोशिस और गेंज जो है दोस्तों वो निकल जाएगे फाइन लेग और थर्ड मन बाउंडरी के बाहर एक और चौके के लिए गूगली थी तन 13 शॉर्ट रिस्क बहुत जाद हो था इस शॉर्ट में लेकिन उसके बावजूद इस शॉर्ट के उपर रिस्क लिया उसका फाइदा बे मिला इनको और गेंद फाइन लेग बाउंडरी के बाहर निकल गए चार रंस के लिए स्कोर होता हो बढ़के 153 एक विकेट के बाद एक 33 गेंदों के उपर 56 रनों की आवश्यकता भारत को चाहिए तन्वीर सांगा 3 ओपर 3 गेंदे फेक चुके हैं 45 रन सब तक इस मैच में दे चुके हैं आईए ज़रा देखते हैं दोस्तों तन्वीर सांगा कुछ और कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं यह अगली गे और बाहर की तरफ जा रही थी हलका सा अंदर की तरफ आके यह गेंद को बल्लेबाज ने सूरी कुमारियादों ने कावटरी की तरफ खेल दिया जब तक इस गेंद को कवटरी का फिल्ड़ा वहां बाउन्री के ठीक करीब से फील्ड करके थूर कर पाता एक रन इन दोनों बल्लेबाज उने प्राप्त कर लिया पच्पन की आवशक था 32 गेंदों के पब भारत को दोसो नौरणव का लक्षे था ये दोस्तो भारती टीम के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी हो सकती है अगर भारत जीत गया इस मैच को तो तन्वीर सांगा की पांचवी गेंद पे हवा में हवाई आत्रा पर गेंद को पहुचाने की कोशिस फिल्डर नीचे आता हुआ और तिलक वर्मा ने ये एक मिस टाइम कर दिया शॉट को बैकवर्ड पॉइंट के फिल्डर ने एक सांधार कैच पकड़ लिया है कवर की दिशा में तोड के रिवर स्वीप तो न कवर की दिशा में खड़ी हो गई थी कोई गलती नहीं करी दोस्तों बैकवर्ड पॉइंट के उपकड़े मारकस इस्टोइनस ने अवनी बाइं तरफ दोड़ के जाके एक आसांसा कैच पकड़ लिया भारत ने गवा दिया 154 रनों के उपर इस मैच के इंदर चौथा विक लेकिन भारती टीम के दोस्तों नए खिलाड़ी आने वाले समय के सूपर स्टार रिंकु सिंग जो हैं वो आ गए हैं बले बाजी करने के लिए रिंकु सिंग ने अहाली में जो एशियन गेम्स के ले गए तो दोस्तों उन मुकाबलों में बहुत जबरदस प्रदर्शन किया था अब रिंकु सिंग से कुछ वैसी ही उमीद आज के इस मैच में भारतीय फैंस कर रहे होंगे कि रिंकु सिंग दोस्तों एक तेज तरार पारी इस मुकाबले में खेल कर दिखाएं क्योंकि अगर भारतीय टीम को ये मुकाबला जीतना है तो रिंकु सिंग ही है वो बले बाज जो कि इस मैच को जिता सकते हैं टी-टी कैरियर दोस्तों 91 पारियों में 2099 रन 1350 146 का स्ट्राइक रेट है रिंकु सिंग का एक बड़े बले बाज आप मान सकते हैं दोस्तों इस खिलाडी को रिंकु सिंग के लिए तन्वीर सांगा की पंदरों में उबर की आखरी गेन तो आते ही आते ही इन्होंने सिंगल ले लिया है बड़े ही बिजी खिलाडी हैं दोस्तों गेन जाया नहीं करते हैं बिल्कुल भी पहली गेन पे सीधा शॉट मारा बले को बिल्कुल सीधा रखा ये दिखाते वे कि कितने अच्छे फॉर्म में है रिंकु सिंग सीधे बल्ले से लॉंग ओफ की तरफ खेल के एक रन बर टोर लिया चोबन की आवशकता तीज गेन दो के उपा भारत को तन्वीर सांगा का स्पेल हो गया है समाफ्थ तन्वीर सांगा का जो स्पेल था वो अभी दर समाफ्थ हो गया है और तन्वीर सांगा के स्पेल में अगर हम देख लेते हैं तो आज कुल मिला के अगर आप देख सकते हैं दोस्तों तो रन्स जो हैं ज्यादा बने नहीं है मुझे लग रहा है एक सो पच्पन रन ही केवल बने हैं और एक सो पच्पन रन साइ थिंक चार विक्टोक नुकसान के बाद फिलहाल तो अभी ठीक ठाक स्कोर में ज़रा रहा है ये माच अगर अभी जीतना है तो भारत को इसी तरीके से दोस्तो रनों की गती को बना के रखना होगा गती में बिल्कुल भी कमी नहीं आनी चाहिए जहां पर दोस्तो गती की कमी आ गई वहीं पर जो है आप लोगों को परिशानी हो सकती है अगली गेन लेके चल रहे हैं गेन बाज और बैट इंक्रीस के उपर जो है वो मौझूद नज़र आ रहे हैं 27 नवंबर अच्छा 12 एम तो 6 एम ओल राइट चलिए दोस्तों तो मारकस से स्टॉइनस ये आ रहे हैं नए ओवर की शुरुआत के उपर गेन बाजी में देखते हैं मारकस से स्टॉइनस की जो गेन बाजी है जो कि ये तीसरा ओवर पहली गेन शॉर्ट आफस्टम के बाहर अमपायर ने ये वाइड गेन का इशारा करार दिया नितिन मिनन से नाखुष नज़र आते वे मारकस से स्टॉइनस और जाके पूछ रहें कि जनाब आपने वाइड दिया तो दिया कैसे इस गेन पर लेकिन मारकस से स्टॉइनस को समझा के वहाँ बाहर भीज दिया है वाइड गेन का इशारा अमपायर ने और वाइड गेन के साथ 156 चार विक्टो के बाद 15 ओवर्स की समाफ़ती के बाद भारत रिंकु सिंग दोस्तों बहुत बड़े बलेबाज आने वाले समय में बन सकते हैं भारते टीम के फिनिशर जो की भारते टीम को दोस्तों फिनिशर की आवशकता है इंटरनाशनल क्रिकेट में वो ये खिलाडी बन सकता है ये लीजिए शॉट बाल बहुत बहतरीन टाइमिंग दो फिल्डरों के बीच में नजागत के साथ खिला गए इस ट्रोक चार रनों के लिए तोड़ी सी शॉट थी आफ स्टम पर बैकवर्ड पॉइंट और शॉट थर्बिन के बीच मुश्किल से दोस्तो पांच कदम की दूरी थी और इस गैप के अंदब बल्ले बाज ने बल्ले को बिल्कुल तिर्चा रखा आखरी समय के उपर इस गेंट को स्टियर कर दिया दोनों ही फिल्डरों के बीच में से पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए इसे कहते हैं दोस्तो प्रॉपर बल्ले बाजी करना यहां बिना तिर्चा आड़ा तिर्चा बल्ला चलाए दोसे इस बल्लेबाज ने बहुत आराम से शॉट को खेल के चौका बे टोर लिया जहां अगली गेंद दाएं हाथ से लेके चलने के लिए त्यार यह स्ट्वानियस की फुलर लेंड डिलेवरी सीधा शॉट बिल्कुल सीधा अगर थोड़ी सी बाइं तरफ मार दिये होते बल्लेबाज तो लॉंग ओफ बाउंडरी के बाहर निकल जाती चार रंस के लिए लेकिन बल्लेबाज ने बहुत सीधा रखा इस गेंड को और गेंड सीधा पहुंच गई मिड ओफ के पास मिड ओफ के फिल्टर ने वहाँ कोई गलती नहीं की है एक रं लेने में कामयावी बल्लेबाजों को मिल गई है इस ओवर की पहली ही गेंड के उपर तो इस सिंगल के साथ स्ट्राइक जो है वो रोटेट हो गया है और स्ट्राइक सेट बल्लेबाज भारते टीम के कप्तान के पास आ चुकी है स्ट्राइक और सूरी कुमार यादो दोस्तों तयार नज़रा रहे हैं सूरी कुमार यादो ने ये लगाया चटा चौका स्टोयनस की सोबर की तीसरी गेंड थी और इस gain के उपर हलका असल एक्स्टम के तरफ गाया कट कर दिया point boundary के तरफ दो filter के बीच में से filter gain के पीछ है लेकिन कोई फायदा नहीं क्योंकि gain point boundary के बाहर निकल गई है चार रनों के लिए खुपसूरा timing, बैतरी इंप्लेस्मेंट दो filter के बीच में से इस gain को gap में खेला और gain देखते ही देखते डीप point boundary के बाहर निकल गई पूरे के पूरे चार रन्स के लिए चौके के साथ 165 रन्स हो चुका है चार विक्टो के नुकसान के बाद इस माच में, तो 165 पे सब्सक्राइब कीज़े चैनल को, लाइक कीज़े इस वीडियो को जल्दी जल्दी ये अगली gain स्टोइनस की आती वी शॉट बॉल ती आफ स्टम पर हलका सा लिक स्टम की तरफ जाके कट कर दिया, gain जाती वी backward point की दिशा में, जब तक इस gain को दोस्तो backward point का फिल्डर वहां field कर पाता, throw कर पाता एक run लेनी की कोशिस, फिल्डर वहां मौझूद थे फिल्डर ने अपनी बाई तरफ जाके इस gain को field कर लिया, एक run लेना चाहते थे और एक run आसानी के साथ इन दोनों बल्ले बाजू ने जो है दोस्तों वो पूरा कर लिया है भारत ही जीतेगा, comment box में काफी सारे लोग कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, मुझे भी लगता है कि दोस्तों भारत ही जीतेगा इस बीच आखरी gain नहीं है, यह second last ball है इंक्रीज के उपा बाए हाथ के रिंकु सिंग तयार पांचवी gain का सामना करने के लिए रिंकु और यह short ball थी पुल करने की कोशिस gain रुक कर आई और gain जाकर सीधे इनके हाथों में लगी हाथों में लगने के बाद gain वहीं पर ठहर सी गई है और बहुत जादा दर्द में नज़रा रहे हैं रिंकु सिंग क्योंकि ऐसा लग रहा है कि दोस्तों उनके अंगूठे पे gain लगी है और दर्द के मारे दोस्तों वहाँ चिलाते हुए लेकिन अब अगली gain का सामना करने के लिए रिंकु सिंग तयार नज़रा रहे हैं तो अगली gain दो और स्टॉइनस तीसरे ओवर की आंक्री gain लेके चलेंगे सोलवे ओवर की आंक्री gain है रिंकु सिंग जो कि सोवर में एक चौका ओलरेडी लगा चुके हैं स्टॉइनस की तीसरे ओवर की आंक्री gain तब तक आप लोग भी दोस्तों सब्सक्राइब करने ना बुलिएगा शॉट बॉल बाउंसर थी सर के उपर से अमपायर ने ये वाइड गेन का इशारा करार दिया है बहुत ही ज़्यादा शॉट थी स्टर के उपर से गेन जा रही थी विकेट कीपर के दस्थानों में और अमपायर ने दोस्तों वाइड गेन का इशारा करारने में बिल्कुल भी देर जो है वो नहीं करी है तो एक सो सरसट रनों के उपर चार विकेट सेंकुल मिलाके और आपको बताते चलें कि इस टॉइनर सिस्से में डाल रहे हैं अपना तीसरा और आखरी ओवर तो तक आप लोग भी दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है लाइक नहीं किया शॉट अफ लेंड डिलिवरी थी लिक्स्टम के उपर इंतिज़ार किया बल्लेबाज ने और फाइन लिक बाउंडरी के उपर पुल कर दिया अगरें सीधा एक टपा खाने के बाद चार रनों के ले चली गई है शॉट अफ लेंड डिलिवरी के उपर इंतिज़ार करते वे बहुत यह आसानी के साथ फाइन लेक बाउंडरी के उपर पुल करके चौका बटोर लिया है 171 रन्स चार विक्टों के नुकसान के बाद 16 ओवरो का खेल समाफ़ती के बाद 16 ओवरो के खेल के समाफ़ती के बाद 171 रन्स भारती टीम का स्कोर और 171 रनों के उपर चार विक्टे हैं 216 ओवरो के समाफ़ती के बाद इस माच के अंदर तो आप लोगों को बता दे कि अब नेथन एलिस आ रहे हैं अगले ओवर की शुरुवात के साथ तब तक आप लोग सबस्क्राइब कर दीजेगा चैनल को लाइक कर दीजेगा इस वीडियो को अगर आप लोगों ने लाइक और सबस्क्राइब नहीं किया है तो और यहां से मैं आप लोगों को बता दूँ कि करीब-करीब जो गेंदे रहे गई हैं बाकी वो चार ओवर्स रह गया है यानि कि 24 गेंदो का खेल रह गया है बाकी इस मैच में 24 गेंदो के उपर 38 रनों की आवशकता केवल और केवल चाहिए इस मैच में जो की बहुत आसानी के साथ इस मैच में जीत सकती है दोस्तो भारत अब रिक्वाइड रेट दस के नीचे भारत के खिलाडियों ने लेकर आने का फैसला कर लिया है नीचे ला दिया है अक्चिली में नेतन एलिस से एक मातर ऐसे गेंद बाज जो कि ऐस्ट्रेलिया को कमबाक करा सकते हैं अनिता मुझे लगता है कि ये मैच अब हारत आराम से जी जाएगा अगर सूरी कुमार यादो का बल्ला चल पड़ा तो और ये नयोवर की शिरवात की पहली गेंद लेकर चलने के लिए और ये लिजिए एलिस की गेंद धीमी गती की ओफ स्टम पर उठा का मारा सूरी कुमार यादो ने लॉंग ओन बाउंडरी के बाहर एक टपा दो टपा और ये चार रंस धीमी गती की नेथन एलिस की तरफ से डाली भी गेंद ती ओफ स्टम पर अपने फ्रंट फुट को सा रन सुरी कुमार यादों के बल्ले से आता वा यह सातवा चौका भारत पहुंचा एक सुचियत्तर पे चार आखरी की तेईस और गेन दे रहे गए हैं बाकी जहां अगली गेन बहुत जादा बहार इतनी जादा बहार की वाइड गेन का इशारा शॉट अफ लेंड डिलिवरी टोक नुकसान के बाद 16 ओवर और एक गेन की समाफ्ती औरड़ी इस मैच में जो हो गई है अगली गेन अभी भी पांच और गेन दे रहे गई हैं बाकी इस ओवर में तक आप लोग सब्सक्राइब करें और ये कौर लीजिए वाइड गेन का इशारा धीमी गती की गेन ओफ टोक नुकसान के बाद 16 ओवर एक गेन की समाफ्ती भी हो चली है इस मैच में भारत जीत की तरह बढ़ रहा है और यहां से केवल और केवल भारतिय टीम जीत से 32 रंस दूर जीत की खुश्बू जो है दोस्तों वो भारतिय खेमे तक अल्मोस्ट पहुंची चुकी 22 गेन दो की बहुत तीज आ गई गेन बल्ले बाज के पास बिल्कुल समय ही नहीं मिला सूरी कुमार यादो के पास सोचे की पुल करें की छोड़ू आंकरी समय के उपर बल्ला लगा दिया गेन बल्ले पे ठकरा के वापस नेतन एलिस के पास रन लेने का कोई मौका इस ओवर की दूस को वर्ल कप के फाइनल में थी लेकिन ये लीजिये तीसरी गेन सूरी कुमार यादो ने एक बार फिर से उठाका मारा मिर्फगट बाउंडरी पे फिल्डा मौचूद नहीं है अगर होते भी तो भी कोई फर्क नहीं पढ़ता क्योंकि गेन उनके उपर से निकल जाती एक औ दर्शकों में दोस्तों हर्शो लास का माहौल नजर आता वाट 70 मिटर लंबा चक्का यहां सूरी कुमार यादों के बल्ले से आता और दर्शकों में एक बहतरीन कैच पकड़ा गया है वहाँ ग्राउंड स्टाफ के द्वारा खुशी का ठिकाना नहीं है दोस्तों वहाँ ग्राउंड स्टाफ का यह कैच पकड़ने के बाद यह इस ओवर की चौती गेन राटिंग पे सूर्या और यह धीमी गती की शॉट अफ लेंड डिलिवरी इस बार अपर कट किया है और गेन जाती वी शॉट थर्ड मन के उपर से डीप थर्ड मन बाउंडरी के बाहर एक टि टीम इस ओवर के बाद अब 20 गेंडों में केवल 22 रन सूर है यह मैच जीतने से सूरे कुमार यादो का बला अगर इसी तरीके से फाइनल्स में भी चल गया होता तो दोस्तो विशो का भी भारत में ही रहता है इस समय लेकिन 20 गेंडों में 22 के बावशक्त है दोस्तो पांच टी-20 मुकाबलों की सीडीज में भारते टीम इस मुकाबले को जीतने से केवल 22 रन्स दूर नजर आती भी नेथन एलिसकी पांच वी गेंडाने जा रही है बाटिंग में दोस्तो सूरी कुमार यादो 38 गेंडों में 75 रनों के उपर यह अगली गेंड के उपर बहुती रक् भाक कर बड़ी तेजी के साथ आसानी के साथ यह एक रन पूरा कर लिया है भारत 188 रनों के पर पहुंचा चारविक टोकन उकसान के बाद 16.5 गेंडों की समाफ़ती के बाद आप सभी लोगों से गुजारी से कि आप सभी दोस्त एक साथ मिलके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोगने सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो और नोटिफिकेशन के बटन को आप लोगों को दबाना ही दबाना है दोस्तों अगर आपने नहीं दबाया है तो यह अगली गेंड लेके चल रहे हैं इन दोने बल्ले बाजों ने एक और रंच वो पूरा कर लिया है तो एक रंच के साथ स्कोर होता वा बढ़कर 189 चार विक्टों के नुकसान के बाद 19 गेंदों के उपर केवल 20 रंचों की आवशक था भारते टीम को ये माच जीतने के लिए चाहिए तो 18 गेंदे रह गई हैं बाकी केवल और केवल और 18 गेंदों के उपर 20 रंचों की आवशक था इस मैच में केवल और केवल चाहिए दोनों ही बल्ले बाजों ने रिंकु सिंग और सुरिकुमार यादों ने मिलके दोस्तों आप देखेंगे तो एक ने 49 गेंदों में 76 रंच बनाए हैं और दूसरे ने 6 गेंदों के उपर आप देखेंगे तो कुल मिलाके 11 रंच जों हैं वो बनाए हैं अगली गेन एलिस का ये ओवर हो चुका है समाफ तो तक आप लोग भी लाइक कर दीजेगा दोस्तों अगर आप लोग ने वीडियो लाइक नहीं किया है तो और सब्सक्राइब कर दीजेगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो बेहरेंड ओफ नए ओवर की शुरुवात करने के लिए आ रहे हैं अब एरेंड ओफ का दोस्तों ये आखरी ओवर है तो बेहरेंड ओफ को यहाँ विकेट निकालनी पड़ेगा अगर इस मैच के अंदर दोस्तों बने रहना है औस्ट्रेलिया को तो शॉर्ट अफ लेंड डिलेवरी ओफ स्टम पर थी डीप थर्ड में बाउंडरी के तरफ गाईड करने का प्रयास किया लेकिन बैकवर्ड पॉइंट पर फिल्ड अब मौझूद है और जब तक इस गेंड को बैकवर्ड पॉइंट का फिल्डर अपनी बाई तरफ जाके फिल्ड करता थ्रो करता एक रन पूरा कर लिया इन दोनों बलेबाद उने स्कोर 190 रन चारविक टोकन उकसान के बाद 19 की आवश्रक्ता केवल हो केवल चाहिए यहां से और 19 रन 17 गेंडों के उपर यानि के रन अब ओल अल्मोस्ट अल्मोस्ट इस मैच के अंदर जो हैं दोस्तों चाहिए बेरंड ओफ की दूसरी गेंड आ रही है सूरिकुमार यादो के लिए और मैं आप लोगों को बता दो कि सूरिकुमार यादो असी रनों के पर पहुंच चुके हैं क्या इनकी सेंचुरी पूरी हो पाएगी मुश्किल है अल्मोस्ट नामुम्किन की तरह ये यॉरकर था लेकिन ड्राइब किया पॉइंट बाउंडरे के तरह दो फिल्डरों के पीच में से फिल्डर वहां गें के पीचे लेकिन रोकने मन नामुमकिन पॉइंट बाउंडरे के बाहर चौका मिल जाएगा बल्लेबास को धीमी गती की गें थी ओफ स्टम पर यॉरकर डालने का प्रियास कर रहे थे बेरेंड ओफ अपने फ्रंट फूट को सामने की तरफ निकाल के सूरी कुमारियादों ने इस गेंड को पॉइंट बाउंडरी के ठीक बगल से खेल दिया डी पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए सुन्दर टाइमिंग बहतरी इंप्लेस्मेंट चार रन्स, 194 चार विक्टो के बाद भारत का शॉट था दोस्तो बहुत खुप सूरट और इतना सुन्दर शॉट था कि जितनी हम तारीफ करेंगे इस शॉट के उतनी ही कम रहेगी जहां ये अगली गेन तीसरी धीमी गती की गेन इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस की नाराच छोड़ती भी गेन विकेट कीपर जॉश इंग्लिश के दस्तानों में ने मैथिवेड के दस्तानों में आखरी की तीन और गेन्दे रह गई हैं बाकी बाटिंग क्रीज के उपर सूर्य कुमार यादो जो हैं दोस्तों वो मौझूद नजर आ रहे हैं और ये बाया हाथ से बेरेंड ओफ लेकर आ रहे हैं गेन बाजी में प्राइड के उपर जो मौझूद नजर आ रहे हैं सूर्य कुमार यादो हैं बैर अडॉफ की आख्री की तीन और गेंदे और अंगली तीन और गेंदों के उपर बैटिंग में सूर्य कुमार यदो, इनको चाहिए 20 run टीम को चाहिए 15 run और ये सूर्य कुमार यादो, चोथी गेंद का सामना करेंगे, धीमी गती की गेंद थी, बहुत उंची गेंद को उ अरन हार्डी मिडॉन की तरफ दोड़के जाके लॉंग ओन बाउंडरी के पास ये कैच पकड़ा है और अस्ट्रेलिया को इस मैच के अंदर थोड़ा बहुत कमबाक करा दिया है अरन हार्डी ने और जेसन बेरंडॉफ ने धीमी गती की गेंती ओस्टम पर बल्लेबाज ने पूरी ताकत लगा के मारने की कोशिस करी लॉंग ओन बाउंडरी के उपर से लेगिन जो लॉंग ओन बाउंडरी मिडॉन पर जो फिल्डम मौजूद है उन्होंने हार नहीं मानी अंत तक दोस्तों गेंद के पीचे भागते रहे और आखिरकार इस कैच को पकड़ कर ही मान दोस्तों भारत ने 194 रनों के उपर गवा दिया है अपना ये पांचवा विकेट नए बलेबाज अक्षर पटेल आ रहे हैं सूरी कुमार यादो आज के इस मैच में एक बहतरीन 80 रनों की पारी खेल कर आउट होकर वापस जा रहे हैं पाविलियन नए बलेबाज जो आ रहे हैं बलेबाजी करने के लिए वह आबाते वे नज़रा रहे हैं हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे दोस्तों 17 गेंदो के 45 रनों की जो भागेदारी थी वो अब समाफ्त हो चुकी है ने बलेबाज अक्षर पटेल और रिंकू सिंग नज़रा रहे हैं 14 गेंदों में 15 रनों क साइड करेंगी कि कौन जीतेगा इस मुकाबले को औस्ट्रिया या फिर दोस्तों भारत जहां पर आखरी की आप लोगों को दो और गेंदे जो हैं सोवर में मौजूद नज़रा रही हैं सब्सक्राइब करें तोस्तों आप लोग भी सब्सक्राइब करने के बाद लाइक कर रहे हैं ये शॉट बॉल थी और अक्षा पटेल ने बहुत ही आराम से फाइन लेक बाउंडरी की तरफ फिल्क किया है चरते कि इस गेंद को फाइन लेक बाउंडरी का फिल्ड अफील करके थ्रो कर पाता है इन दोनों बल्ले बाजों ने एक रन और ले लिया है भाकर तो उस्ट्रेलिया ने 208 रन बनाये थे 20 सोवरों में तीन विक्टो के नुकसान के बाद भारत उसके जवाद में अब तक आप देख सकते हैं 195 बना चुका है अब 13 गेंद में 14 रनों की आवश्यक्ता है मैं इसी चीज की बात कर रहा था कि अगर कोई कमबाक करा सकता है उस्ट को यह धीमी गती की गेंद ऑफ स्टम पर थी सामने आपको स्ट्राइक के उपा बल्ले बाज जो थे दोस्तों रिंकु सिंग थे रिंकु ने इस गेंद के उपा कट मारने का प्रयतन केवल किया भर लेगन गेंद बल्ले पर ठकरा के सीधा बैक्वर्ड पॉइंट के पास प 95 विक टोक नुकसान के बाद 18 उवरो का खेल समाफ्त हो गया है इस माच में दोस्तों नौ का टार्गेट था भारत अब 195 बना चुका है आखरी की 12 गेंदों का खेल जो है दोस्तों और रह गया है बाकी इस माच में अगली 12 गेंदों के उपर अक्षर पटेल मौजूद ने जी हैां आखरी ओवर डाल सकते हैं क्योंकि उनके ही दोस्तों एक ओवर रहे गए है बाकी उसके अलावा शाण अबट का एक ओवर रह गया बाकी देखते हैं मारकास सिस्टैनस या शाण अबट को कप्तान देते हैं अगरा आखरी ओवर तक ये मैच जाता है तो मुझे out four filters outside the 30 yard circle instead of five if they fail to start the final over by the stipulated time, so दोस्तों पाँच फिल्डरों की जगा के उपर केवल चारी फिल्डर को रखा जा सकता है, अब Australia के लिए परिशानियों और बढ़ गई हैं और उपर से Nathan Ellis ने ये पहली ही गेंद वाइड बॉल का इशारा कर दिया है, दीमी गती की गेंद आस्टम के बाहर अंपायर ने वाइड करा दिया इस पहली ही गेंद को, तो दोस्तों समय से आप लोगों को Australia के टीम जो है पारी को समाफ्त नहीं कर पाईए और इसी वज़े से आस्ट्रेलिया के उपर पेनल्टी लगा दी गई है, केवल चारी फिल्डर्स जो हैं अब तीज गच के घेरे में, तीज गच के घेरे के बाहर रह सकते हैं, और पांचवा फिल्डर को अब अंदर बुला लिया गया है, तो ये अब आसान हो चुका है, भारत ये बल्ले बाजों के लिए और बड़े बड़े शॉट्स खिलना है, ये वाइड के बाद, भारत को अभी 13 रनों की आवशकता 12 गेंदों के उपर, नेथन एलिस भागे, पहली गेंद लेकर दुबारा से, धीमे धी में कदमों से अंपायर को पार करके ये एक और आस्टम के वाहर, लेंद डिलिवरी इंसाइड एच, लेगिन जमीन के सारे विकेट कीपर के पास गेंद पहुंची, विकेट कीपर वेड ने इस गेंद को फील्ड करके वापस गेंद बाज, एलिस के पास पहुंचा दिया, 196, पांच विक टोकनों के पार के बाद भारत 18 ओवर्स और एक गेंद की समाफ्ती पार, आप लोग भी सब्सक्राइब करें दोस्तों चैनल को इंतिजार किस चीज़ का कर रहे हैं आप, किरपा करके आप सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को, नोटिफिकेशन के बटम को दोस् नेथन एलिस दोड़ना शुरू कर रहे हैं इस वर की अगली गेंद को लेकर आने के लिए, शौट बॉल अतरिक तुछाल, किनारा छोड़ती भी गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में, बल्ले बाद हैरान हो गए, हक्का बक्का हो गए, कहां खिरकार उनके साथ हुआ तो हुआ क्या, लेकिन की नारा छोड़ती भी गेंद विकेट कीपर के पास पहुँची, और विकेट कीपर ने बड़े आराम से इस गेंद को फील्ड कर लिया, भारत 1965, 182 गेंदों के बाद, एलिस की चार और गेंदे मौजूद, यहां अक्षर पटेल को स्ट्राइक हमें सीधा फिल्डर मौजूद, मारकस स्टोइनस के हाथों में, और रन लेने का कोई मौका ने सोबर की, तीसरी गेंद के उपर भी, एक और डॉट बॉल, स्कोर होता हुआ बढ़कर 1965 विक टोके नुकसान के बाद, आप लोग सब्सक्राइब कर दीजेगा दोस्तों चैन 9999 लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है, तो आप में से कोई भी एक और मित्र जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजे और फिर अपना अपने नाम कॉमेंट बॉक्स में लिखिये, शॉट गें थी, बल्ले बाद ने हलके हाथों से पॉइंट की तरफ खेला, एक रन पर दूर हैं, तो फटा-फट आप में से एक और मित्र जो हैं, वो सब्सक्राइब कर दीजेगा, और लाइक करन ना बुलेगा इस वीडियो को, आए आखरी की दो गेंदों के उपर, रिंकु सिंग मौजूद, क्या भारतिया टीम के बल्ले बाद, रिंकु सिंग, अगली पहतरी, इन शॉट, कनेक्ट हो गया बल्ले पे, और गेंजाती वी लॉंग ओफ बाउंडरी के बाहर, चार रंस के लिए, ये कहते हैं, दोस्तों, टाइमिंग और पावर, बिल्कु सीधा शॉट एक लेंथ डिलिवरी थी, रिंकु ने फ्रेंट फुट पर आके सामने की त ठीक बाई तरफ से उठाका खेल दिया, और गेंजाती वी लॉंग ओफ बाउंडरी के बाहर, सुन्दर शॉट चार रंस के लिए, रिंकु के बल्ले सातावा, ये तीसरा चौका, भारत पहुंचती वी, यहाँ पर दोस्तों, एक रंण, पांच विक टोक नुकसान के बाद 18.5 गेंदों के समाफ्ती पर, जीतने के लिए अब 7 गेंदों पर, ये वला 8 रंणों की आवश्यकता, अगर इस ओवर में रिंकु सिंग खेले होते हैं, तो भारत ये मैच जीत गया होता इसी ओवर में, लेकिन खेर, भारत ने 200 रंण पूरे कर लिए हैं, उस चौके के परी गेंद पर सिंगल लेना होगा इनको, जी हाँ, शौट बॉल थी, पुल किया, स्क्वेल लेक बाउंडरी के तराफ आसानी के साथ, बड़े ही 200 दिमाग के साथ खेलते हैं, रिंकु सिंगल ले लिया है, और सिंगल के साथ स्ट्राइक इनों ने अपने पास ही रखी है, भारत को अब केवल और केवल 6 गेंदों में 7 रणों की आवशक्ता, रिंकु सिंग ने 10 गेंदों में कुल मिला के अब तक 17 रण जो हैं, वो बनाए हैं, और दूसरी तरा फक्षर पटेल ने 5 गेंदों के उपर अब तक 2 रण्स बनाए हैं, नेथन एलिस का ये जो चौथा ओवर था, वो समाफ्त हो चुका है, आखरी ओवर के लिए दोस्तों जो कप्तान लेकर आ रहे हैं, गेंद बाजी में, उसके उपर अभी ध्यान दिया जा रहा है, जी हाँ, कप्तान ने शान आंथनी आबट को आखरी ओवर दिया है, क्या ये 7 रन बचा पाएंगे, मुझे रिंकु सिंग के सामने, अगर कोई और होता तो साइद एक समय को हम और आप मान सकते थे, कि साइद आपको 7 रन बच जाए, लेकिन क्योंकि दोस्तों रिंकु सिंग एक बहुत खतरना खिलाडी हैं, टी 20 क्रिकेट के और भी जादा खतरना खिलाडी हैं, दोस्तों मुझे न तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो, और ये आखरी ओबर की शिरुवात, पहली गेन लेके चलने के लिए त्यार नजर आ रहे हैं, दोस्तों आखरी ओबर में गेन बाज जो हैं, वो शान अंथनी आबट, रिंकु 10 गेन दे 17 रन बना का खेल रहे हैं, और ये शान अंथनी आबट, चौथे ओबर की पहली गेन दाती हुई, रिंकु सिंग एक बार फिर दोस्तों भारती टीम के लिए क्या ये गेम को कर पाएंगे फिनिश, एशन गेम्स में बहुत सारे गेम्स इन्होंने फिनिश किये थे लीजिए, पहली ही गेन थी, शौट आफ स्टम क बल्ले सातावा भारत, 206, 5 विक्टो के नुकसान के बाद, 19.01 एक गेन की समाफ्ती पार, उस्ट्रेलिया एक खिलाडियों ने अपने हाथ को सर पे रख लिया है, क्योंकि वह जानते हैं कि ये माच उनके हाथों से फिसल गया है, क्योंकि अब भारती टीम के एवल एक चौ का दूर है, इस माच को जीतने से, क्या दोस्तों भारती टीम इस ओवर की दूसरी ही गेन पे माच को कर पाएगी, फिनिश चलिए देखते हैं, शान आबट, दाए हाथ से दोड़ते हुए, उवद विकेट से ओस्टम के बाहर, गेन दो बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं, विकेट कीपर, इस गेन को फील्ड नहीं कर पाए हैं, और इन दोने ही बल्ले बाज उन्हें भाग कर ये, बाई के रूप में एक रन पूरा कर लिया है, तो अब जीत और नस्दीक, केवल दो रनों की आवश्यक था, लेकिन परिशानी ये भारत के लिए है कि स्ट्राइक जो है वो रोटेट हो गई है, स्ट्राइक आ चुकि अक्षर पटेल के पास, जो की पाँच गेंदों में केवल अब तक इस मैच में दो रन बना पाए हैं, आए ज़रा देखते हैं दोस्तों की अगली कुछ गेंदों के उपा कितने सारे रन्स जो हैं बनते हैं, और आस्ट इंक्रीस के उपा बल्ले बाज तयार, इस बीच शॉन अबट की ये गेंद, हवा में उठा कर मारा गया है, ये स्ट्रोक फिल्ड़ वहां मौझूद हैं और अक्षर पटेल ने यहां अपनी विकेट गवा दी है, गेंद बाज ने खुदी स्कैच को पकड़ लिया, शॉट इंसा कैच पकड़ने में काम्याब, भारत को लगता हुआ, ये बहुत ही गलत समय के उपर एक बड़ा विकेट, अक्षर पटेल छे गेंदों के उपर दू बना कर आउठो कर वापस जा रहे हैं, और अब परिशानी दोस्तों ये है, कि पहले की जमाने में, जब गेंद हव अगर हम देखेंगे तो भारती टीम के पास अब बल्लेबाजी बची नहीं है, क्योंकि अब बल्लेबाजी में आपको रवी बिश्नोई हैं, अर्शदीप सिंग हैं, प्रसित कृष्णा हैं और मुकेश कुमार हैं, कप्तान ने रवी बिश्नोई के उपर भरुसा दिखाय मुझे लगता है कि यहाँ पर कप्तान को दूसरे बल्लेबाज अर्शदीप सिंग को भेजना चाहिए था, लेकिन आएए देखते हैं, कप्तान के भरुसे पर दोस्तो आपको रवी बिश्नोई खड़े उतरते हैं, या फिर नहीं उतरते हैं, आखरी की तीन गेंदे, भार गेंद करने के लिए गेंद बाज, शौन आबट तयार नजर आ रहे हैं, विकेट कीपर जो मैथ्यू वेड हैं, ऐसा लग रहा है कि दोस्तों उन्होंने गलफ्स खोल दिये हैं, और गलफ्स खोलने के बाद, आप लोगों को बता दे कि दूसरे जो विकेट कीपर हैं, जॉ आपर पूरा का पूरा प्रेशर, दाय हाथ से आबट दोड़े, और शौट अफ लेंद के इनके उपर पुल मारने की कोशिस, और गेंदो बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं, और ये बाई के रूप में ऐसा लग रहा है कि इन दोनों ही बल्ले बाजुने एक रन पूरा कर जाएगी क्योंकि दोनों ही बल्ले बाजुने यहाँ पर एक रन लेने की कोशिस में नौन स्ट्राइकर एंड के उपर गेंद बाज ने आपर स्टम स्कोड आया है, यानि कि एक रन भले ही लेने की कोशिस में आपको आउट हो गए, लेकिन स्ट्राइक जो है वो बदल चु अब दोस्तों दो गेंदों के उपर भारत को दो रनों की आवश्रकता चाहिए, और मुझे लगता है कि यहाँ पर रिंकु सिंग के पास स्ट्राइक है तो कुछ भी हो सकता है, बस यहाँ से अगली दोनों ही गेंदों के उपर अगर अगली गेंद के उपर ना लगे रन, तो आखरी गेंद के उपर भी अपने पास ही स्ट्राइक रखें कई ऐसा ना हो, यह मुकाबला दोस्तों आप लोगों को ड्रॉ हो जाए और सूपर ओवर हो जाए, हो सकता है ऐसा, क्योंकि आप लोगों को जिस तरीके का मैच रहा है, एक समय को लग रहा था कि भारत तो दोस्तों नौरन चेस कर पाएगा, फिर लगा कि दोस्तों आस्ट्रेलिया इस मैच को आसानी के साथ जीच जाएगा, और अब आप देख सकते हैं मैच के अंदर आस्ट्रेलिया वापस कमबाग कर चुका है, और इस ओवर में पहली गेंद पे वो कहिए कि चौका आ गया अगर वो चौका नहीं आया होता, तो साइद आपको भारते टीम इस मैच में आप लोगों को ये मैच हार भी सकती थी, चलिए रिंकु सिंग के पास स्ट्राइक मौजूद, आखरी की दो गेंदे हैं, बैटिंक्रीस के पर दोस्तों रिंकु सिंग, जो की 12 गेंदों के उप को निकाल दिया है, और केवल एकी गलफ के साथ दोस्तों खेल रहे हैं, फील्ड में एक लॉंग ओन, एक मिर्फिट, एक स्क्वेर लेक और एक डीप कवर, ये है फिल्डिंग की सजावट, पीछे का फाइनले का एरिया, थर्ड मिन का एरिया पूरी तरीके से खाली, और य स्टीविन स्मित ने इस गेन को फ्रो किया है, स्ट्राइकर, नॉन स्ट्राइकर एंड पे, और एक और विकेट ऐसा लग रहा है कि दोस्तों आउट हो गए हैं, लेकिन मैच ड्रॉ हो चुका है यहाँ पे, छॉट अफ लेंड डिलिवरी थी, पुल कर दिया था इस बार इस सिंग थोड़े से शॉट रह गए हैं, आईए देखते हैं कि क्या यह रन आउट हैं, जी हाँ यह बिलकुल रन आउट हो गए हैं, आप देख सकते हैं बल्लेबास का बल्ला थोड़ा सा दूर रह गया है, और इसी बीच आखरी विकेट भी अब आने जा रहा है, यानि कि आ आप लोगों को इस मैच के अंदर लगातार ट्विस्ट पे ट्विस्ट आए जा रहे हैं, अब आखरी बल्लेबास मुकेश कुमार आ रहे हैं, और अभी स्ट्राइक जो मौझूद नजर आ रही है, वो रिंकु सिंग के पास ही है, यानि कि रिंकु सिंग 13 गेंदों के उप 22 रिंज बना का खेल रहे हैं इस मैच में, मैच अभी खतम नहीं हुआ है, आप लोग सब्सक्राइब कर दीजे दोस्तों चैनल को, क्योंकि अगर आप में से एक और मित्र कर देगा सब्सक्राइब, तो 12,51,000 सब्सक्राइबर्स पहुंच जाएंगे, तो आप लोगों में स फटा-फटीक और मित्र जो हैं दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कॉमेंट बॉक्स में दोस्तों जल्दी से बताएए कि किसको सपोर्ट कर रहे हैं आप, भारत या फिर औस्ट्रेलिया को, आईए देखते हैं दोस्तों इस आ केवल और केवल समय ही बताएगा, रिंकु सिंग 13 गेंदों के उपा, 22 रनों के उपा मौझूद स्कोर्स बराबर हो चुका है, माथ्यू वेड इसमें समय ले रहे हैं दोस्तों फील्ड को लगाने में क्योंकि वो जानते हैं कि रिंकु सिंग का फेवरेट इलाका है, डीप पे भी छक्का मार सकते हैं, लेकिन बड़ा ही मुश्किल होता है, इसमें पैट्स को खोल दिया है मुकेश कुमार ने, यानि कि दोस्तों बिना पैट्स के ही दोड़ेंगे, आसानी होती है दोस्तों बिना पैट्स के दोड़ने में, तो आखरी गेंद आने जा रही है और य एक mid-on, एक mid-off, एक long-off और एक long-on boundary पे फिल्ड़ मौजूद, 209 रनों की आवश्चक्ता थी भारत को, भारत ने ऐस्ट्रेलिया की बराबरी कर ली है, श्रान अबड दोड़ना शुरू कर रहे हैं इस उबर की आखरी गेन, पारी की आखरी गेन, और यह आखरी गेन के उपर रिंको सिंग मौजूद है, स्ट्राइक पे, रिंको ने इसी बीच इस गेन को हवा में उचा उठा दिया है, पीछे फिल्ड़ मौजूद है, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि गेन long-on boundary के बाहर, सीधा सेकेंड टियर के उपर, और भारत को दोस्तों इन्होंने चे विक्टों से, दो विक्टों से, जीत दिला दी है, रिंको सिंग ने, ये मैच को दोस्तों चक्के के साथ भाट ये टीम को जो है, वो जीत दिला दी, बिल्कुल उपर की तरफ एक length गेन डाली गई थी, अपने front foot को बस हलका सा आगे की तरफ निकाल के, गेन बाज के सर के उपर से उठा का मारा था चक्का रिंको ने, और आप लोगों को बता दे कि गेन बाज शान आबट ने, वो नो बोल भी डाल दी थी, अगर आपको वो छक्का नहीं लगा होता, तो भी भारत ये match जीत गया होता, क्योंकि गेन बाज शान आबट से गलती हो गई और पाउन का थोड़ा सा आगे निकल गया, नो बोल के उपर छक्का लगाया रिंकु सिंग ने, और भारतीय टीम को दो विक्टों से इस मुकाबले के अंदर जीत दिला दी है, पाँच मुकाबलों की, यहाँ पर सीरीज में पहला मुकाबला भारतीय टीम ने, दो विक्टों से जीत लिया है, और आज के हीरो हैं भारते टीम के रिंकु सिंग 14 गेंदों के उपा 28 रंज बना के और उनके साथ मुकेश कुमार जो की नाबाद रहे सुनने के उपार आईए बात करते हैं इस मैच के बारे में दोस्तो पूरी तरीके से आज दोपहर में जब टॉस हुआ था तो टॉस भारते टीम के कप्तान सुरिकुमार यादो ने जीता था सुरी कुमार याद उने दोस्तों टॉस को जीतने के बाद पहले फैसला किया था कि उनकी टीम करना चाहती है पहले बल्ले बाजी नहीं गेंद बाजी तो भारतिय टीम के कप्तान ने गेंद बाजी का फैसला तो चुन लिया था जब बल्यबाजी करने दोस्तों इस मैच के अंदर भरतीए टीम के सामने Austrelia की टीम उतरी तो Austrelia की टीम की तरफ से इस मैच में बहुत कमाल की बल्यबाजी देखने को मिली आस तोर से दोस्तों आप लोगों को इस मैच के अंदर जोश इंग्लिश ने अमनी पहली इंटरनेशनल सेंचुरी लगाई और उनके साथ दोस्तों इस मैच के अंदर स्टीविन स्मित ने हाफ सेंचुरी की पारी खेली स्मित ने 41 गेंदों के उपा 52 रंस बनाएं स्मित के साथ मैथ्यू शॉट ने 11 गेंदों के उपा 13 रंस बनाएं साथ रं मुफ्त में मिले जिसमें 4 वाइड एक नोबॉल और दो लगबाई के रूप में रंस मिले पीस ओवरों में 208 बनें आज उस्ट्रेलिया के तीन विक्टों के नुकसान के बाद फॉल अफ विकेट्स के इंदर 31 रंज पे पहला विकेट 161 पे दूसरा विकेट और 180 पर 30 रा विकेट गेंदबाजी में अर्शदीप सिंग ने 4 ओवर में 41 रंज दे के कोई विकेट नहीं निकाला प्रसिद कृष्णा ने 4 ओवर में 50 रंज दे के एक विकेट निकाला अक्षर ने 4 ओवर में 32 दे के कोई विकेट नहीं निकाला बिश्नोई ने चार में चौवन देके एक विकेट निकाला मुकेश ने चार में बीस देके कोई विकेट नहीं और पावर प्ले में आप लोगों को 40 रंस बनाएं भारतिय टीम के सामने और अस्ट्रेलिया ने और अपने बीस ओवर में 208 रंस तीन विक्टो के नुकसान के बाद जब भारत पीछा करने उतरी दोस्तों आप लोगों को 209 रंस बनाएं फिर इनके साथ गायक वर्ड ने कोई रन नहीं बनाया बिना कोई गेंद खेले ही आउट हो गए इस मैच में और फिर आप लोगों को नमबर 3 के उपर उतरे बाएं हाथ के इशान किशन ने हाफ सेंचुरी लगाई 49 गेंदो के उपर 58 रंस बनाएं दो चौके पांच छके शामिल थे इशान किशन की बल्ले बाजी में इशान किशन के बाद आए सूरी कुमार यादो तेज तरार पारी 42 गेंदो के उपर 80 रंस बनाएं सूरी कुमार यादो ने बहुत जबरदस पारी थी दोस्तों नो चौके दो चक्के लगाए इस माच में सूर्या ने और इसके बाद आय तिलग वर्मा 10 गेंदों के उबर 12 रन और फिर रिंकु सिंग का जो वो चक्का लगाया इन्होंने दोस्तों वो काउंट नहीं होगा वो इसलिए काउंट नहीं होगा क्योंकि आपको गेंद बाज न सिंकु ने चार चौके अक्षर पटेल दो रन छे गेंदों पे विष्णोई एक गेंद पे खाता तक नहीं खोल पाए और रंत में दोस्तों अर्शदीप सिंग ने खाता नहीं खोला मुकेश कुमार ने भी खाता नहीं खोला और अस्ट्रेलिया ने 14 रन मुफ्त में दिये 12 वाइड एक नोबॉल और एक पाई के रूप में पॉला विकेट्स पहले विकेट 11 दूसरी विकेट 22 तीसरी विकेट भारत के 134 चौती 155 वी 194 चटी 207 साथ वी 207 आठ वी 208 गेंद बाजी में स्टॉइनस ने तीन ओवर में 36 देके कोई विकेट नहीं निकाला एलिस ने चार में 46 देके कोई विकेट नहीं निकाला सांगा ने चार में 47 देके दो विकेट निकाला पावर प्ले में तेरे सर्ट रंज जो हैं वो कुल मिला के इस माच के अंदर जो हैं वो बनाए भारत ने और 19 ओवर 5 गेंदों में भारत ये टीम ने इस मुकाबले को 215 बनाके 215 क्या 29 रन बनाके इस मैच को जीत लिया क्योंकि आखरी जो छक्का मारा था रिंको सिंग ने वो काउंट नहीं हुआ लेकिन रिंको सिंग का जो वो शॉट था विनिंग शॉट वो बड़ा जबरदस्ता बिलकुल सीधा तीर की तरह उन्होंने गेंद को लगाया थ लोंग ओन बाउंडरी के उपर छक्के के लिए दोस्तों आज के प्लेयर ऑफ दे मैच सूरे कुमार यादो 22 गेंदो में आस सीरनों की पारी की वज़े से बहतरीन पारी थी आज और भारत अभी पांच मुकाबलों की सीरीज में पहला मुकाबला जीत चुका है अब दोस्त मुकाबला 28 तारी को गोहाटी में साम 7 बजे से फिर 1 दिसंबर सुक्रुवार को दोस्तों खिला जाएगा राइपूर 36 गड में साम 7 बजे से मुकाबला 4 टी 20 और पांचवा और आखरी मैच रविवार अगले रविवार को खिला जाएगा दोस्तों साम 7 बजे से ने जो है दोस्तों वो जीत दर्ज करी आज ऐस्टेलिया के खिलाब 22 गेंदों में 32 की आवशकता भारतिय टीम को सुरी कुमार यादो ने आज बिलकुल फ्रंट से लीड किया है कप्तान ने और आज जिस तरीके की बलेबाजी सुरी कुमार यादो ने की है कुछ ऐसी ही बलेबाजी भारतिय फैंस को वरल्ड कप के फाइनल में थी लेकिन ये लिजिए तीसरी गेंद सुरी कुमार यादो ने एक बार फिर से उठा का मारा मिर्वगट बाउंडरी पे फिल्डा मौचूद नहीं है अगर होते भी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि गेंद उनके उपर से निकल जाती एक और छक्का चौथा छक्का सूरी कुमारियादो के बल्ले से ये गुलेंद पर डाली वी गेंद थी लिक्स्टम के उपर सूरी कुमारियादो ने अपने फ्रंट फूट को सामनी की तरफ निकाला और लॉंग ओन बाउंडरी और मिर्वगट बाउंडरी के बीच में से उठा का मार दिया और गेंद सीधा दर्शकों के इंदर जाती वी छेरनों के लिए दर्शकों में दोस्तों हर्शो उलास का माहौल नजराता वाट अतर मिटर लंबा चक्का यहाँ सूरी कुमारियादो के बल्ले से आता और दर्शकों में एक बहतरीन कैच पकड़ा गया है वहाँ ग्राउंड स्टाफ के द्वारा खुशी का ठिकाना नहीं है दोस्तों वहाँ पे ग्राउंड स्टाफ का यह कैच पकड़ने के बाद यह इस ओवर की चौती गेंद काटिंग पे सूरिया और यह धीमी गती की शौट अफ लेंड डिलिवरी इस बार अपर कट किया है और गेंद जाती वी शौट थर्ड मन के उपर से डीप थर्ड मन बाउंडरी के बाहर एक टिपा दो टिपा और एक और चौका और यह दो गेंदों के उपर अब कुल मिलाके 10 आ चुके हैं इस ओवर में कुल मिलाके 16 आ चुके हैं जिसमें 6-4-10 पहली गेंद पे चौका दो वाइड आये थे और 16 रनों के साथ भाड़ते टीम इस ओवर के बाद अब 20 गेंदों में केवल 22 रन सूर है यह मैच जीतने से सूरे कुमार यादो का बला अगर इसी तरीके से फाइनल्स में भी चल गया होता तो दोस्तो विशो का भी भारत में ही रहता है लेकिन 20 गेंदों में 22 के अबावशकत है दोस्तो 5 ती 20 मुकाबलों की सीरीज में भारते टीम इस मुकाबले को जीतने से केवल 22 रन्स दूर नजर आती भी नेथन एलिस की पाँचवी गेंदाने जा रही है बाटिंग में दोस्तो सूरी कुमार यादो 38 गेंदों में 75 रनों के उपर यह अगली गेंद के उपर बहुती रक्षात्मक तरीके से शॉट आफ रेंड डिलिवरी थी पुल किया अच्छे अंदाज में लेकिन वहाँ फिल्डम मौजूद है मैथ्यू शॉट ने डीप से फिल्ड किया जब तक फिल्ड कर पाते मैथ्यू शॉट डीप से तक रिंकु सिंग और सूरी कुमार यादों ने भाग कर बड़ी तेजी के साथ आसानी के साथ ये एक रन पूरा कर लिया है भारत 188 रनों के पर पहुंचा चारविक टोकन हुकसान के बाद 16.5 गेंदों किसमाफ़ी के बाद आप सभी लोगों से गुजारी से कि आप सभी दोस्ते एक साथ मिलके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग ने सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो और नोटिफिकेशन के बटन को आप लोगों को दबाना ही दबाना है दोस्तों अगर आप ने नहीं दबाया है तो ये अगली गेंद लेके चल रहे हैं इन दो नहीं बल्ले बाजों ने एक और रंच वो पूरा कर लिया है, पेग रंच के साथ स्कोर होता हुआ बढ़कर 184 विक्टों के नुकसान के बाद, 19 गेंदों के उपर केवल 20 रंचों की आवशक था, भारते टीम को ये माच जीतने के लिए चाहिए, तो 18 गेंदे रह गई हैं बाकी केवल और केवल और 18 गेंदों के उपर 20 रंचों की आवशक था, इस मैच में केवल और केवल चाहिए, दोनों ही बल्ले बाजों ने, रिंकु सिंग और सुरी कुमार यादों ने मिलके दोस्तों आप देखेंगे, तो एक ने 49 गेंदों में 76 र तो तक आप लोग भी लाइक कर दीजेगा दोस्तों, अगर आप लोग ने वीडियो लाइक नहीं किया तो और सब्सक्राइब कर दीजेगा, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो बहरेंड ओफ नए ओवर की शुरुवात करने के लिए आ रहे हैं, अब बहर और यहां विकेट निकालनी पड़ेगा अगर इस मैच के अंदर दोस्तों बने रहेना है उस्ट्रिलिया को तो गेंदों के उपर यानि के रन अब ओल अल्मोस्त इस मैच के अंदर जो हैं दोस्तों चाहिए बेरंड ओफ की दूसरी गेंदारी है सूरे कुमार यादो के लिए और मैं आप लोगों को बता दो कि सूरी कुमार यादो असी रनों के पहुंच चुके हैं क्या इनकी सेंचुरी पूरी हो पाएगी मुश्किल है अल्मोस्त नामुम्किन की तरह यह यॉरकर था लेकिन ड्राइव किया पॉइंट बाउंडरे के तरह दो फिल्डरों के बीच में से फिल्डर वहां गेंट के पीछे लेकिन रोकने मन नामुमकिन पॉइंट बाउंडरे के बाहर चौका मिल जाएगा बल्लेबास को धीमी गती की गेंटी ओफ स्टम पर यॉरकर डालने का प्रियास कर रहे थे बेरेंड ओफ अपने फ्रंट फूट को सामने की तरफ नि इतनी हम तारीफ करेंगे इस शॉट के उतनी ही कम रहेगी जहां ये अगली गेंट तीसरी धीमी गती की गेंट इनसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस की नारा छोड़ती भी गेंट लिकेट कीपर जॉश इंगलिश के दस्तानों में मैथ्यू बेट के दस्तानों में आई की अप़र जो मवजूद नजरा रहे हैं सूर्य कुमार यादो हैं बेर अडौफ की आँकी की तीन और गेंट अर गेंट के उपर बैटिंग में सूर्य कुमार यादो इनको चाहिए 20 रंस टीम को चाहिए 15 रंस और ये सूर्य कुमार यादो चोथी गेन का सामना करेंगे धीमी गती की गेन थी बहुत उची गेन को उठा कमारा है और ये एक बहतरीन कैच अरन हार्डी के द्वारा जो कि मिडॉन पे खड़े थे दोड़ कर गए लॉंग ओन बाउंडरी के पास और ये एक सांदार सा कैच दोस्तो एक अन्बलीवबल कैच पकड़ते हैं वहाँ पर अरन हार्डी मिडॉन की तरफ दोड़के जाके लॉंग ओन बाउंडरी के पास ये कैच पकड़ा है और आस्ट्रेलिया को इस मैच के अंदर विल्डम मौझूद थे उन्होंने हार नहीं मानी अंत तक दोस्तों गिन के पीछे भागते रहे और आखिरकार इस कैच को पकड़ कर ही माने दोस्तों भारत ने 194 रनों की उपगवा दिया है अपना ये पांच वा विकेट नए बल्लेबाज अक्षर पटील आ रहे हैं सूरी क दोस्तों 17 गेंदों के 45 रनों की जो भागेदारी थी वो अब समाफ्त हो चुकी है नेबल लिबाज अक्षर पटेल और रिंकू सिंग नदर आ रहे हैं 14 गेंदों में 15 रनों की आवशक्ता रिक्वाइड रेट 6.43 का है अभी भारत ये मैच जीता नहीं है औस्ट्रेलिया अभी ये मैच जीता नहीं है कोई टीम अभी तक बाहर नहीं हुई है पूरा मैच बाकी है अभी क्योंकि आखरी की 14 गेंदे डिसाइड करेंगी कि कौन जीतेगा इस मकाबले को आस्ट्रिया या फिर दोस्तों भारत जहां पर आखरी की आप लोगों को दो और गेंदे जो ह लिए अगली गेंद तो यहांच से बेहरं डॉफ लेके चल रहे हैं यह शॉट बॉल थी और अक्षा पटेल ने बहुत ही आराम से फाइन लेक बाउंडरी की तरह फिल्क किया है चरतेकि इस गेंद को फाइन लेक बाउंडरी का फिल्ड अफील करके थ्रो कर पाता है इन द 13 गेंद में 14 रनों की आवश्यक्ता है मैं इसी चीज की बात कर रहा था कि अगर कोई कमबाक करा सकता है उस्ट्रिया को तो वह जेसन बहरंडॉफ ही है और जेसन बहरंडॉफ ने दोस्तों टीम को कमबाक कराया भी है इस मैच में यह अगली गेंद लेकर आने के लिए हैं था यार आए देखते हैं जरा इस सोवर की अगली गेंद पर कहां खेलते हैं इस श्टार्ट को यह धीमी गती की गेंद ओफ स्टम पर थी सामने आपको स्ट्राइक के उपर बल्ले बाज जो थे दोस्तों रिंकु सिंग थे रिंकु ने इस गेंद के उपा कट मारने का प्र इस सोवर की समाफ्ती के बाद स्कोर होता वड़के 195 पांच विक्टो के नुकसान के बाद 18 उवरो का खेल समाफ्त हो गया है इस माच में तो 209 का टार्गेट था भारत अब 195 बना चुका है आखरी की 12 गेंदों का खेल जो है दोस्तों और रह गया है बाकी इस माच में अगली 12 गेंदों के उपर अक्षर पटेल मौजूद नेथन एलिस अपना आखरी उवर डालेंगे सवाल दोस्तों यह है कि ऐस्ट्रेलिया के लिए आखरी उवर कौन डालेगा Most Probably आपको Marcos Stoners जो है आखरी ओवर डाल सकते हैं क्योंकि उनके ही दोस्तों एक ओवर रह गए हैं बाकी उसके अलावा Sean Abbott का एक ओवर रह गया बाकी देखते हैं Marcos Stoners या Sean Abbott को कप्टान देते हैं अगर आखरी ओवर तक यह मैच जाता है तो मुझे लगता है कि दोस्तों आखरी ओवर जो है वो होने वाला है तो दोस्तों पांच फिल्डरों की जगह के उपर केवल चारी फिल्डर को रखा जा सकता है अब ऑस्ट्रेलिया के लिए परिशानियों और बढ़ गई है और उपर से नेथिन इलिस ने ये पहली ही गेंद वाइड बॉल का इशारा कर दिया है दीमी गती की गेंद ऑस्टम के बाहर अंपायर ने वाइड करा दिया इस पहली ही गेंद को तो दोस्तो समय से आप लोगों को आस्ट्रेलिया के टीम जो है पारी को समाप्त नहीं कर पाई है और इसी वज़े से आस्ट्रेलिया के उपर पेनल्टी लगा दी गई है केवल चारी फिल्डर्स जो है अब तीज गच के गेरे में तीज गच के गेरे के बाहर रह सकते हैं और पांचवा फिल्डर को अब अंदर बुला लिया गया है तो ये अब आसान हो चुका है भारत ये बल्ले बाजों के लिए और बड़े बड़े शॉट्स खेलना है ये व सिकेट कीपर वेड ने इस गेन को फील्ड करके वापस गेन बाज एलिस के पास पहुंचा दिया एक सो च्यानबे पांच विक टोकन उकसान के बाद भारत अठारा ओवर्स और एक गेन की समाफती पार आप लोग भी सब्सक्राइब करें दोसों चैनल को इंतुजार किस ची किनारा चोड़ती भी गेन विकेट कीपर के दस्तानों में बलेबाज हैरान हो गए हक्का बक्का हो गए कहां खिरकार उनके साथ हुआ तो हुआ क्या लेगन किनारा चोड़ती भी ये गेन विकेट कीपर के पास पहुँची और विकेट कीपर ने बड़े आराम से इस गेन क और फील्ड कर लिया भारत एक सुच्छी अन्वे पे पांच अठारा ओवर सो दो गेंदों के बाद एलिस की चार और गेंदे मौजूद यहां अक्षर पटेल को स्ट्राइक रिंकु सिंग को देनी होगी क्योंकि अक्षर पटेल ना तो यहां सिंगल ले पा रहे हैं ना बड़े शॉट लगा पा रहे हैं कहीं है मैच को फसाना दें अक्षर पटेल शॉट बॉल ड्राइव किया कवर की दिशा में सीधा फिल्डर मौजूद मारकस स्टोइनस के हाथों में और रन लेने का कोई मौका ने सोवर की तीसरी गेन के उपर भी एक और डॉट बॉल कोर होता हुआ बढ़कर 196 पांच विक्टो के नुकसान के बाद आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तो चैनल को क्योंकि अगर आप मेंसे एक और मित्र हमारे चैनल को कर देगा सब्सक्राइब तो हम लोग पहुँँ जाएंगे दोस्तों कुल मिला कि आप लोगों को बता दें 12,50,000 सब्सक्राइबर्स पर 12,99,999 लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है तो आप मेंसे कोई भी एक और मित्र जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर अपना अपने नाम कॉमेंट बॉक्स में लिखिये शौट गें थी बल्लेबाज ने हलके हाथों से पॉइंट की तरफ खेला एक रन के लिए स्ट्राइक रोटेट अब आखरी की दो गेंदे रह गई है बाकि रिंको सिंग के पास स्ट्राइक वापस आ गई है मैं आप लोगों को बता रहा था कि आप फटा फट सब्सक्राइब कीजिए दोसों चैनल को क्योंकि हम लोग 12,50,000 सब्सक्राइबर्स पहुंचने में केवल एक सब्सक्राइबर दूर है तो फटा फटा आप में से एक और मित्र जो हैं वो सब्सक्राइब कर दीजेगा और लाइक करना बुलेगा इस वीडियो को आए आखरी की दो गेंदों के उपर रिंको सिंग मौजूद क्या भारती है टीम के बल्लेबाज रिंको सिंग अगली दो गेंदों पर दो छख्क्य मार के मैच को यही कर देंगे समाफ अगली गेंद नेथन एलिस दोड़ने के लिए तैयार बाय हाँत के रिंको सिंग के लिए एलिस जो की 43 रन्स अब तक दे चुके हैं और ये लगा बहतरी इन शॉर्ट कनेक्ट हो गया बल्ले पे और गेन जाती वी लॉंग ओफ बाउंडरी के बाहर चार रंस के लिए ये कहते हैं दोस्तों टाइमिंग और पावर बिल्कुल सीधा शॉट एक लेंथ डिलिवरी थी रिंकु ने फ्रेंट फुट पर आके सामने की तरफ गेन बास के ठीक बाई तर जीतने के लिए अब साथ गेन्दों पे केवल आर्ट रनों की आवश्चकता अगर इस ओवर में रिंकु सिंग खेले होते हैं तो भारत ये मैच जीत गया होता इसी ओवर में लेकिन खेर भारत ने 200 रन पूरे कर लिया हैं उस चौके के साथ ही आखरी गेन पे सिंगल लेना भारत को अब केवल और केवल 6 गेन्दों में 7 रनों की आवश्चकता रिंकु सिंग ने 10 गेन्दों में कुल मिला के अब तक 17 रन जो हैं वो बनाए हैं और दूसरी तरह फक्षर पटेल ने 5 गेन्दों के उपर अब तक 2 रन्स बनाए हैं नेथन एलिस का ये जो चौथा ओ जी हाँ कप्तान ने शान आंथनी आबट को आखरी ओबर दिया है क्या ये 7 रन बचा पाएंगे मुझे लगता ने कि दोस्तों आपको ये 7 रन बचा पाएंगे और वो भी रिंकु सिंग के सामने अगर कोई और होता तो साहिद एक समय को हम और आप मान सकते थे कि साहिद आ आखरी ओबर शुरू होने जा रहा है तब तक आप लोग सब्सक्राइब कर दीजेगा दोस्तों चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक कर दीजेगा इस वीडियो को अगर आपने पता कि इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो और ये आखरी ओबर की श ये टीम के लिए क्या ये गेम को कर पाएंगे फिनिश एशन गेम्स में बहुत सारे गेम्स इन्होंने फिनिश किये थे लीजिए पहली ही गें थी शॉट ऑस्टम के उपा पॉइंट के उपर से उठा दिया फिल्डर 30 गज के घेरे में डीप पॉइंट पे कोई फिल्डर मौ अपती पार उस्ट्रेलिया एकिलाडियों ने अपने हाथ को सर पे रख लिया है क्योंकि वह जानते हैं कि ये माच उनके हाथों से फिसल गया है क्योंकि अब भारतिय टीम के एवल एक चौका दूर है इस माच को जीतने से क्या दोस्तों भारतिय टीम इस ओवर की दूसरी ह माच को कर पाएगी फिनिश चलिए देखते हैं शान आबट दाइहाथ से दोड़ते वे उवद विकेट से ऑस्टम के बाहर गेंदो बल्ले के बीच कोई संपर्ग नहीं विकेट कीपर इस गेंद को फील्ड नहीं कर पाए हैं और इन दोने बल्ले बाज उने भाग कर ये ब बना पाए हैं आए जड़ा देखते हैं दोस्तों की अगली कुछ गेंदों के उपा कितने सारे रंज जो हैं बनते हैं और आस्ट्रेलिया के कप्तान जो हैं उन्होंने स्ट्राइक जो है वो रोटेट करने का मौका दे दिया ये एक भारी गलती हो गए इन से तीसरी गेंद शान अबट लेके चल रहे हैं बैट इंक्रीस के उपर बल्लेबाज तयार इस बीच शान अबट की ये गेंद हवा में उठा कर मारा गया ये स्ट्रोक फिल्डर वहां मौझूद है और अक्षर पटेल ने यहां अपनी विकेट गवा दी है गेंद बाज ने खुदी स्कैच को पकड़ लिया शौट बाल थी अक्षर पटेल के लिए शान अबट ने ये धीमी गती की शौट अफ लेंड डिलिवरी डाली थी पुल मारने की कोशिस कर रहे थे बल्ले के बिल्कुल निचले हिस्से पर टकराया अक्षर पटेल के और गेंद बास पीछे की तरह भाग कर एक बहुत ही आसान सा कैच पकड़ने में कामयाब भारत को लगता हुआ ये बहुत ही गलत समय के उपर एक बड़ा विकेट अक्षर पटेल 6 गेंदों के उपर 2 बना कर आउट होकर वापस जा रहे हैं और अब परिशानी दोस्तों ये है कि पहले की जमाने में जब गेंद ह अगर हम देखेंगे तो भारती टीम के पास अब बल्लेबाजी बची नहीं है क्योंकि अब बल्लेबाजी में आपको रवी बिश्नोई है अर्शदीप सिंग है प्रसित कृष्णा है और मुकेश कुमार है कप्तान ने रवी बिश्नोई के उपर भरोसा दिखाया मुझे ल और शक्ता मैच दोस्तों बिल्कुल रोमान चक हो चुका है और क्या इस रोमान चक्ता में रवी बिश्नोई दोस्तों आके एकाच चोके लगा के भारते टीम को जीत दिला पाएंगे चलिए देखते हैं क्योंकि अगली गेंद करने के लिए गेंद बास शौन आबट तयार नदर आ रहे हैं विकेट कीपर जो मैथ्यू वेड हैं ऐसा लग रहा है कि दोस्तों उन्होंने गलफ्स खोल दिये हैं और गलफ्स खोलने के बाद आप लोगों को बता दे कि दूसरे जो विकेट कीपर हैं जॉश इंग्लिश उनको इन्होंने विकेट कीपिंग थमा दी है यहाँ पर पूरा का पूरा प्रेशर दाइहाँ से आबट दोड़े और शॉट अफ लेंग के उपर पुल मारने की कोशिस और गेंदो बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं और यह बाई के रूप में ऐसा लग रहा है कि इन दोनों ही बल्ले बाजुने एक रन पूरा कर लिया ह जी नहीं यहाँ पर लग रहा है कि दोस्तो नॉन स्ट्राइकर एंड के उपर जो हैं वो रवी बिश्णोई रनाउट हो गए हैं लेकिन अथी चीज़ यह है कि दोस्तो इसे में स्ट्राइक जो है वो बदल जाएगी च्योंकि दोनों ही बल्ले बाजुने यहाँ पर एक र है और रनाउट होकर रवी बिश्णोई वापस जाते वे पवेलियन एक गेन के उपर बिना कोई रन बनाएं यानि कि अब दो गेंदे रह गई हैं स्ट्राइक आपको रिंकु सिंग के पास मौजूद है नए बल्ले बाज आपको अर्शदीप सिंग आ चुके हैं अब दोस आसी स्ट्राइक रखें कई ऐसा ना हो कि ये मुकाबला दोस्तो आप लोगों को ड्रॉ हो जाए और सूपर ओवर हो जाए हो सकता है ऐसा क्योंकि आप लोगों को जिस तरीके का मैच रहा है एक समय को लग रहा था कि भारत साइद ही दोस्तों नौरन चेस कर पाएगा फिर लगा कि दोस्तों आस्ट्रेलिया इस मैच को आसानी के साथ जीच जाएगा और अब आप देख सकते हैं मैच के अंदर आस्ट्रेलिया वापस कमबाग कर चुका है और इस ओवर में पहली गेन पे वो कहिए कि चौका आ गया अगर वो चौका नहीं आया होता तो सायद आपक के उपा 21 रंस बना का खेल रहे हैं रिंकू 12 पे 20 और कप्तान ने विकेट कीपर मैथ्यू वेड ने वही विकेट कीपिंग कर रहे हैं उन्होंने अपने एक गलफ को निकाल दिया है और किवल एक ही गलफ के साथ दोस्तों खेल रहे हैं फील्ड में एक लॉंग ओन एक मिर् की सजावट पीछे का फाइनले का एरिया थर्ड में का एरिया पूरी तरीके से खाली और यह अगली गेंड के उपा बल्लेबाज जो तयार नजर आ रहे हैं चौट अफ लेंड डिलेवरी शॉन अबट की बैटिंग क्रीज के उपर जो बल्लेबाज है वो है रिंको सिंग पुल कर दिया मिर्विकट बाउंडरी पे स्टीवन स्मित ने इस गेंड को फ्रो किया है स्ट्राइकर नॉन स्ट्राइकर एंड पे और एक और विकेट ऐसा लग रहा है कि दोस्तों आउट हो गए हैं लेकिन मैच ड्रौ हो चुका है यहां पे शॉट अफ लेंड डिलिवर है कि अर्शदीप सिंग थोड़े से शॉट रह गए हैं आईए देखते हैं कि क्या यह रन आउट हैं जी हां यह बिल्कुल रन आउट हो गए हैं आप देख सकते हैं बल्लेबास का बल्ला थोड़ा सा दूर रह गया है और इसी बीच आखरी विकेट भी अब आने जा रहा ह यानि कि आखरी गेन के उपर भारत को एक रनों की आवशकता तो अर्शदीप सिंग ने थोड़ी सी और जल्दबाजी दिखाई होती तो भारत यहां पर यह मैच यहीं जीत गया होता लेकिन दोस्तों मैच में अभी भी ट्विस्ट बाकी है अभी भी आप लोगों को इस मै मैच के अंदर लगतार ट्विस्ट पर ट्विस्ट आये जा रहे हैं अब आखरी बलेबाज मुकेश कुमार आ रहे हैं और अभी स्ट्राइक जो मौझूद नजर आ रही है वो रिंकु सिंग के पास ही है यानि कि रिंकु सिंग 13 गेंदों के उप 22 रंज बना का खेल रहे है इस मैच में मैच अभी खतम नहीं हुआ है आप लोग सब्सक्राइब कर दीजे दोस्तों चैनल को क्योंकि अगर आप में से एक और मित्र कर देगा सब्सक्राइब तो 12,51,000 सब्सक्राइबर्स पहुंच जाएंगे तो आप लोगों में से फटा-फटी और मित्र जो हैं दो दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को वीडियो को लाइक कर दीजे और कॉमेंट बॉक्स में दोस्तों जल्दी से बताएए कि किसको सपोर्ट कर रहे हैं आप भारत या फिर आस्ट्रीलिया को आईए देखते हैं दोस्तों इस आँख्री गेंद के उपर जो कि शौन आबट करने जा रहे हैं मुकेश कुमार जो कि आँख्री बल्लेबाज हैं क्या ये इस मैच के इंदर एक रन भाग पाएंगे अगर गेंद और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं होगा तो ये तो दोस्तों केवल और केवल समय ही बताएगा रिंकु सिंग 13 गेंदों के बाका है डीप स्कूर लेग मिर्विकेट और लॉंग ओन बाउंडरी लॉंग ऑफ पे भी छक्का मार सकते हैं लेगिन बड़ा ही मुश्किल होता है इस समय पैट्स को खोल दिया है मुकेश कुमार ने यानि कि दोस्तों बिना पैट्स के ही दोड़ेंगे आसानी होती है दो इस ओबर की आखरी गेन बाट इंक्रीज के उपर रिंकु सिंग मौजूद एक मिड़ॉन एक मिड़ॉफ एक लॉंग ओफ और एक लॉंग ओन बाउंडरी पे फिल्ड़ मौजूद दो सो नौ रणों की आवशक्ता थी भारत को भारत ने ऐस्ट्रेलिया की बराबरी कर लि पीछे फिल्ड़ मौजूद हैं लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि गेन लॉंग ओन बाउंडरी के बाहर सीधा सेकेंड टियर के उपर और भारत को दोस्तों इन्होंने चे विक्टों से जीत दिला दी है रिंकु सिंग ने ये मैच को दोस्तों चक्के के साथ भा आरा था छक्का रिंकु ने और आप लोगों को बताया दे कि गेन बाज शान अबट ने वो नो बोल भी डाल दी थी अगर आपको वो छक्का नहीं लगा होता तो भी भारत ये मैच जीत गया होता क्योंकि गेन बाज शान अबट से गलती हो गई और पाउन का थोड़ा सा आ राज के हीरो हैं भारते टीम के रिंकु सिंग 14 गेंदों के उपर 23 रंज बना के और उनके साथ मुकेश कुमार जो की नाबाद रहे सुनने के उपर आई ये बात करते हैं इस मैच के बारे में दोस्तों पूरी तरीके से आज दो पहर में जब टॉस हुआ था तो टॉस भार बारते टीम के कप्तान ने गेंबाजी का फैसला तो चुन लिया था जब बल्ले बाजी करने दोस्तों इस मैच के इंदर भारते टीम के सामने आस्ट्रेलिया के टीम उतरी तो आस्ट्रेलिया के टीम की तरफ से इस मैच में बहुत कमाल की बल्ले बाजी देखने को मिली हास तोर से दोस्तों आप लोगों को इस मैच के अंदर जोश इंग्लिश ने अमनी पहली इंटरनेशनल सेंचुरी लगाई और उनके साथ दोस्तों इस मैच के अंदर स्टीविन स्मित ने हाफ सेंचुरी की पारी खेली स्मित ने 41 गेंदों के उपा 52 रन्स बनाएं, स्मित के साथ मात्यू शौट ने 11 गेंदों के उपा 13 रनों की पारी खेली इंग्लिश ने 50 गेंदों के उपए 110 रंस बनाएं 11 चौके 8 चक्ये मारे स्टॉइनस ने 6 गेंदों के उपए 7 रंस बनाएं डेविड ने 13 गेंदों के उपए 19 रंस बनाएं 7 रं मुफ्त में मिले जिसमें 4 वाइड, 1 नो बॉल और 2 लेगबाई के रूप में रंस मिले 208 बने आज उस्ट्रेलिया के 3 विक्टोक नुकसान के बाद पॉल अ विकेट्स के इंदर 131 रंस पे पहला विकेट 161 पे दूसरा विकेट और 180 पर 30 रा विकेट गेंदबाजी में अर्शिदीप सिंग ने 4 वर में 41 रंस दे के कोई विकेट नहीं निकाला प्रसिद कृष्णा ने 4 वर में 50 रंस दे के एक विकेट निकाला अक्षर ने 4 वर में 32 दे के कोई विकेट नहीं निकाला बिश्नोई ने 4 में 54 दे के एक विकेट निकाला मुकेश ने चार में 20 देके कोई विकेट नहीं और पावर प्ले में आप लोगों को 40 रंस बनाए भारतिय टीम के सामने और अस्ट्रेलिया ने और अपने 20 ओवर में 208 रंस तीन विक्टो के नुकसान के बाद जब भारत पीछा करने उतरी दोस्तों आप ुपर उतरे ऑईहात के इशान किशन ने हाफサंचूरी लगाई 49 गेंदो के उपर 58 रंस बनाए दो चौके 5 छके शामिल थे इशान किशन की बलेबाजी में इशान किशन के बाद आए सूर्य कुमार यादो तेज तरार पारी 42 गेंदो के उपर 80 रंस बनाए ते Benay बहुत जबर दस पारी थी दोस्तों 9 चौके 2 चक्के लगाए इस माच में सूरिया ने और इसके बाद आयति लग वर्मा 10 गेंदों के बारे रन और फिर रिंकु सिंग का जो वो चक्का लगाया इन्होंने दोस्तों वो काउंट नहीं होगा वो इसलिए काउंट नहीं होगा क्योंकि आपको गेंदबाज ने पहले नोबॉल डाल दी थी और उसके बाद जब चक्का मारते हैं दोस्तों एक रन की आवशक्ता होते तो नोबॉल पहले काउंट हुता है और वो चक्का काउंट नहीं होता तो चक्का कांउंट नहीं होगा रिंकु सिंग की बलेबाजी में 14 गें के रूप में पॉला विकेट्स पहले विकेट 11, दूसरी विकेट 22, तीसरी विकेट भारत की 134, चौती 154, पांच वी 194, चटी 207, साथ वी 207, आठ वी 208, गेंदबाजी में स्टॉइनस ने 3 ओवर में 36 देके कोई विकेट नहीं निकाला, बेरिंडॉफ ने 4 ओवर में 25 देक एक विकेट निकाला, आबट ने 3 ओवर 5 गेंदों में 43 देके एक विकेट निकाला, एलिस ने 4 में 46 देके कोई विकेट नहीं निकाला, सांगा ने 4 में 47 देके दो विकेट निकाला, पावर प्ले में, तिरे सर्ट रंज जो हैं, वो कुल मिला के इस मैच के अंदर जो हैं, वो बनाए भारत ने और 19-5 गेंदों में भारते टीम ने इस मुकाबले को 215 रन बनाके 215 क्या 209 रन बनाके इस मैच को जीत लिया क्योंकि आखरी जो छक्का मारा था रिंको सिंग ने वो काउंट नहीं हुआ लेकिन रिंको सिंग का जो वो शॉट था विनिंग शॉट वो ब से बहतरीन पारी थी आज और भारत अब ये पांच मुकाबलों की सीरीज में पहला मुकाबला जी चुका है अब दोस्तों अगले चार मैचे अगला मुकाबला थिरुविनंत पूरम में खेला जाएगा ग्रीन फिल्ड इंटरनाशनल स्टेडियम थिरुविनंत पूरम जो क साम साथ बजे से मुकालबा चौथा T20 और पांचवा और आखरी मैच रविवार अगले रविवार को खिला जाएगा दोस्तों साम साथ बजे से बैंगलूरू में तो दोस्तों ये पांच मैचे इस सीरीज में और फिर आप लोगों को भारतिये टीम को सुरी कुमार यादो सुरी कुमार यादो ने आज बिल्कुल फ्रन्ट से लीड किया है और आज जिस तरीके की बल्ले-बाजी सुरी कुमार यादो ने की है कुछ ऐसी ही बल्ले-बाजी भारतिये फैन्स को वर्ल्ल चौथा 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 सूरी कुमारियादों के बल्ले से ये गुलेंद पर डाली वी गेन थी लिक्स्टम के उपर सूरी कुमारियादों ने अपने फ्रंट फूट को सामनी की तरफ निकाला और लॉंग ओन बाउंडरी और मिर्विगट बाउंडरी के बीच में से उठा का मार दिया और ये इन सीधा दर्शकों के इंदर जाती हुई छेरनों के लिए दर्शकों में दोस्तों हर्शो उलास का माहौल नजर आता वाट अतर मिटर लंबा चक्का यहाँ सूरे कुमार यादों के बल्ले से आता और दर्शकों में एक बहतरीन कैच पकड़ा गया है वहाँ ग्राउंड स्टाफ के द्वारा खुशी का ठिकाना नहीं है दोस्तों वहाँ पे ग्राउंड स्टाफ का ये कैच पकड़ने के बाद यह इस ओवर की चौती गेन काटिंग पे सूरिया और ये धीमी गती की शॉट अफ लेंड डिलिवरी इस बार अपर कट किया है और गेन जाती वी शॉट थर्ड मन के उपर से डीब थर्ड मन बाउंडरी के बाहर एक टिपा दो टिपा और एक और चौका और ये दो गेन्दों के उपर अब कुल मिलाके 10 आ चुके हैं इस ओवर में कुल मिलाके 16 आ चुके हैं जिसमें 6-4-10 पहली गेन्द पे चौका दो वाइड आये थे और 16 रनों के साथ भारते टीम इस ओवर के बाद अब 20 गेन्दों में केवल 22 रन सूर है ये मैच जीतने से सूरे कुमार यादो का बला अगर इसी तरीके से फाइनल्स में भी चल गया होता तो दोस्तो विशो का भी भारत में ही रहता इस समय लेकिन 20 गेन्दों में 22 के बावशकत है दोस्तो पाँच T20 मुकाबलों की सीरीज में भारते टीम इस मुकाबले को जीतने से केवल 22 रन्स दूर नजर आती भी नेथन एलिस की पाँच वी गेन्दाने जा रही है बाटिंग में दोस्तो सूरी कुमार यादो 38 गेन्दों में 75 रनों के उपर यह अगली गेन्द के उपर बहुती रक्षात्मक तरीके से शॉट आफ रन डिलिवरी थी पुल किया अच्छे अंदाज में लेकिन वहाँ फिल्डम मौजूद है मैथ्यू शॉट ने डीप से फिल्ड किया जब तक फिल्ड कर पाते मैथ्यू शॉट डीप से तक रिंकु सिंग और सूरी कुमार यादों ने भाग कर बड़ी तेजी के साथ आसानी के साथ ये एक रन पूरा कर लिया है भारत 188 रनों के पर पहुंचा चारविक टोकन उकसान के बाद 16.5 गेंदों की समाफ़ती के बाद आप सभी लोगों से गुजारी से कि आप सभी दोस्त एक साथ मिलके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग ने सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो और नोटिफिकेशन के बटन को आप लोगों को दबाना ही दबाना है दोस्तों अगर आप ने नहीं दबाया है तो यह अगली गेंद लेके चल रहे हैं नेथन एलिस दायाहाद से चो 17 वे उबर की यह आखरी गें बैट इंक्रीस के उपर रिंकु सिंग शॉट अफ लेंड डिलेवरी ओफ स्टमपर थी गाइड कर दिया डीप थर्ड मिन बाउन्डरी की तरफ और जब तक इस गेंद को दोस्तों डीप थर्ड मिन बाउन्डरी का फिल्ड़ा वहाँ फील कर पाता थ्रो कर पाता इन दोने बल्ले बाजों ने एक और रन जो है वो पूरा कर लिया है तो एक रन के साथ स्कोर होता हुआ बढ़कर 184 विक्टो के नुकसान के बाद 19 गेंदों के उपर केवल 20 रनों की आवशक था भारते टीम को ये माच जीतने के लिए चाहिए तो 18 गेंदे रहे गई हैं बाकी केवल और केवल और 18 गेंदों के उपर 20 रनों की आवशक था इस मैच में केवल और केवल चाहिए दोनों ही बल्ले बाजों ने रिंकु सिंग और सुरी कुमार यादों ने मिलके दोस्तों आप देखेंगे तो एक ने 49 गेंदों में 76 रन्स बनाए हैं और दूसरे ने 6 गेंदों के उपर आद देखेंगे तो कुल मिलाके 11 रन्स जो हैं वो बनाए हैं अगली गेंड एलिस का ये ओवर हो चुका है समाफ तो तक आप लोग भी लाइक कर दीजेगा दोस्तों अगर आप लोग ने वीडियो लाइक नहीं किया तो और सब्सक्राइब कर दीजेगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो बहरेंड ओफ नए ओवर की शुरुवात करने के लिए आ रहे हैं अब बेरेंड ओफ का दोस्तों यह आखरी ओवर है तो बेरेंड ओफ को यहाँ विकेट निकालनी पड़ेगा अगर इस मैच के अंदर दोस्तों बने रहना है उस्ट्रेलिया को तो शॉट ओफ लेंड डिलेवरी ओफ स्टम पर थी दीप थर्ड में बाउंडरी के तरफ गाईड करने का प्रयास किया लेकिन बैकफ़र पॉइंट पर फिल्डर अपनी बाई तरफ जाके फिल्ड करता थ्रो करता एक रन पूरा कर लिया इन दोनों बलेबाद उने स्कोर 190 रन च जो हैं दोस्तों चाहिए बैरंड ओफ की दूसरी गेंदारी है सूरे कुमार यादो के लिए और मैं आप लोगों को बता दो कि सूरे कुमार यादो 80 रनों के पर पहुंच चुके हैं क्या इनकी सेंचुरी पूरी हो पाएगी मुश्किल है औल्मॉस्ट नामुम्किन की तर यॉरकर डालने का प्रियास कर रहे थे बैरंड ओफ अपने फ्रंट फूट को सामने की तरफ निकाल के सूरे कुमार यादो ने इस गेंद को पॉइंट बाउंडरी के ठीक बगल से खेल दिया डी पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए सुन्दर टाइमिंग ब पॉशिस की नाराच छोड़ती भी गेंदिकिट कीपर जॉश इंग्लिश के दस्तानों में मैथिवेड के दस्तानों में आखरी की तीन और गेंदे रहे गई हैं बाकी बैट इंक्रीज के उपर सूरे कुमार यादो जो हैं दोस्तों वो मौजूद नजर आ रहे हैं और ये बाया हाँ से बैरेंड ओफ लेकर आ रहे हैं गेंद बाजी में प्राई के उपर जो मौजूद नजर आ रहे हैं सूरे कुमार यादो हैं बैरेंड ओफ की आखरी की तीन और गेंदे और अगली तीन और गेंदो के उपर बैटिंग में सूरे कुमार यादो इनको चाहिए 20 टीम को चाहिए पंदरा रंस और ये सूरी को मर यादो चौती गेन का सामना करेंगे धीमी गती की गेन थी बहुत उंची गेन को उठा कमा रहा है और ये एक बहतरीन कैच आरन हार्डी के द्वारा जो कि मिडॉन पे खड़े थे दोड कर गए लोंग ओन बाउंडरी के पास और ये एक सांदार सा कैच दोस्तों एक unbelievable कैच पकड़ते है वहाँ पे आरन हार्डी मिडॉन की तरफ दोड़के जाके लोंग ओन बाउंडरी के पास ये कैच पकड़ा है और आस्ट्रेलिया को इस मैच के अंदर थोड़ा बहुत कमबाक करा दिया है आरन हार्डी ने और जेसन बेरेंडॉफ ने धीमी गती की गेंती ओस्टम पर बल्लेबाज ने पूरी ताकत लगा के मारने की कोशिस करी लोंग ओन बाउंडरी के उपर से लेकिन जो लोंग ओन बाउंडरी पर मिड़ाण पर जो फिल्डम मौजूद है उन्होंने हार नहीं मानी अंत तक दोस्तों गेंद के पीचे भागते रहे और आखिरकार इस कैच को पकड़ कर ही माने दोस्तों भारत ने 194 रनों की उपगवा दिया है अपना ये पांचवा विकेट नए बल्लेबाज अक्षर पटेल आ रहे हैं सूरी कुमार यादो आज के इस मैच में एक बहतरीन 80 रनों की पारी खेल कर आउट होकर वापस जा रहे हैं पविलियन नए बल्लेबाज जो आ रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए वो आब आते वे नज़र आ रहे हैं हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे दोस्तों 17 गेंदों के 45 रनों की जो भागेदारी थी वो अब समाफ़त हो चुकी है नेबल लिबाज अक्षर पटेल और रिंकू सिंग नज़र आ रहे हैं 14 गेंदों में 15 रनों की आवशक्ता रिक्वाइड रेट 6.4 तीन का है अभी भी भारत ये मैच जीता नहीं है आस्ट्रेलिया भी ये मैच जीता नहीं है कोई टीम अभी तक बाहर नहीं हुई है पूरा मैच बाकी है अभी क्योंकि आखरी की 14 गेंदे डिसाइड करेंगी कि कौन जीतेगा इस मकाबले को अस्ट्रिया या फिर दोस्तों भारत जहां पर आखरी की आप लोगों को दो और गेंदे जो हैं सोवर में मौजूद नजर आ रही है सब्सक्राइब करें तोस्तों आप लोग भी सब्सक्राइब करने के बाद लाइक करने ना भूलेगा आप लोग क्योंकि बता दें आप लोगों को कि 14 गेंदों में फिल्ड फील करके थ्रो कर पाता है इन दोनों बल्लेबाजों ने एक रन और ले लिया है भागकर तो ऑस्ट्रेलिया ने 208 रन बनाये थे बीस सुवर में तीन विक्टो के नुक्सान के बाद भारत उसके जवाद में अब तक आब देख सकते हैं 95 बना चुका है अब 13 गेंदों में 14 रनों की आवश्रकता है मैं इसी चीज की बात कर रहा था कि अगर कोई कमबाक करा सकता है उस्ट्रिया को तो वह जेसन बहरेंडॉफ ही है और जेसन बहरेंडॉफ ने दोस्तों टीम को कमबाक कराया भी है इस माच में ये अगली गेंद लेकर आने के लिए हैं तयार आएए देखते हैं जरा इस सोवर की अगली गेंद पर कहां खेलते हैं इस स्टार्ट को ये ये धीमी गती की गेंद ओफ स्टम पर थी सामने आपको स्ट्राइक के उपर बल्ले बास जो थे रन लेने का जो मौका था इस गेंद के उपर वो नहीं मिलेगा और ये ओवर भी हो गया है समाफ्थ इस ओवर की समाफ्थी के बाद स्कोर होता ओवर के 195 पांच विक टोक नुकसान के बाद 18 ओवरो का खेल समाफ्थ हो गया है इस माच में दोस्तों नौ का टार्गेट था भारत अब 195 बना चुका है आँख्री की 12 गेंदो का खेल जो है दोस्तों और रह गया है बाकी इस माच में अगली 12 गेंदो के उपर अक्षर पटेल मौजूद नेथन एलिस अपना आँख्री ओवर डालेंगे सवाल दोस्तों यह है कि ऐस्ट्रेलिया के लिए आँख्री ओवर कौन डालेगा मौस्ट प्रबबली आपको मारकस इस्टोइनस जो हैं आँख्री ओवर डाल सकते हैं क्योंकि उनके ही दोस्तों एक ओवर रहे गए हैं बाकी उसके अलावा शॉन आबट का एक ओवर रहे गया बाकी देखते हैं मारकस इस्टोइनस या शॉन आपट को कप्तान देते हैं अगर आँख्री ओवर तक यह मैच जाता है तो मुझे लगता है कि दोस्तों आखरी ओवर जो है वो होने वाला है अब ऑस्ट्रेलिया के लिए परिशानियों और बढ़ गई है और उपर से नेथिन इलिस ने ये पहली ही गेंद वाइड बॉल का इशारा कर दिया है दीमी गती की गेंद ऑस्टम के बाहर अंपायर ने वाइड करा दिया इस पहली ही गेंद को तो दोस्तो समय से आप लोगों को ऑस्ट्रिलया के टीम पारी को समाफ्त नहीं कर पाईए और इसी वज़े से ऑस्ट्रिलया के उपर पेनल्टी लगा दी गई है केवल चारी फिल्डर्स जो है अब 30 गच के गेरे में 30 गच के गेरे के बाहर रह सकते हैं और पांचवा फिल्डर को अब अदर बुला लिया गया है तो ये अब आसान हो चुका है भारती अब ले बाजों के लिए और बड़े बड़े शॉट्स खिलना है ये वाइड के बाद भारत को अभी 13 रनों की आवशक्ता 12 गेंडों के उपर नेथन अलिस भागे पहली गेंड लेकर दुबारा से धीमेदी में कदमों से अमपायर को पार करके ये एक और उस्टम के वाहर लेंथ डिलिवरी इंसाइड एच लेगिन जमीन के सारे विकेट कीपर के पास गेंड पहुंची विकेट कीपर वेड ने इस गेंड को फील करके वापस गेंड बाज एलिस के पास पहुंचा दिया 196 पांच विक टोकन उकसान के बाद भारत 18 ओवर्स और एक गेंड की समाफती पार आप लोग भी सब्सक्राइब करें दोस्तों चैनल को इंतिजार किस चीज़ का कर रहे हैं आप किरप्रा करके आप सब्सक्राइब करें चैनल को लाइक करें इस वीडियो को नोटिफिकेशन के बटन को दोस्तों जादा से जादा संख्या में दबाएं नेथन एलिस दोड़ना शुरू कर रहे हैं इस वर की अगली गेंड को लेकर आने के लिए शौट बॉल अतरिक तुचाल किनारा छोड़ती भी गेंड विकेट कीपर के दस्तानों में बलेबाज हैरान हो गए हक्का बक्का हो गए कहां खिरकार उनके साथ हुआ तो हुआ क्या लेकिन की नारा छोड़ती भी ये गेंड विकेट कीपर के पास पहुँची और विकेट कीपर ने बड़े आराम से इस गेंड को फील्ड कर लिया भारत एक सुची अनवे पे पांच अठारा उपर सो दो गेंडों के बाद एलिस की चार और गेंडे मौजूद यहां अक्षर पटेल को स्ट्राइक रिंकु सिंग को देनी होगी क्योंकि अक्षर पटेल ना तो यहां सिंगल ले पा रहे हैं ना बड़े शॉट लगा पा रहे हैं कहीं है मैच को फसाना दें अक्षर पटेल शॉट बॉल ड्राइव किया कवर की दिशा में सीधा फिल्डर मौजूद मारकस स्टोइनस के हाथों में और रन लेने का कोई मौका ने सोबर की तीसरी गेन के उपर भी एक और डॉट बॉल स्कोर होतावा बढ़कर 196 पांच विक्टो के नुकसान के बाद आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिगा दोस्तो चैनल को क्योंकि अगर आप में से एक और मित्र हमारे चैनल को कर देगा सब्सक्राइब तो हम लोग पहुंच जाएंगे दोस्तों कुल मिला कि आप लोगों को बता दें 12,50,000 सब्सक्राइबर्स पर 12,49,999 लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है तो आप में से कोई भी एक और मित्र जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर अपना अपने नाम कॉमेंट बॉक्स में लिखी है शॉट गें थी बल्लेबाज ने हलके हाथों से पॉइंट की तरफ खेला एक रन के लिए स्ट्राइक रोटेट अब आखरी की दो गेंदे रह गई है बाके रिंको सिंग के पास स्ट्राइक वापस आ गई है मैं आप लोगों को बता रहा है कि आप फटाफट सब्सक्राइब कीजिए 200 चैनल को क्योंकि हम लोग 12,50,000 सब्सक्राइबर्स पहुंचने में केवल एक सब्सक्राइबर दूर है तो फटाफट आप मेंसे एक और मित्र जो है वो सब्सक्राइब कर दीजेगा और लाइक करन ना बुलेगा इस वीडियो को आए आखरी की दो गेंदों के उपर रिंकु सिंग मौजूद क्या भारती है टीम के बल्लेबाज रिंकु सिंग अगली दो गेंदों पर दो छक्य मारके हैं मैच को यहीं कर देंगे समाफ अगली गेंद नेटन एलिस दोड़ने के लिए तयार बाएं हाथ के रिंकु सिंग के लिए एलिस जो की 43 रन सब तक दे चुके हैं और ये लगा बहतरीन शॉट कनेक्ट हो गया बल्ले पे और गेंद जाती वी लॉंग ओफ बाउंडरी के बाहर चार रन्स के लिए ये कहते हैं दोस्तों टाइमिंग और पावर बिल्कुल सीधा शॉट एक लेंथ डिलिवरी थी रिंकु ने फ्रेंट फूट पाके सामने की तरफ गेंद बास के ठीक बाईं तरफ से उठाका खेल दिया और गेंजाती वी लॉंग ओफ बाउंडरी के बाहर सुन्दर शॉट चार रन्स के लिए रिंकु के बल्ले साताव या तीसरा चौका भारत पहुंचती वी यहाँ पर दोस्तों एक रन पांच विक टोक नुकसान के बाद 18.5 गेंदों के समाफ्ती पर जीतने के लिए अब साथ गेंदों पे यह वला आठ रनों की आवश्चकता अगर इस ओवर में रिंकु सिंग खेले होते हैं तो भारत यह मैच जीत गया होता इसी ओवर में लेकिन खेर अब भारत ने 200 रन पूरे कर लिया हैं उस चौके के साथ ही आखरी गेंद पर सिंगल लेना होगा इनको जी हाँ शॉट बॉल थी पुल किया स्क्वेल लेक बाउंडरी के तराफ आसानी के साथ बड़े ही 200 दिमाग के साथ खेलते हैं रिंकू सिंग सिंगल ले लिया है और सिंगल के साथ स्ट्राइक इन उनने अपने पास ही रखी है भारत को अब केवल और केवल 6 गेंदों में 7 रनों की आवशक्ता रिंकू सिंग ने 10 गेंदों में कुल मिला के अब तक 17 रन जो हैं वो बनाए हैं और दूसरी तरह फक्षर पटेल ने 5 गेंदों के उपर अब तक 2 रन्स बनाए हैं नेथन एलिस का ये जो चौथा ओवर था वो समाफ्थ हो चुका है आखरी ओवर के लिए दोस्तों जो कप्तान लेकर आ रहे हैं गेंद बाजी में वोक्स उसके उपर अभी ध्यान दिया जा रहा है जो प्रॉबबली शौन आबट या नेथन एलिस जी हाँ कप्तान ने शौन आंथनी आबट को आखरी ओवर दिया है क्या ये 7 रन बचा पाएंगे मुझे लगता नहीं कि दोस्तों आपको ये 7 रन बचा पाएंगे और वो भी रिंकू सिंग के सामने अगर कोई और होता तो साइद एक समय को हम और आप मान सकते थे कि साइद आपको 7 रन बच जाए लेकिन क्योंकि दोस्तों रिंकू सिंग एक बहुत खतरना खिलाडी है T20 क्रिकेट के और भी जादा खतरना खिलाडी है दोस्तों मुझे नहीं लगता कि आपको ये 7 रन बचाने में काम्याब हो पाने वाले है चलिए आखरी ओवर शुरू होने जा रहा है दोस्तों आखरी ओवर में गेंदाज जो हैं वो शॉन अंथनी आबट रिंकू 10 गेंदे 17 रन बना का खेल रहे हैं और ये शॉन अंथनी आबट चौते ओवर की पहली गेंदा आती हुई रिंकू सिंग एक बार फिर दोस्तों भारती टीम के लिए क्या ये गेंद को कर पाएंगे फिनिश एशन गेंज में बहुत सारे गेंज इन्होंने फिनिश किये थे लीजिए पहली ही गें थी शॉर्ट आफ स्टम के उपा पॉइंट के उपर से उठा दिया फिल्डर 30 गच के खेरे में डीप पॉइंट पे कोई फिल्डर मौजूद नहीं और गेंज निकल जाएगे सीधा पॉइंट बाउंडरी के बाहर रिंकू सिंग के बल्ले से ये एक और चौका ये चौथा चौका रिंकू सिंग के बल्ले से आतावा भारत 206-5 विक्टो के नुकसान के बाद 19-10 मलो एक गेंद की समापती पार उस्ट्रेलिया एकिलाडियों ने अपने हाथ को सर पे रख लिया है क्योंकि वो जानते हैं कि ये माच उनके हाथों से फिसल गया है क्योंकि अब भारतिय टीम केवल एक चौका दूर है इस माच को जीतने से क्या दोस्तों भारतिय टीम इस ओवर की दूसरी ही गेंद पे माच को कर पाएगी फिनिश चलिए देखते हैं शान आबट दाइहाथ से दोड़ते हुए उवद विकेट से ओस्टम के बाहर गेंदो बल्ले के बीच कोई संपर्ग नहीं विकेट कीपर इस गेंद को फील्ड नहीं कर पाए हैं और इन दोने बल्ले बाज उन्हें भाग कर ये बाई के रूप में एक रन पूरा कर लिया है तो अब जीत और नस्दीक केवल दो रनों की आवश्यक्ता लेकिन परिशानी ये भारत के लिए कि स्ट्राइक जो है वो रोटेट हो गई है स्ट्राइक आचुकी अक्षर पटेल के पास जो की पाँच गेंदों में केवल अब तक इस माच में दो रन बना पाए हैं आएज ज़रा देखते हैं दोस्तों की अगली कुछ गेंदों के उपा कितने सारे रन्स जो हैं बनते हैं और आस्ट्रेलिया के कप्तान जो है उन्होंने स्ट्राइक जो है वो रोटेट करने का मौका दे दिया ये एक भारी गलती हो गई इनसे फिर तीसरी गेंद शान अबट लेके चल रहे हैं बाट इंक्रीस के उपा बल्लेबाज तयार इस बीच शान अबट की ये गेंद हवा में उठा कर मारा गया ये स्ट्रोक फिल्डव वहां मौझूद है और अक्षर पटेल ने यहां अपनी विकेट गवा दी है गेंद बाज ने खुदी स्कैच को पकड़ लिया शौट बाल थी अक्षर पटेल के लिए शौन अबट ने ये धीमी गती की शौट अफ लेंड डिलिवरी डाली थी पुल मारने की कोशिस कर रहे थे बल्ले के बिल्कुल निचले हिस्से पे टकराया अक्षर पटेल के और गेंद बास पीछे की तरह भाग कर एक बहुत ही आसान सा कैच पकड़ने में काम्याब भारत को लगता हुआ ये बहुत ही गलत समय के उपर एक बड़ा विकेट अक्षर पटेल 6 गेंदों के उपर 2 बना कर आउठो कर वापस जा रहे हैं और अब परिशानी दोस्तों ये है कि पहले की जमाने में जब गेंद हवा में जाती थी तो स्ट्राइक रोटेट हो जाता था लेकिन अब नए नियमों के तहट आप लोगों को अब स्ट्राइक जो है जो नया बल्ले बास आएगा उसके पास ही रहने वाला है अब ये है भारत के लिए परिशानी नए बल्ले बासों में अगर आँ देखेंगे तो भारती टीम के पास अब बल्ले बासी बची नहीं है क्योंकि अब बल्ले बासी में आपको रवी बिश्णोई है अर्षदीप सिंग है प्रसित कृष्णा है और मुकेश कुमार है कप्तान ने रवी बिश्णोई के उपर भरुसा दिखाया मुझे लगता है कि यहाँ पर कप्तान को दूसरे बल्लेबास अर्शदीप सिंग को भेजना चाहिए था लेकिन आएए देखते हैं कप्तान के भरुसे पर दोस्तो आपको रवी बिश्णोई खड़े उतरते हैं या फिर नहीं उतरते हैं आखरी की तीन गेंदे भारत को दो रनों की आवश्चक्ता मैच दोस्तो बिल्कुल रोमान चक हो चुका है और क्या इस रोमान चक्ता में रवी बिश्णोई दोस्तो आके एकाच चौके लगाके भारते टीम को जीत दिला पाएंगे चलिए देखते हैं क्योंकि अगली गेंद करने के लिए गेंद बास शौन आबट तयार नज़र आ रहे हैं विकेट कीपर जो मैथ्यू वेड हैं ऐसा लग रहा है कि दोस्तों उन्होंने गलफ्स खोल दिये हैं और गलफ्स खोलने के बाद आप लोगों को बता दे कि दूसरे जो विकेट कीपर हैं जौश इंगलिश उनको इन्होंने विकेट कीपिंग थमा दी है यहां पर पूरा का पूरा प्रेशर दाइहां से आबट दोड़े और शॉट अफ लेंद के उपर पुल मारने की कोशिस और गेंदो बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं और यह बाई के रूप में ऐसा लग रहा है कि इन दोनों ही बल्ले बाज उन्हें एक रन पूरा कर लिया है जी नहीं यहां पर लग रहा है कि दोस्तों नौन स्ट्राइकर एंड के उपर जो हैं वो रवी बिश्णोई रनाउट हो गए हैं लेकिन अठी चीज यह है कि दोस्तों इसे में स्ट्राइक जो है वो बदल जाएगी क्योंकि दोनों ही बल्ले बाज उन्हें यहां पर एक रन लेने की कोशिस में नौन स्ट्राइकर एंड के उपर गेंद बाज ने आप स्टम स्कोड आया है यानि कि एक रन भले ही लेने की कोशिस में आपको आउट हो गए लेकिन स्ट्राइक जो है वो बदल चुकी है रिंकू सिंग के पास स्ट्राइक आ चुकी है और रन आउट होकर रवे बिश्णोई वापस जाते वे पवेलियन एक गेंद के उपर बिना कोई रन बनाएं यानि कि अब दो गेंदे रह गई हैं स्ट्राइक आपको रिंकू सिंग के पास मौजूद है नए बले बाज आपको अर्शदीप सिंग आ चुके हैं अब दोस्तों दो गेंदों के उपर भारत को दो रनों की आवश रखता चाहिए है और मुझे लगता है कि यहाँ पर रिंकू सिंग के पास स्ट्राइक है तो कुछ भी हो सकता है बस यहां से अगली दोनों ही गेंदों के उपर अगली गेंद के उपर ना लगे रन तो आखरी गेंद के उपर भी अपने पास ही स्ट्राइक रखें कई है ऐसा ना हो पहली गेन पर वो कहिए कि चौका आ गया अगर वो चौका नहीं आया होता तो सायद आपको भारतिय टीम इस मैच में आप लोगों को यह मैच हार भी सकती थी चलिए है रिंकु सिंग के पास स्ट्राइक मौजूद आख़ी की दो गेंदे हैं बैट इंक्रीस के उपर दोस्तो रिंकु सिंग की बारा गेंदों के उपर 21 रंस बना का खेल रहे हैं रिंकू 12 पे किस और कप्तान ने विकेट कीपर मैथ्यू वेड ने वई विकेट कीपिंग कर रहे हैं उन्होंने अपने एक गलफ को निकाल दिया है और किवल एक ही गलफ के साथ दोस्तों खेल रहे हैं फील्ड में एक लॉंग ओन एक मिर्फगेट एक स्क्वेर लेक और एक सजावट पीछे का फाइनले का एरिया थर्ड में का एरिया पूरी तरीके से खाली और ये अगली गेंड के उपर बल्लेबाज जो है वो तयार नजर आ रहे हैं चौड अफ लेंड डिलेवरी शॉन आबट की बैट इंक्रीस के उपर जो बल्लेबाज है वो है रिंको सिंग पुल कर दिया मिर्विकट बाउंडरी पे स्टीवन स्मित ने इस गेंड को फ्रो किया है स्ट्राइकर नॉन स्ट्राइकर एंड पे और एक और विकेट ऐसा लग रहा है कि दोस्तों आउट हो गए हैं लेकिन मैच ड्रॉ हो चुका है यहां पे शॉट अफ लेंड डिलिवर रहा है कि अर्शदीप सिंग थोड़े से शॉट रह गए हैं आईए देखते हैं कि क्या यह रनाउट है जी हां यह बिल्कुल रनाउट हो गए हैं आप देख सकते हैं बल्लेबास का बल्ला थोड़ा सा दूर रह गया है और इसी बीच आखरी विकेट भी अब आने जा रहा यानि कि आखरी गेन के उपर भारत को एक रनों की आवशकता तो अर्शदीप सिंग ने थोड़ी सी और जल्दबाजी दिखाई होती तो भारत यहां पर यह मैच यहीं जीत गया होता लेकिन दोस्तों मैच में अभी भी ट्विस्ट बाकी है अभी भी आप लोगों को इस मै इंदो के उपड़ 22 रंज बना का खेल रहे हैं इस मैच में मैच अभी खतम नहीं हुआ है आप लोग सब्सक्राइब कर दीजे दोस्तों चैनल को क्योंकि अगर आप में से ही कोर मित्र कर देगा सब्सक्राइब तो 12,51,000 सब्सक्राइबर्स पहुंँ जाएंगे तो आप ल शॉन आबट करने जा रहे हैं मुकेश कुमार जो की आखरी बल्ले बाज हैं क्या ये इस मैच के अंदर एक रन भाग पाएंगे अगर गेंदो बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं होगा तो ये तो दोस्तों केवल और केवल समय ही बताएगा रिंकु सिंग 13 गेंदो के उप इलाका है डीप स्कुए लेग मिर्विकेट और लॉंग ओन बाउनरी लॉंग ओफ पे भी छक्का मार सकते हैं लेकिन बड़ा ही मुश्किल होता है इसमें पैट्स को खोल दिया है मुकेश कुमार ने यानि कि दोस्तों बिना पैट्स के ही दोड़ेंगे आसानी होती है दोस इस ओबर की आखरी गेन बाट इंख्रीज के उपर रिंकु सिंग मौजूद एक मिड़ान एक मिड़ाफ एक लॉंग ओफ और एक लॉंग ओन बाउंडरी पे फिल्ड़ा मौजूद दोसो नौ रणों की आवश्क्ता थी भारत को भारत ने ऐस्ट्रेलिया की बराबरी कर ल बाउंडरी के बाहर सीधा सेकेंड टियर के उपर और भारत को दोस्तों इन्होंने चे विक्टो से जीत दिला दी है रिंकु सिंग ने ये मैच को दोस्तों चक्के के साथ भाट ये टीम को जो है वो जीत दिला दी बिलकुल ऊपर की तरफ एक लेंथ गेंड डाली गई थी अपने फ्रंट फूट को बस हलका सा आगे की तरफ निकालके गेंड बास के सर के उपर से उठा का मारा था छक्का रिंकु ने और आप लोगों को बताया दे कि गेंड बास शान अबट ने वो नो बोल भी डाल दी थी अगर आपको वो छक्का नहीं लगा होता तो भी भारत ये माच जीत गया होता क्योंकि गेंड बास शान अबट से गलती हो गई और पाउन का थोड़ा सा आगे निकल गया नो बोल के उपर छक्का लगाया रिंकु सिंग ने और भारतिय टीम को दो विक्टों से इस मुकाबले के अंदर जीत दिला दी है पांच मुकाबलों की यह पर सीरीज में पहला मुकाबला भारतिय टीम ने दो विक्टों से जीत लिया है और आज के हीरो हैं भारतिय टीम के रिंकु सिंग 14 गेंडों के उपर 23 रंस बनाके और उनके साथ मुकेश कुमार जो की नाबाद रह सुनने के उपर आईए बात करते हैं इस मैच के बारे में दोस्तों पूरी तरीके से आज दो पहर में जब टॉस हुआ था तो टॉस भारतिय टीम के कप्तान सूरी कुमार यादो ने जीता था सूरी कुमार यादों ने दोस्तो टॉस को जीतने के बाद पहले फैसला किया था कि उनकी टीम करना चाहती है पहले बल्ले बाजी नहीं गेंद बाजी तो भारतिय टीम के कप्तान ने गेंद बाजी का फैसला तो चुन लिया था जब बल्ले बाजी करने दोस्तों इस मैच के अंदर भारतीय टीम के सामने आस्ट्रेलिया के टीम उतरी तो आस्ट्रेलिया के टीम की तरफ से इस मैच में बहुत कमाल की बल्ले बाजी देखने को मिली हास तोर से दोस्तों आप लोगों को इस मैच के अंदर जॉश इंग्लिश ने अमनी पहली इंटरनाशनल सेंचुरी लगाई और उनके साथ दोस्तों इस मैच के अंदर स्टीविन स्मित ने हाफ सेंचुरी की पारी खेली स्मित ने 41 गेंदों के अपर 52 रण्स बनाएं स्मित के साथ मैथ्यूं शॉट ने 11 गेंदों के अपर 13 रणों की पारी खेली इंग्लिश ने 50 गेंदों के अपर 110 रण्स बनाएं 11, 4, 8 चक्रे मारे स्टोइनस ने 6 गेंदों के उपर 7 रंज बनाएं डेविड ने 13 गेंदों के उपर 19 रंज बनाएं 7 रं मुफ्त में मिले जिसमें 4 वाइड एक नो बॉल और दो लेगबाई के रूप में रंज मिले 208 बने आज उस्ट्रेलिया के 3 विक्टो के नुकसान के बाद पॉल अफ विक्टो के इंदर 31 रंज पर पहला विक्ट 161 पर दूसरा विक्ट और 180 पर तीसरा विक्ट गेंदबाजी में अर्शदीप सिंग ने 4 ओवर में 40 रंज दे के कोई विक्ट नहीं निकाला प्रसिद कृष्णा ने 4 ओवर में 50 रंज दे के एक विक्ट निकाला अक्षर ने 4 ओवर में 32 दे के कोई विक्ट नहीं निकाला बिश्णोई ने 4 में 54 दे के एक विक्ट निकाला मुकेश ने 4 में 20 दे के कोई विक्ट नहीं और पावर प्ले में आप लोगों को 40 रंज बनाएं भारतीय टीम के सामने उस्ट्रेलिया ने और अपने 208 रंद 3 विक्टो के नुकसान के बाद जब भारत पीछा करने उत्री दोस्तों आप लोगों को 209 रंओ का जैसवाल ने 8 गेंदों के उपर 21 रंज बनाए फिर इनके साथ गायकवर्ड ने कोई रं नहीं बनाया बिना कोई गेंद खेले ही आउट हो गए इस मैच में और फिर आप लोगों को नंबर 3 के उपर उत्रे बाइहाथ के इशान किशन ने हाफ सेंचुरी लगाई 49 गेंदों के उपर 58 रंज बनाए दो चौके पांच छके शामिल थे इशान किशन की बल्ले बाजी में इशान किशन के बाद आए सूरी कुमार यादो तेज तरार पारी 42 गेंदों के उपर 80 रंज बनाए सूरी कुमार यादो ने बहुत जबर्दस फारी थी दोस्तो नौ चौके दो चक्के लगाए इस माच में सूर्या ने और इसके बाद आए तिलग वर्मा 10 गेंदों के उबर 12 रन और फिर रिंकु सिंग का जो वो चक्का लगाया इन्होंने दोस्तो वो काउंट नहीं होगा वो इसलिए काउंट नहीं चौदा गेंदों पे 22 बनाए रिंकु ने चार चौके अक्षर पटेल दो रन छे गेंदों पे विश्नोई एक गेंद पे खाता तक नहीं खोल पाए और रंत में दोस्तो अर्शदीप सिंग ने खाता नहीं खोला मुकेश कुमार ने भी खाता नहीं खोला और अस्ट्रेलि गेंदबाजी में स्टॉइनस ने तीन ओवर में 36 देके कोई विकेट नहीं निकाला बेरिंडॉफ ने चार ओवर में 25 देके एक विकेट निकाला शौट ने एक ओवर में 13 देके एक विकेट निकाला आबट ने तीन ओवर 5 गेंदों में 43 देके एक विकेट निकाला एलिस चवालीस दे के कोई विकेट नहीं निकाला सांगा ने चार में 457 दे के दो विकेट्स निकाला बावर प्ले में तेरे सट रण्ज जो हैं वो अकुल मिला के इस माच के अंदर जो हैं वो बनाए भारत ने और 19 वर 5 गेंदों में भारत ए टीम ने इस मुकाबले को 215 रन बनाके 215 क्या 209 रन बनाके इस मैच को जीत लिया क्योंकि आखरी जो छक्का मारा था रिंको सिंग ने वो काउंट नहीं हुआ लेकिन रिंको सिंग का जो वो शॉट था विनिंग शॉट वो बड़ा जबरदस्ता बिलकुल सीधा सीर की तरह उन्होंने गेंद को लगाया था लॉंग ओन बाउंडरी के उपर छक्के के लिए दोस्तों आज के प्लेयर अफ़ दे मैच सूर एकुमार यादो 42 गेंदों में आज सीरनों की पारी की वज़े से बहतरीन पारी थी आज और भारत अभी पांच मुकाबलों की सीरीज में पहला मुकाबला जी चुका है अब दोस्तों अगले चार मैचेज अगला मुकाबला थिरुवनिंत पूरम में खेला जाएगा ग्रीन फिल्ड इंटरनाशनल स्टेडियम थिरुवनिंत पूरम जो कि 26 तारिक रविवार का दिन होगा दोस्तों साम साथ बजे फिर होगा मुकाबला 28 तारिकों गोहाटी में साम साथ बजे से फिर 1 दिसंबर सुक्रुवार को दोस्तों खिला जाएगा राइपूर 36 गड़ में साम साथ बज़े से मुकालबा चौथा टी-20 और पांचवा और आखरी मैच रवीवार अगले रवीवार को खिला जाएगा दोस्तों साम साथ बज़े से बैंगलूरू में तो दोस्तों ये पांच मैचेज इस सीरीज में और फिर आप लोगों को भारतिये टीम को सुरी कुमार यादो ने आज बिलकुल फरंट से लीड किया है कप्तान ने और आज जिस तरीके की बल्ले बाजी सूरी कुमार यादो ने की है कुछ ऐसी ही बल्ले बाजी भारतिये फैंस को वर्ल्ल कप के फाइनल में थी लेकिन ये लीजिये तीसरी गेन सूरी कुमार यादो ने एक बार फिर से उठा का मारा मिर्वगट बाउंडरी पे फिल्डा मौचूद नहीं है अगर होते भी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि गेंद उनके उपर से निकल जाती एक और छखका चौथा छखका सूरी कुमारियादो के बल्ले से ये गुलेंद पर डाली भी गेंद थी लिक्स्टम के उपर सूरी कुमारियादो ने अपने फ्रंट फूट को सामनी की तरफ निकाला और लॉंग ओन बाउंडरी और मिर्वगट बाउंडरी के बीच में से उठा का मार दिया और गेंद सीधा दर्शकों के इंदर जाती वी छेरनों के लिए दर्शकों में दोस्तों हर्शो उलास का माहौल नजराता वाट अतर मिटर लंबा चक्का यहाँ सूरी कुमारियादो के बल्ले से आता और दर्शकों में एक बहतरीन कैच पकड़ा गया है वहाँ ग्राउंड स्टाफ के द्वारा खुशी का ठिकाना नहीं है दोस्तों वहाँ पे ग्राउंड स्टाफ का यह कैच पकड़ने के बाद यह इस ओवर की चौती गेंद काटिंग पे सूर्या और यह धीमी गती की शौट अफ लेंड डिलिवरी इस बार अपर कट किया है और गेंजाती वी शौट थर्ड मन के उपर से डीप थर्ड मन बाउंडरी के बाहर एक टिपा दो टिपा और एक और चौका और यह दो गेंदों के उपर अब कुल मिलाके 10 आ चुके हैं इस सूर्य कुमार यादो का बला अगर इसी तरीके से फाइनल्स में भी चल गया होता तो दोस्तो विशो का भी भारत में ही रहता है इस समय लेकिन 20 गेंदों में 22 के अबावशक रकता है दोस्तो पांच T20 मुकाबलों की सीडीज में भारते टीम इस मुकाबले को जीतने से केवल 22 रंस दूर नजर आती भी नेथन एलिस की पांचवी गेंदाने जा रही है बाटिंग में दोस्तो सूरी कुमार यादो 38 गेंदों में 75 रंओ के उपर यह अगली गेंद के उपर बहुती रक्षात्मक तरीके से शॉट आफ रंड डिलिवरी थी पुल किया अच्छे अंदाज में लेकिन वहाँ फिल्डम मौजूद है मैथ्यू शॉट ने डीप से फिल्ड किया जब तक फिल्ड कर पाते मैथ्यू शॉट डीप से तक रिंकु सिंग और सूरी कुमार यादों ने भाग कर बड़ी तीजी के साथ आसानी के साथ ये एक रंड पूरा कर लिया है भारत 188 रिनों के पाप पहुंचा चारविक टोकन उकसान के बाद 16.5 गेंदों की समाफती के बाद आप सभी लोगों से गुजारिस है कि आप सभी दोस्ते एक साथ मिलके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग ने सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया थो और नोटिफिकेशन के बटन को आप लोगों कुछ दबाना ही दबाना है दोस्तों अगर आप ने नहीं दबाया है तो यह अगली गेंड लेके चल रहे हैं नेथन एलिस दाय हाट से 17 वे उबर की ये आखरी गेन बैट इंक्रीस के उपर रिंकु सिंग शॉट अफ लेंड डिलेवरी ओफ स्टंपर थी गाइड कर दिया डीब थर्ड मिन बाउंडरी की तरफ और जब तक इस गेन को दोस्तों डीब थर्ड मिन बाउंडरी का फिल्डा वहाँ फिल्ड कर पाता थ्रो कर पाता इन दोने बल्ले बाजों ने एक और रंच वो पूरा कर लिया है तो एक रंच के साथ स्कोर होता हुआ बढ़कर 184 विक्टो के नुकसान के बाद 19 गेंदों के उपर केवल 20 रनों की आवशक्ता भारते टीम को ये माच जीतने के लिए चाहिए तो 18 गेंदे रह गई हैं बाकी केवल और केवल और 18 गेंदों के उपर 20 रनों की आवशक्ता इस माच में केवल और केवल चाहिए दोनों ही बले बाजों ने रिंकू सिंग और सुरी कुमार यादों ने मिलके दोस्तों आप देखेंगे तो एक ने 49 गेंदों में 76 रंज बनाए है और दूसरे ने 6 गेंदों के उपर आप देखेंगे तो कुल मिलाके 11 रंज जो हैं वो बनाए हैं अगली गेन एलिस का ये ओवर हो चुका है समाफ तो तक आप लोग भी लाइक कर दीजेगा दोस्तों अगर आप लोग ने वीडियो लाइक नहीं किया है तो और सब्सक्राइब कर दीजेगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो बहरेंड ओफ नए ओवर की शुरुवात करने के लिए आ रहे हैं अब एरेंड ओफ का दोस्तों ये आखरी ओवर है तो बहरेंड ओफ वो यहाँ विकेट निकालनी पड़ेगा अगर इस मैच के अंदर दोस्तों बने रहना है औस्ट्रिलिया को तो शॉट अफ लेंड डिलेवरी ओफ स्टम पर थी डीप थर्ड में बाउंडरी के तरफ गाईड करने का प्रयास किया लेकिन बैकवर्ड पॉइंट पर फिल्डर मौजूद है और जब तक इस गेन को बैकवर्ड पॉइंट का फिल्डर अपनी बाई तरफ जाके फिल्ड करता थ्रो करता एक रन पूरा कर लिया इन दोनों बलेबाज उने स्कोर 190 रन चारविक टोकन उकसान के बाद 19 की आवश्क रखता केवल हो केवल चाहिए यहां से और 19 रन 17 गेंडों के उपर यानिके रन अबॉल अल्मोस्ट अल्मोस्ट इस मैच के अंदर जो हैं दोस्तों चाहिए बेरंडॉफ की दूसरी गेंडारी है सूरिकुमार यादो के लिए और मैं आप लोगों को बता दू कि सूरिकुमार यादो 80 रनों के पर पहुंच चुके हैं क्या इनकी सेंचुरी पूरी हो पाएगी मुश्किल है अल्मोस्ट नामुम्किन की तरह ये यॉरकर था लेकिन ड्राइब किया पॉइंट बाउंडरे के तरह दो फिल्डरों के पीच में से फिल्डर वहां गेंड के पीचे लेकिन रोकने मन नामुम्किन पॉइंट बाउंडरे के बाहर चौका मिल जाएगा बल्लेबास को धीमी गती की गेंटी ओफ स्टम पर यॉरकर डालने का प्रियास कर रहे थे बेरेंड ओफ अपने फ्रंट फूट को सामने की तरफ निकालके सूरी कुमारियादों ने इस गेंड को पॉइंट बाउंडरी के ठीक बगल से खेल दिया डी पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए सुन्दर टाइमिंग बहतरी इंप्लेस्मेंट चार रन्स 194 चार विक्टों के बाद भारत का शॉट था दोस्तों बहुत खुपसूरत और इतना सुन्दर शॉट था कि जितनी हम तारीफ करेंगे इस शॉट के उतनी ही कम रहेगी जहां ये अगली गेंट तीसरी धीमी गती की गेंट इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस की नाराच छोड़ती वी गेंट विकिट कीपर जॉश इंगलिश के दस्तानों में मैथ्यू बेट के दस्तानों में आखरी की तीन और गेंदे रह गई हैं बाकी बाट इंक्री इसके पर सुर्वार्थ